<clears throat> माइक चल रही है ना? हेलो बच्चों, आवाज़ आ रही है क्या? एक बार बता दो जल्दी से, क्या आपको आवाज़ आ रही है? हेलो बच्चों, माइक चल रही है ना? हाँ जी, क्लियर है आवाज़, कोई दिक्कत नहीं है। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं बेटा Alcohol Phenol एंड ईथर, और इसमें एनसीईआरटी से रिलेटेड सारी चीज़ें हम लोग पढ़ने वाले हैं। ठीक है, सारी बातें एनसीईआरटी से कवर करेंगे। ट्राई करेंगे हम लोग सारे टॉपिक्स को पढ़ ले, साथ ही साथ कुछ उसके क्वेश्चंस भी कर ले, बट पीवाईक्यू नहीं करेंगे। मैं चाहता हूँ पीवाईक्यू आप खुद से करें और उसको सॉल्व करें, फिर अगर कोई दिक्कत हो तो फिर मेरे को बताएं। ठीक है, चलिए तो स्टार्ट करते हैं बेटा Alcohol Phenol ईथर। अब इसमें Alcohol Phenol ईथर में हम लोग किस तरीके से पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले हम ये जान लेंगे। ठीक, जैसे सबसे पहले अगर हम लोग जानना है बेटा तो हम लोग अल्कोहल के बारे में जानेंगे। ठीक है, अल्कोहल है और हमें पता है उसके बाद क्या आएगा, Phenol एंड ईथर। तो एनसीईआरटी में हमें पता है कि किस तरीके से चीज़ों को बताया जाता है। सबसे पहले क्या किया जाता है बेटा कि आईयूपीएसी के बारे में बताया जाएगा। ठीक है, आईयूपीएसी एंड आइसोमेरिज्म से रिलेटेड जो भी थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स होंगे वो हम लोग कर लेंगे, उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे। ठीक, उसके बाद हम ये देखेंगे कि भाई इसके मेथड ऑफ प्रिपरेशन क्या है, किस तरीके से प्रिपेयर होते हैं। अल्कोहल का अलग देखेंगे, Phenol का अलग देखेंगे, ईथर का अलग देखेंगे, और उसके बाद हम लोग इसके केमिकल रिएक्शंस को देखने वाले हैं। किसको देखेंगे? Chemical reaction. और जो एक लास्ट टॉपिक बचता है जिसे हम कहते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज। ठीक है, तो इन चार बातों को हम क्लियर करेंगे। ठीक, आईयूपीएसी पढ़ते समय हम लोग क्या करते हैं कि कुछ कॉमन नेम भी बात पढ़ लेंगे, क्योंकि हमें पता है कि कॉमन नेम से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। लाइक अगर देखा जाए तो एलाइल बेंजाइल की बातें की जाएंगी। जैसा कि आपको पता है कि हेलो अल्केन हेलोरेंस में मैंने पहले भी बता रखा है, बट स्टिल मुझे ऐसा लगता है, ऐसा मान के मैं चल रहा हूँ कि आप पहली बार देख रहे हैं ये लेक्चर Alcohol Phenol ईथर का, मतलब इससे पहले आपने हेलो अल्केन नहीं देखा है। अगर देखा है तो ज़रूर देख लें, एनसीईआरटी वाइज उसमें भी बताया था। अभी हम लोग इस टॉपिक में क्या है, एनसीईआरटी ने जैसे जैसे बताया है वैसे वैसे हम इसको कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए इसका सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन पार्ट करेंगे। ये चार पार्ट हम लोग यहाँ पर कवर करेंगे। सबसे पहले Alcohol Phenol करेंगे और उसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, ईथर। तो बेटा सबसे पहली बात ये आती है इसके इंट्रोडक्शन में कि भाई ये दिखते कैसे हैं, क्या होता है क्या नहीं होता है, और लगे हाथ हम लोग यहाँ पर जीओसी से रिलेटेड भी कुछ जो बातें हैं वो भी हम लोग कर लेंगे। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं अल्कोहल ईथर के बारे में, तो अल्कोहल ये रहा, और इसी अल्कोहल में अगर हम लोगों ने एक हाइड्रोजन हटा दिया, ठीक है, और उसके जगह पे मैंने एल्काइल ग्रुप इंट्रोड्यूस कर दिया, तो यहाँ पर जो बनेगा इसे कहेंगे बेटा हम ईथर। क्या कहेंगे? ईथर। जैसा कि आपको दिख रहा होगा कि ईथर जो है एक पॉलीवैलेंट फंक्शनल ग्रुप है, और पॉलीवैलेंट फंक्शनल ग्रुप क्या होता है, जब कार्बन चेन दो या दो से ज्यादा साइड से जुड़े हों, और यही पॉलीवैलेंट फंक्शनल ग्रुप जो है मेटामेरिज्म भी शो करते हैं, ऐसा आपने स्ट्रक्चरल आइसोमर में पढ़ा होगा। अब अगर हम यहाँ देखें तो यह है alcohol, this is monovalent functional group, क्योंकि इसके एक साइड से ही कार्बन चेन जुड़ सकती है। ये बात क्लियर है बेटा। अब यहाँ पर अगर बात करें ईथर की, तो बेटा जो ईथर है ये दो टाइप के हो सकते हैं। एक हम कहेंगे बेटा सिमेट्रिकल ईथर और एक हम कहेंगे अनसिमेट्रिकल ईथर। अब ये छोटी छोटी बातें तो हैं, लेकिन हम ये सारी बातें क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि जब हम प्रिपरेशन पढ़ेंगे, method of preparation of ether पढ़ेंगे, तो उसमें आपको दिखेगा कि कुछ ऐसे भी रिएक्शंस हैं जहां पर सिर्फ सिमेट्रिकल ईथर बन सकते हैं, और कुछ ऐसे भी दिखेंगे आपको जिसमें सिर्फ और सिर्फ अनसिमेट्रिकल ईथर बनते हुए दिखेंगे। आई बात समझ में? तो हम लोग यहाँ पर सिमेट्रिकल अनसिमेट्रिकल ईथर में क्लासीफाई करते हैं। सिमेट्रिकल का मतलब क्या हुआ, जब दोनों एल्काइल ग्रुप एग्जैक्टली सेम होंगे, और अनसिमेट्रिकल क्या हुआ, जब दोनों एल्काइल ग्रुप एग्जैक्टली सेम नहीं हो। आई बात समझ में? इसको हम लोग सिंपल भी कहते हैं और इसे हम लोग मिक्स्ड ईथर भी कहते हैं। चलिए, तो ईथर और अल्कोहल के बारे में एक बात क्लियर हुई। दूसरी बात समझिएगा जरा ध्यान से, Phenol के बारे में जरा ध्यान से समझिएगा बेटा। Phenol जरा ध्यान से देखो तो आप में से बहुत सारे बच्चे जो हैं इसको समझ भी रहे होंगे कि अल्कोहल Phenol में क्या डिफरेंस है। अल्कोहल और Phenol में डिफरेंस क्या है कि जब OH डायरेक्टली बेंजीन से जुड़ा होता है तो हम उसे Phenol बोलते हैं, और जब OH डायरेक्टली बेंजीन से नहीं जुड़ा होगा तो हम उसे अल्कोहल बोलेंगे। अल्कोहल और Phenol को दोनों को डिफरेंट होमोलोगस सीरीज में कंसीडर करते हैं क्योंकि दोनों की केमिकल प्रॉपर्टीज बिल्कुल ही अलग होती है। क्या समझ में आई बात यहाँ पे? तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो लोन पेयर है बेटा वो लोकलाइज्ड नहीं होता, यहाँ पर एक जो लोन पेयर है वो डीलोकलाइज्ड होता है। यहाँ पर देखिए कॉन्जुगेशन है पाई सिग्मा लोन पेयर, और हमें पता है कि ये जो लोन पेयर है डीलोकलाइज्ड है, ठीक है। डीलोकलाइज्ड का मतलब समझ में आ रहा हो आपको। अब अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर भी ये जो लोन पेयर है, ये लोन पेयर जो होता है बेटा ये लोकलाइज्ड होता है। क्या होता है? ये लोकलाइज्ड होता है। यहाँ पर हमने क्या बात की, डीलोकलाइज्ड की। यहां तक क्लियर है बेटा। अब अल्कोहल में जब हम आगे पढ़ेंगे तो इसको भी फर्दर आपको दिखे, दिख, देखा जाएगा कि ये थ्री टाइप्स में कैटेगराइज करते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी। देखिए अगर मैं बोलूं वन डिग्री अल्कोहल की बात, वन डिग्री अल्कोहल की बात, तो आप सबको पता है कि अगर इस कार्बन से OH जुड़ा है तो ये कार्बन वन डिग्री कार्बन से जुड़ा होना चाहिए। समझ में आई बात ये? मतलब ये हुआ कि ये सिर्फ और सिर्फ एक कार्बन से जुड़ा हो। जैसे कि मान लो मैंने यहाँ पर आर लिख दिया और यहाँ पर एच लिख दिया और यहाँ एच लिख दिया, तो अगर ये कार्बन सिर्फ एक ही कार्बन से जुड़ा है तो हम इसे वन डिग्री अल्कोहल बोलेंगे। आई बात समझ में? उसी तरीके से अगर हम यहाँ पर बात करें टू डिग्री अल्कोहल की, तो बताइए टू डिग्री अल्कोहल क्या कहेगा? टू डिग्री अल्कोहल ये कहता है कि जिस कार्बन से OH जुड़ा है इस कार्बन की डिग्री जो है वो टू होनी चाहिए। मतलब ये हुआ कि ये कार्बन फर्दर दो कार्बन से जुड़ा होना चाहिए, तो इसे हम क्या कहेंगे बेटा, टू डिग्री अल्कोहल। तो उम्मीद करता हूं आपको थ्री डिग्री अल्कोहल के बारे में समझ में आ गया होगा।
अब ये one degree, two degree alcohol, three degree alcohol ऐसा जरूरी इसलिए है क्योंकि इसके बारे में हमें पढ़ना है कि किस तरीके से हम one degree, two degree and three degree alcohol को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। ये हमारे लिए बहुत ज़रूरी है और इस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस भी आते हैं। तो आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर अल्कोहल थ्री टाइप से कैटेगराइज किया गया है, one degree, two degree and three degree. यहाँ पर देखिए ईथर क्या बताया मैंने, सिमेट्रिकल एंड अनसिमेट्रिकल, और Phenol के बारे में मैंने आपको बात बता दी कि जब OH डायरेक्टली बेंजीन से जुड़ा है तो हम उसे क्या कहेंगे, Phenol. तो बताओ मेरे को सबसे पहले, क्या ये वाला पार्ट जो मैंने बताया, ये पार्ट आप सबको क्लियर है कि अल्कोहल क्या होता है, Phenol क्या होता है, ईथर क्या होता है, किस तरीके से हम इन सबको डिस्टिंग्विश करते हैं, जल्दी से बताइए, क्लियर है सबको? <clears throat> चलिए बहुत बढ़िया। चलिए तो अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं बेटा, कुछ और बातें यहां पर देखेंगे। हाँ, कुछ और बातें यहाँ पे पहले देख लेते हैं। जैसे कुछ नाम की बात हम लोग कर लेते हैं। जैसे आप लोगों ने सुना होगा एलाइल के बारे में, फिर आपने सुना होगा बेंजाइल के बारे में, और आपने एक सुना होगा विनाइल के बारे में। बेटा ये तीनों टर्म जो कॉमन नेम है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसा मैं इसलिए इंपॉर्टेंट बोल रहा हूँ क्योंकि ये हेलो एल्केन में भी आएगा। एल्कीन जब पढ़ेंगे तो वहां पर भी कहीं ना कहीं एलाइलिक हेलोजिनेशन, बेंजाइलिक हेलोजिनेशन की बात करते हैं इन केस ऑफ बेंजीन। तो यहाँ पर भी एलाइल अल्कोहल, बेंजाइल अल्कोहल और विनाइल अल्कोहल बार बार आपको रिपीट होने वाले हैं। तो सबसे पहले समझिए एलाइल क्या कहते हैं। जैसे मान लो बेटा यहाँ पर C H two C H और ये सी एच टू है और यहाँ पर मैंने OH लगाया, मतलब ये हुआ कि डबल बॉन्ड कार्बन के नेक्स्ट कार्बन पर जो OH जुड़ा हुआ है यहाँ पर हम उसे एलाइल अल्कोहल बोल रहे हैं। अब अगर हम एलाइल अल्कोहल बोल रहे हैं तो हो सकता है आपसे पूछा जा सकता है कि भाई एलाइल अल्कोहल में जो OH होता है, जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है, वो हाइड्रोक्सिल ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा है उस कार्बन का हाइब्रिडेशन बताइए। क्या आपको समझ में आ रहा है इसका हाइब्रिडेशन क्या हो जाएगा बेटा? यहां पर हाइब्रिडेशन क्या होगा, sp3, क्योंकि वहां पे चार सिग्मा बॉन्ड दिख रहे हैं, ठीक। लेकिन अगर मैं वही विनाइल की बात करूं तो यहां पर डबल बॉन्ड कार्बन से ही यहां पर OH जुड़ा रहता है बेटा। यहां पर अगर देखें तो इस कार्बन की जो हाइब्रिडेशन होगी बेटा वो sp2 होगी, क्योंकि यहां पर देखिए एक हाइड्रोजन और एक इधर सिग्मा, एक इधर सिग्मा, तो टोटल तीन सिग्मा है और तीन सिग्मा के कारण यहां पर हाइब्रिडेशन जो होगी वो क्या होने वाली है, sp2। यहां क्लियर है। इन दोनों में एक और डिफरेंस है, क्या आप कोई बता सकता है मेरे को कि एलाइल और बेंजाइल में कौन सा जो लोन पेयर है वो लोकलाइज्ड है और कौन सा डीलोकलाइज्ड है? चलो जल्दी से बता दो, एलाइल और विनाइल में कौन सा लोन पेयर जो है वो बेटा लोकलाइज्ड है और कौन सा डीलोकलाइज्ड है, जरा मेरे को बता दो जल्दी से, जल्दी से बता दो। एलाइल या विनाइल लोकलाइज्ड किसमें है, जल्दी से बताइए, लोकलाइज्ड किसमें है, लोकलाइज्ड किसमें है?
लोकलाइज्ड किसमें है देखिए जरा, तो आपको दिखेगा बेटा यहाँ पर जो लोन पेयर है ये यहाँ पर कॉन्जुगेशन में नहीं है, और यहाँ पर जो लोन पेयर है वो कॉन्जुगेशन में है, एंड बिकॉज ऑफ दैट हम इसे क्या बोलेंगे, डीलोकलाइज्ड, डीलोकलाइज्ड। क्या समझ में आ रही बात बेटा? और जो लोन पेयर डीलोकलाइज्ड होते हैं उन्हें हम हाइब्रिडाइजेशन में कंसिडर नहीं करते हैं। क्या समझ में आई बात ये? तो यहाँ पर हमने ये देख लिया एलाइल क्या होता है, विनाइल क्या होता है। अब हम बात करते हैं बेंजाइल की। जरा ध्यान से देखिएगा बेंजाइल क्या होता है। इसे हम कहते हैं बेटा बेंजीन। क्या बोलते हैं? बेंजीन। और बेंजीन का जो नेक्स्ट कार्बन होता है, बेंजीन का जो नेक्स्ट कार्बन होगा उसे हम कहते हैं बेंजाइलिक कार्बन। क्या कहते हैं? बेंजाइलिक कार्बन। और उस पे जो हाइड्रोजन प्रेजेंट है उसे कहते हैं बेंजाइलिक हाइड्रोजन। तो यहां से मैंने एक वैलेंसी हटा के अगर OH लगा दिया तो ये जो हो गया बेंजाइल अल्कोहल हो गया। जरा ध्यान से देखिए बेंजाइल अल्कोहल को, इसमें भी जो लोन पेयर है वो लोकलाइज्ड है, डीलोकलाइज्ड नहीं है। ये अल्कोहल फैमिली के अंदर आएगा बेटा, Phenol में नहीं आएगा। समझ में आ रही बात ये बेटा? इस बात को हमेशा दिमाग में रखिएगा। बहुत सारे बच्चे यहाँ पर ये Phenol से थोड़ा रिलेट कर लेते हैं। Phenol और ये दोनों में डिफरेंस है बेटा। ये अल्कोहल है। Phenol के बारे में मैंने बात बताई आपको कि जब OH जो होता है वो डायरेक्टली बेंजीन से जुड़ा होगा तभी जाके हम उसे Phenol कहेंगे, अदरवाइज वहां पे उसे हम अल्कोहल कंसिडर करेंगे। तो उम्मीद करता हूं बेटा यहाँ पे आपको यहाँ पर आपको ये चीज समझ में आ गया कि एलाइल बेंजाइल क्या होता है, विनाइल क्या होता है, 1 degree, 2 degree, 3 degree alcohol क्या होता है, ईथर कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, सिमेट्रिकल सिमेट्रिकल ये पता चल गया है। अब हम लोग आते हैं इसके एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चंस पे, ठीक है। जैसे ध्यान से देखिए, अगर हम इसको देखें कि यहाँ पर आपसे सिर्फ ये पूछा गया है कि बताओ प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी क्या है, तो जल्दी जल्दी थोड़ा सा बता दो इसको फटाफट कि इसमें प्राइमरी कौन सा है, सेकेंडरी कौन सा है एंड टर्शरी कौन सा है। जरा ध्यान से देखो तो मुझे बताओ सबसे पहले कि इसमें 1 और 2 3 इसमें प्राइमरी अल्कोहल कौन कौन से हैं, फटाफट बता दो प्राइमरी अल्कोहल कौन कौन से हैं, प्राइमरी अल्कोहल कौन कौन से हैं बता दो जल्दी से मेरे को। ये प्राइमरी अल्कोहल कौन कौन से हैं, प्राइमरी अल्कोहल कौन कौन से हैं जल्दी से बता दो कौन कौन से हैं प्राइमरी अल्कोहल। आपको दिखेगा प्राइमरी अल्कोहल कौन कौन से हैं। चलिए तो मैं देखता हूं, अगर मुझे मुझे मुझसे पूछा तो मैं कैसे सोचूंगा, ध्यान से देखना बेटा, है ना, क्योंकि हम लोग यहाँ पर जब One Shot देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो इसमें हम लोग कॉन्सेप्ट तो क्लियर करेंगे ही, साथ ही साथ हमें ये जानना बहुत जरूरी है कि भाई क्वेश्चन का अप्रोच कैसे लगाते हैं। सीख तो लिया है बट अप्रोच कैसे लगाएं ये हमें पता होना चाहिए। अगर अप्रोच ही नहीं पता है तो कोई फायदा नहीं। जैसे ऑर्गेनिक में क्या दिक्कत है, ऑर्गेनिक में क्या दिक्कत है, पढ़ तो सब लेते हैं बट रिलेट नहीं कर पाते हैं हमें किस तरीके से उस रिएक्शन को आगे बढ़ाना है। तो ये सारी बातों को हम सीखेंगे यहाँ पे। चलिए बताइए मेरे को, ये जो OH है जिस कार्बन से जुड़ा है उस कार्बन की डिग्री देखो, तो अगर आप देखेंगे इस कार्बन को तो ये कार्बन सिर्फ एक ही कार्बन से जुड़ा है, एंड बिकॉज ऑफ दैट ये हम क्या कहेंगे बेटा, इसे वन डिग्री। क्या बोलेंगे बेटा, वन डिग्री। ये प्राइमरी अल्कोहल हो जाएगा। क्या समझ में आई बात? अब आते हैं नीचे वाले क्वेश्चन में, जरा ध्यान से देखिए, ये OH इस कार्बन से जुड़ा है, तो जिस कार्बन से जुड़ा है बेटा उसकी डिग्री चेक करते हैं अमाइन में, लेकिन ऐसा नहीं होता है। बहुत सारे बच्चे अमाइन में गलती करेंगे, one degree, two degree and three degree amine की ओर चलेंगे। याद करो अमाइन अलग है, अल्कोहल अलग है। Primary, secondary and tertiary amine are consider as different functional group, but in case of alcohol ऐसा कुछ भी नहीं होता, ठीक है। तो जरा यहां पर ध्यान से देखो तो तुम्हें समझ में आएगा कि ये OH इस कार्बन से जुड़ा है और ये कार्बन यहां पर थ्री डिग्री है, एंड बिकॉज ऑफ दैट ये टर्शरी अल्कोहल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टर्शरी अल्कोहल। चलिए अब आइए इधर, <clears throat> इधर देखिए, इधर आपको दिखेगा ये कार्बन, और इस कार्बन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर एक साइड से कार्बन है और इधर ये है, तो ये टू डिग्री, तो ये सेकेंडरी अल्कोहल हो गया, ये प्राइमरी हो गया और ये टर्शरी हो गया। जरा आप मुझे बताइए क्या इसमें से कहीं भी आपको बेंजाइलिक अल्कोहल दिख रहा है? फटाफट बताइए, क्या आपको इसमें कहीं भी बेंजाइलिक अल्कोहल दिख रहा है? जल्दी से बताइए, क्या इसमें से कहीं भी आपको बेंजाइलिक अल्कोहल दिख रहा है? क्या इसमें कहीं भी बेंजाइलिक अल्कोहल दिख रहा है? <laughs> गलत बता दो तुम लोग। बेंजाइलिक अल्कोहल बेटा, दिस इज बेंजाइलिक अल्कोहल. देखो ध्यान से, ये थर्ड ऑप्शन जो है यही है बेंजाइलिक अल्कोहल, क्योंकि ये बेंजाइलिक कार्बन होगा और इस पे OH जुड़ा हुआ है। क्या समझ में आई बात ये? चलिए बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पर हम टाइप्स ऑफ अमाइन की, टाइप्स ऑफ अल्कोहल के क्वेश्चंस कर लिए। चलिए लगे हाथ हम लोग थोड़ा अमाइन की बात कर लेते हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा बेटा। अमाइन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अगर यहाँ पर एक साइड से कार्बन चेन जुड़ा है, जरा ध्यान से देखिए, तो इसे हम प्राइमरी अमाइन कहते हैं। ये अमोनिया से आता है, अमोनिया में एन एच थ्री होता है, एक हाइड्रोजन हटाइए कार्बन चेन लेकर आइए तो वन डिग्री अमाइन हो जाएगा। लेकिन अगर हम एक हाइड्रोजन और हटा के दो साइड से कार्बन चेन लेकर आ जाएं तो ये सेकेंडरी अमाइन हो जाएगा। और अगर हम यहाँ पर इस तरीके से करते हैं, तीनों हाइड्रोजन हटा दें, तो यहाँ पर हमें दिखेगा ये टर्शरी अमाइन है। और primary, secondary and tertiary amine are consider as different functional group. बेटा ध्यान रखना इस बात का, लेकिन अल्कोहल में ऐसा नहीं होता, इस बात को हमेशा दिमाग में रखिएगा। हालांकि फ्राइडे को मैं अमाइन चैप्टर का भी वन शॉट ले रहा हूं जिसमें कंप्लीट एनसीईआरटी पढ़ाऊंगा, तो वहां पर मैं फिर से बताऊंगा, बट रिलेट करना था मेरे को क्योंकि बहुत सारे बच्चों को दिक्कत होती है कि one degree alcohol, two degree alcohol पहचान लेते हैं, but at the same time वो अमाइन में भूल जाते हैं। और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ चुका है। जैसे मान लो मैंने आपसे ये पूछा, जरा मुझे बताए कोई कि यह कौन सा अमाइन है, थ्री डिग्री है या थ्री डिग्री है? यह कौन सा अमाइन है, थ्री डिग्री है या थ्री डिग्री है? बता दो, बता दो, ये थ्री डिग्री है या थ्री डिग्री है? हाँ भाई बताइए मेरे को। ये जो है this is one degree amine, two degree amine और थ्री डिग्री अमाइन।
गलत कर रहे हो। अच्छा सत्यम, ब्रजेश, पूरव, ये सारे के सारे बच्चे वन डिग्री बोल रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, ये वन डिग्री अमाइन ही है बेटा, ध्यान रखना। ये कौन सा अमाइन है? वन डिग्री अमाइन है ना। बहुत सारे बच्चों को लगता है सर देखो ये नाइट्रोजन इस कार्बन से जुड़ा है और इस कार्बन की डिग्री देखेंगे, ऐसा अमाइन के केस में नहीं होता, मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन कर दिया था। चलिए तो यहाँ पर हम लोग अमाइन अल्कोहल का बेसिक क्लियर कर लिए हैं। अब आते हैं आईयूपीएसी पे, है ना, क्योंकि आईयूपीएसी जो ठीक है हम लोग क्लास में अलग से पढ़ाते हैं, आईयूपीएसी देन आइसोमेरिज्म पढ़ाते हैं, देन अपन जीओसी पढ़ते हैं, उसके बाद हम चैप्टर वाइज आते हैं, या बहुत सारे बच्चे रिएक्शन मैकेनिज्म करके पढ़े होंगे, ठीक है। लेकिन एनसीईआरटी ऐसे नहीं करता, एनसीईआरटी करता कि देखो भाई हमने हाइड्रोकार्बन में सही बात है आईयूपीएसी के बारे में थोड़ा बता दिया है, लेकिन हम हर चैप्टर में बताएंगे आईयूपीएसी के बारे में और उसके कॉमन नेम के बारे में बताएंगे और उसके बाद धीरे धीरे वो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो इसलिए हम लोग दो तीन क्वेश्चन कुछ कर लेते हैं, इस बहाने आईयूपीएसी का भी रिवीजन हो जाएगा। चलो फटाफट देखो फर्स्ट क्वेश्चन, तो इसको किस तरीके से डील करेंगे। जैसे हमें पता है किसी भी आईयूपीएसी के लिए सबसे पहले क्या जरूरी है बेटा, पीसीसी का सिलेक्शन। और जब पीसीसी का सिलेक्शन हो जाएगा तो हम इस पीसीसी सिलेक्शन होकर जो उसका नंबर ऑफ कार्बन आएगा उसमें हम क्या करते हैं, नंबरिंग। तो सबसे पहले हम इसका क्या करते हैं, सिलेक्शन कर लेते हैं, देन नंबरिंग कर लेते हैं, और यहीं पर आपके क्वेश्चन बन जाते हैं आईयूपीएसी के। तो सबसे पहले बताओ पीसीसी के सिलेक्शन के लिए पीएफजी देखते हैं, और अगर देखें तो यहाँ पर ओएच है और ओएच जो है यहाँ पर पीएफजी होगा, but this is not carbon containing functional group. ध्यान रखिएगा यह कार्बन कंटेनिंग फंक्शनल ग्रुप नहीं है, यह non carbon containing functional group है। और अगर non carbon containing functional group है तो ऐसा नहीं है कि लाइन वहीं से शुरू हो, ऐसा जरूरी नहीं है। अगर ये वन डिग्री है तो हम वहां से स्टार्ट कर सकते हैं। जरा ध्यान से देखिए, ये कार्बन वन डिग्री है तो यहां से स्टार्ट कर सकते हैं और यहां से आगे बढ़ेंगे, देखेंगे ब्रांचिंग मिल गई, इधर एक ही कार्बन है, इधर ज्यादा कार्बन है, तो आगे बढ़ते जाएंगे और आपको दिखेगा हम यहां तक आगे बढ़ जाएंगे। क्या समझ में आई बात? और जहां पर पीएफजी है नंबरिंग वहीं से स्टार्ट कर देंगे। तो ये रहा नंबरिंग का स्टाइल। अब जरा मुझे बताइए यहाँ पर क्या है, ये मिथाइल है और यहाँ पर भी मिथाइल है और यहाँ पर क्लोरो है। आप मुझे बताइए क्लोरो पहले आएगा या मिथाइल पहले आएगा? तो आपको समझ में आ रहा होगा क्लोरो पहले आ जाएगा। तो नाम क्या हो जाएगा बेटा, four chloro two three dimethyl pentane one ol, pentane one ol. क्या क्लियर है बेटा? चलिए सेकंड क्वेश्चन देखिए, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ईथर का। चलिए सब लोग मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन में अगर आपको पीसीसी सेलेक्ट करना है तो इसमें पीएफजी कौन है, जरा बता दो मेरे को। पीएफजी बता दो तो दो समोसे मिल जाएंगे, क्या बोलते हो? पीएफजी बता दो मेरे को, पीएफजी जल्दी से बताओ, पीएफजी बता दो इसमें। अगर पीएफजी बता दिया तो मजा आ जाएगा। पूरो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। पीएफजी कौन है, पीएफजी कौन है? सेकंड, सेकंड में चेक करो पीएफजी कौन है। सेकंड वाले क्वेश्चन में पीएफजी प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप कौन है बताइए मेरे को।
हम्म हम्म नाम तो बता रहे हो पीएफजी, कोई बता नहीं रहा है, बहुत तेज हो रहे हो तुम लोग। हम्म पूरा बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, गलत है। इसमें पीएफजी एब्सेंट है बेटा, पीएफजी इसमें है ही नहीं, क्योंकि आईयूपीएसी ने बोला है कि देखो भाई ईथर होता होगा फंक्शनल ग्रुप अपने जगह पर, उसके कारण केमिकल प्रॉपर्टीज में चेंज आता होगा, सही बात है, लेकिन आईयूपीएसी सिस्टम ने बोला कि ईथर को हमेशा एज अ सब्स्टिट्यूएंट कंसीडर करेंगे और उसके लिए हम एल्कोक्सी यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? एल्कोक्सी। एल्क का मतलब क्या हो गया? नंबर ऑफ कार्बन। तो जरा ध्यान से देखो, इसमें मेन चेन किधर से होगा, क्योंकि ये बाइवेलेंट फंक्शनल ग्रुप है, इधर भी कार्बन चेन है और इधर भी कार्बन चेन है। क्या समझ में आई बात? ये याद आ रहा है क्या ये इधर वाला? हाँ ठीक है, तो इधर दोनों कार्बन चेन है और हमें दिख रहा है कि इधर तीन कार्बन चेन है, बिकॉज ऑफ दैट ये पीसीसी हो जाएगा और ये जो है बेटा यहाँ पर एज अ सब्स्टिट्यूएंट पार्टिसिपेट करेगा। और अगर ये सब्स्टिट्यूएंट है तो बेटा इसके लिए हम दो कार्बन के लिए मैंने क्या बताया था, यहाँ पर एल्क ऑक्सी यूज करते हैं ईथर के सब्स्टिट्यूएंट के लिए। तो दो कार्बन है तो नाम हो जाएगा two ethoxy, two ethoxy propane. क्या नाम हो जाएगा? Two ethoxy propane, two ethoxy propane. चलिए बहुत अच्छी बात है, टू इथॉक्सी प्रोपेन क्लियर है, बहुत अच्छी बात। चलिए थर्ड वाले क्वेश्चन को अगर देखें ध्यान से तो बेटा ये अल्कोहल नहीं है, Phenol है। और बहुत सारे बच्चे इस पाई बॉन्ड से कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं जैसा बता रहा हूं ध्यान से सुनेंगे, जब भी आपको ये पाई बॉन्ड दिखे आप इसका हाइब्रिड वाला स्ट्रक्चर बना लेंगे, क्योंकि ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, और उसके बाद इसका आईयूपीएसी करेंगे, नहीं तो आपको कहीं कहीं हो सकता है परेशानी का सामना करना पड़े। क्या समझ में आई बात? तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, Phenol है इसमें पीएफजी, अल्कोहल नहीं है, ध्यान रखिएगा। इसको हम लोग क्या कहते हैं बेटा, Phenol कहते हैं। जब OH डायरेक्टली जुड़ा है बेंजीन से Phenol कहते हैं, और इसी को बेटा कार्बोलिक एसिड कहते हैं। क्या याद था किसी को? क्या Phenol को हम कार्बोलिक एसिड कहते हैं? किसी को याद था क्या? Phenol को ही कार्बोलिक एसिड कहते हैं, याद था क्या आपको? चलिए बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात है। तो देखो ध्यान से, इसमें मेन चेन तो ये हो गया, फर्स्ट मेन चेन तो बेंजीन है, यहीं से करेंगे नंबरिंग। वन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि हमें पता है कि ये Phenol है। अगर ये वन है तो वन के बाद इधर टू जाएंगे, then three, then four, then five, then six. जरा ध्यान से देखिए बेटा, ध्यान से देखिए तो आपको समझ में आएगा कि टू सिक्स डाईमिथाइल Phenol है, टू सिक्स डाईमिथाइल है। किसी बच्चे ने जवाब दिया है वन थ्री डाईमिथाइल, वो बहुत मार खाएगा। पूरा बेटा गलत बोल रहे हो तुम, है ना। वन सिक्स हो जाएगा, ध्यान से सुनो, यहाँ पे टू और सिक्स हो जाएगा, वन टू थ्री नहीं करेंगे हम, नंबरिंग वहीं से स्टार्ट करते हैं जहां पर पीएफजी लगा होता है, और इसका पीएफजी Phenol है बेटा, है ना, अल्कोहल नहीं है। क्या आईयूपीएसी के तीन डिफरेंट क्वेश्चन जो मैंने लिए थे आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए?
जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। क्लियर हो गया बेटा, ये कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए तो आईयूपीएसी का पार्ट कवर हो चुका है। चलिए अभी ये एनसीईआरटी से ही छापा गया है, जरा ध्यान से देखेंगे कि structural of methanol, phenol and methoxy methane की बात की गई है, ठीक है। आपसे अगर मान लीजिए स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू करके रिलेट करके क्वेश्चन पूछा जाए, यहाँ पे मैं आपसे पूछ रहा हूँ जो उसको थोड़ा ध्यान से समझिएगा। यहाँ पर मैं आपसे क्या पूछने वाला हूँ ध्यान से देखिए। यहाँ पर जो बॉन्ड नंबर, पहले बताओ हाइब्रिडेशन क्या है, इस ऑक्सीजन का हाइब्रिडेशन मेरे को बताओ क्या है, इस ऑक्सीजन का हाइब्रिडेशन बताओ मेरे को क्या है, जल्दी देखो ऑक्सीजन का। तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि सर देखो यहाँ पर दो सिग्मा है एंड दो लोन पेयर है, है ना, ध्यान में आ रहा है बेटा, दो सिग्मा है और दो लोन पेयर है। तो सर देखो टोटल जो वैल्यू आ जाएगी स्टेरिक नंबर वो फोर आ जाएगा, और फोर है तो हाइब्रिडेशन जो है वो sp3 हो जाएगा। क्या ये क्लियर है? अब जरा मुझे बताओ ईथर में, ईथर में अगर देखें ऑक्सीजन का हाइब्रिडेशन, तो यहाँ पर भी ऑक्सीजन से एसोसिएटेड दो सिग्मा बॉन्ड है और दो लोन पेयर है, और बिकॉज ऑफ दैट यहाँ पर भी जो स्टेरिक नंबर आएगा वो चार आ जाएगा, और इसके कारण यहाँ पर जो हाइब्रिडेशन है वो sp3 हो जाएगा। ठीक, ये भी क्लियर है। जरा मुझे बताइए इस ऑक्सीजन का, जरा बताइए Phenol में जो ऑक्सीजन है उसका हाइब्रिडेशन बताओ बेटा, Phenol में जो ऑक्सीजन है उसका हाइब्रिडेशन बताओ फटाफट, हम्म जल्दी से बताइए। Phenol में जो ऑक्सीजन है, Phenol में जो ऑक्सीजन है, जरा ध्यान से देखिए और मुझे बताइए Phenol में जो ऑक्सीजन है उसकी हाइब्रिडेशन क्या है। अरे वाह, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया, सबने गलत जवाब दिया। गधो, ऐसे कैसे काम चलेगा, sp3 बोल रहा है। जरा ध्यान से देखो तो इसमें दिखेगा तुम्हें इस ऑक्सीजन से दो सिग्मा बॉन्ड एसोसिएटेड है, सही बात है। और लोन पेयर तो सिर्फ एक ही है बेटा, याद करो ये डायलॉग आपके सर ने भी बताया होगा और जो बच्चे मेरे से पढ़े उन्हें भी मैंने बताया था। If lone pair involve in resonance, if lone pair involve in resonance, या यूं कह सकते हैं जो डीलोकलाइज्ड लोन पेयर होते हैं उन्हें हम हाइब्रिडेशन में कंसीडर नहीं कहते हैं, क्योंकि वो जो है वो पाई इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं। क्या समझ में आई बात? और पाई बॉन्ड को कभी भी हाइब्रिडेशन में कंसीडर नहीं करते हैं। तो यहां पर जो लोन पेयर है, एक एक लोन पेयर जो है ये डीलोकलाइज्ड है, और डीलोकलाइज्ड लोन पेयर को हम यहाँ पर हाइब्रिडेशन में कंसीडर नहीं करते हैं, एंड बिकॉज ऑफ दैट इसकी जो हाइब्रिडेशन हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, sp2। चलो बताओ क्या ये क्लियर हुआ, याद आ गया? मुझे पता है ये सबको पता था लेकिन भूल गए थे, और ऐसे ही नीट में हम कभी-कभी भूल सकते हैं, और अगर ऐसे भूलने लगे तो एक क्वेश्चन गलत हो जाएगा। समझ में आई बात? और पांच नंबर गए हैं, पांच नंबर की कीमत तो समझते ही होगे। चलो बताओ क्लियर हो गया सबको? बहुत बढ़िया, पूरों ने एक लोन पेयर उसका नहीं होता, बहुत बढ़िया, पूरों ने सही बताया था। और मैक्सिमम बच्चे ऊपर में sp3 लिख दिए थे, शगुन ने भी sp3 लिखा था, सत्यम ने भी लिखा था। सत्यम तो तू मार खाएगा किसी दिन मेरे से।
चलो, क्या समझ में आया बेटा, क्लियर है? चलिए बहुत अच्छी बात है, जीओसी पढ़ाते समय बताया था। चलिए अब यहाँ पर एक और बात देखिए, अगर मैं आपसे पूछूं यहाँ पे बॉन्ड लेंथ की, जरा ध्यान से देखिएगा, अगर मैं आपसे बॉन्ड लेंथ की बात करता हूँ, ध्यान से सुनिएगा, बॉन्ड लेंथ की अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पर देखो ये कार्बन ऑक्सीजन का जो बॉन्ड लेंथ है 136 है, ठीक, और यहाँ पर अगर देखें कार्बन ऑक्सीजन का तो 142 है, और यहाँ पर देखें तो कार्बन ऑक्सीजन का 141 है, ठीक है। इसका और इसका तो समझ में आ रहा है कि लगभग सेम है, बट यहां पर अगर बताइए मेरे को कोई कि बॉन्ड लेंथ यहां पे क्यों 136 पीएम आया है, जल्दी से बताइए, यहां पर बॉन्ड लेंथ कम क्यों है, बताइए जल्दी से। ये आपको क्या लग रहा है, बॉन्ड लेंथ यहां पर कम क्यों लग रहा है? बाकी के कंपैरिजन में बॉन्ड लेंथ में आपको दिख रहा होगा काफी कमी है यहाँ पे, जल्दी बताइए मेरे को। एनसीईआरटी क्वेश्चंस भी आएंगे बेटा अनुज, बताओ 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 जल्दी से बताओ। यहाँ पर कोई छोटे छोटे क्वेश्चन है बेटा, अब हम लोग किसी भी चीज को छोड़ नहीं सकते, अगर ऐसे छोड़ेंगे तो फिर मजा नहीं आएगा, ठीक है, इसलिए छोटी से छोटी बात मैं पढ़ा रहा हूं। अगर आपको समझना है तो देखिए एनसीईआरटी मेरे पास है। एनसीईआरटी में सबसे पहले देखो अल्कोहल Phenol के बारे में थोड़ा बताया गया है, उसके बाद अल्कोहल एलाइल बेंजाइल के बारे में बताया गया, सिमेट्रिकल अनसिमेट्रिकल ईथर के बारे में बताया गया है, फिर उसके बाद धीरे धीरे आगे बढ़ा। तो उसी तरीके से हम लोग भी आगे बढ़ेंगे ताकि आप अगर एनसीईआरटी कभी पढ़ो तो आपको ज्यादा टाइम ना लगे, बहुत अच्छे से सारी चीजें समझ में आ जाए, ठीक है। चलिए बताइए मेरे को, यहाँ पर जो बॉन्ड लेंथ है वो 136 क्यों है, क्या बता सकता है कोई? हाँ, बॉन्ड ऑर्डर ज्यादा है, वेरी गुड वेरी गुड, पूरा बहुत, बहुत अच्छे। देखो जैसा कि हमें पता है कि due to delocalised lone pair, यहाँ पर यहाँ पर कार्बन ऑक्सीजन में Phenol के, ध्यान से देखना ये बार बार काम आएगा, बार बार काम आने वाला है Phenol की जब भी रिएक्शन पढ़ोगे। ये जो Phenol है बेटा ध्यान से देखना, ये लोन पेयर दिख रहा है आपको, ये डीलोकलाइज्ड है, और यहाँ पे डीलोकलाइज्ड होने के कारण कार्बन ऑक्सीजन में partial double bond character develop हो रहा है। कार्बन ऑक्सीजन में क्या कैरेक्टर डेवलप हो रहा है, पार्शियल डबल बॉन्ड, और पार्शियल डबल बॉन्ड होने के कारण यहाँ पे बॉन्ड क्या है, थोड़ा सा छोटा है, और इस कारण से यहाँ पर 136 और यहाँ पर क्या दिख रहा है, 142 दिख रहा है। क्या सबको समझ में आई बात, क्या क्लियर है सबको? चलिए एक और क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन देखिएगा। यहाँ पर भी ऑक्सीजन का हाइब्रिडेशन sp3 था, यहाँ पर भी sp3 था, हमें पता है यहाँ पर 109 डिग्री के आसपास होना चाहिए था, बट यहाँ पर बॉन्ड एंगल 108 है और यहाँ पर बॉन्ड एंगल 111 है, मतलब 111 है। जरा मुझे इस पर कोई बता सकते हो कि क्यों, इसके पीछे क्या कारण है, इसके पीछे क्या कारण है बता सकते हो क्या? तो आपको याद आ रहा होगा कि सर देखो इथाइल में क्या है कि इथाइल के दोनों साइड बल्कि ग्रुप लगे हुए हैं। मिथाइल जो होता है वो बल्कि होता है as compare to hydrogen, hydrogen के कंपैरिजन में है, क्योंकि बल्कि का डेफिनेशन हम आसानी से नहीं दे सकते, ये डिपेंड करता है हम किसके रिस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। तो यहां पर दोनों के दोनों ग्रुप क्या लगे हुए हैं, मिथाइल लगे हुए हैं, और दोनों मिथाइल लगे हुए हैं बिकॉज ऑफ रिपल्शन। यहां पर बॉन्ड एंगल इसके कंपैरिजन में थोड़ा आपको ज्यादा दिख रहा होगा। क्या क्लियर है बेटा यहाँ पे? तो अल्कोहल Phenol ईथर का जो इंट्रोडक्शन का पार्ट था वो यहां पर मैंने क्लियर कर दिया है। अब आते हैं हम लोग हाँ, प्रिपरेशन ऑफ अल्कोहल में, है ना, अल्कोहल की प्रिपरेशन में आ रहे हैं। अब देखो यहाँ पर रिएक्शन का पार्ट स्टार्ट हो रहा है, ध्यान से सुनना बेटा। एनसीईआरटी में ये चार लिखे हुए हैं, बट एनसीईआरटी से हटके भी कुछ एक दो चीजें हैं जहां पर इलेवेंथ के एनसीईआरटी में भी अल्कोहल का फॉर्मेशन है, बट उसको यहाँ पे उसने नहीं लिखा है क्योंकि वो जनरल तरीका नहीं है बनाने का। समझ में आई बात? लेकिन हम चाहते हैं हम सारी के सारी बातों को यहाँ पे कवर कर सकें, ठीक। जरा ध्यान से देखिएगा, जब हम रिएक्शन की बातें कर रहे हैं तो क्या दिक्कत है और क्या दिक्कत नहीं है, सब लोग थोड़ा ध्यान से सुनना बेटा, है ना। हम यहाँ पर अल्कोहल के प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं, तो देखो जब भी मेरे को अल्कोहल की प्रिपरेशन करनी है ना, तो मैं क्या करूंगा, एनसीईआरटी के सारे चैप्टर को याद करूंगा। चैप्टर है कितने, देखो hydrocarbon, haloalkane haloarenes, alcohol phenol ether, aldehyde ketone and amine. हम सबसे क्या अल्कोहल बना सकते हैं, तो धीरे धीरे देखेंगे। हाइड्रोकार्बन बताओ पहले कौन आता है, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन, याद आ रहा है क्या बेटा? तो हमारे पास एक रिएक्शन ये आ गया कि सर हम एल्कीन से अल्कोहल बना सकते हैं, क्योंकि एल्कीन में होता है पाई बॉन्ड और पाई बॉन्ड को तोड़ के हम OH जोड़ सकते हैं तो अल्कोहल बन सकता है with the help of electrophilic addition reaction. क्या समझ में आई बात? उसी तरीके से कार्बोनिल कंपाउंड की बात करें तो कार्बोनिल कंपाउंड्स क्या होते हैं, एल्डिहाइड एंड कीटोन होते हैं। तो एल्डिहाइड और कीटोन को अगर हम रिड्यूस कर दें, रिडक्शन कर दें, तो वो अल्कोहल बन जाएगा। जैसा कि हमें पता है कि वन डिग्री अल्कोहल का अगर हम ऑक्सीडेशन करें तो वो एल्डिहाइड बनता है, एल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है। क्या समझ में आई बात? तो उसी तरीके से अगर हम कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन करते हैं तो एल्डिहाइड बनेगा और एल्डिहाइड के रिडक्शन से हमें वन डिग्री अल्कोहल मिलेगा। क्या वन डिग्री अल्कोहल क्लियर हो रही है बातें आपको? ठीक है, ठीक उसी तरीके से समझिएगा, अगर आपके पास टू डिग्री अल्कोहल है तो उसके ऑक्सीडेशन से कीटोन बनेगा और कीटोन के ऑक्सीडेशन से अगर हम पॉपअप रूल लगाते हैं, हाई टेम्परेचर पर रिएक्शन करें तो कार्बन कार्बन बॉन्ड हो टूट कर वहां पे कार्बोक्सिलिक एसिड का मिक्सचर बनता है। क्या समझ में आई बात? कीटोन का इन जनरल ऑक्सीडेशन नहीं होता है, थ्री डिग्री अल्कोहल का भी ऑक्सीडेशन इन जनरल नहीं होता है। अगर हमें कीटोन और थ्री डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडेशन कराना है तो हाई टेम्परेचर प्रेशर का या स्पेशल कंडीशन का यूज करना होगा। क्या यहां तक क्लियर है बेटा? तो ठीक उसी तरीके से कार्बोनिल कंपाउंड्स क्या होते हैं, एल्डिहाइड एंड कीटोन होते हैं और इनके रिडक्शन से हम अल्कोहल का फॉर्मेशन कर सकते हैं। ठीक है बेटा, ठीक उसी तरीके से by reduction of carboxylic acid and ester. देखो जैसा कि मैंने बताया कार्बोक्सिलिक एसिड ये है, बताओ कार्बोक्सिलिक एसिड किसके ऑक्सीडेशन से बन सकता है? तो आप बोलेंगे सर एल्डिहाइड। तो एल्डिहाइड किसके ऑक्सीडेशन से बन सकता है? Primary alcohol. तो क्या हम अल्कोहल तक लेके नहीं जाएंगे, रिड्यूसिंग एजेंट ले लेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट लेकर रिडक्शन करा करा के अल्कोहल तक लेकर आएंगे। आई बात समझ में? ठीक उसी तरीके से हम एल एस्टर का भी यूज कर सकते हैं। एनसीईआरटी ने एस्टर के रिडक्शन और अल्कोहल के रिडक्शन के बारे में एक बहुत ही शानदार बात की है, बहुत ही शानदार बात की है, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे जब ये टॉपिक पर आएंगे।
ठीक उसी तरीके से फ्रॉम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, जैसा कि बेटा हमें पता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या होता है, किसी भी कार्बन से जब मैग्नीशियम जुड़ जाता है और मैग्नीशियम से जब हेलोजन जुड़ जाता है तो हम इसे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कहते हैं। And it is a organometallic compound, it is a organometallic compound, मतलब organic plus metal, organic plus metal दिखेगा तो ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड हो जाएगा। तो हमें पता है कि it is a source of, it is a source of, it is a source of nucleophile, it is a source of क्या कहेंगे बेटा, न्यूक्लियोफाइल कहेंगे, it is a source of nucleophile. और अगर ये सोर्स ऑफ न्यूक्लियोफाइल है तो ये बेस भी बन सकता है। क्या समझ में आई बात बेटा? तो इसके हेल्प से भी हम अल्कोहल का फॉर्मेशन कर सकते हैं। अब ये कैसे करेंगे हम आगे बताएंगे, लेकिन क्या आप में से किसी को ऐसा लगता है कि इसमें से कुछ टॉपिक्स छूट गए हैं, सर यहाँ पे भी हमने अल्कोहल बनाया था बट यहाँ पर आप डिस्कशन नहीं कर रहे हो? ये एनसीईआरटी में चार बातें लिखी हुई हैं, है ना, मैंने यहाँ पर इसलिए वो लिखी है। लेकिन आपको क्या लगता है, आपके दिमाग में है कि और भी क्या कोई तरीका है जिससे आप अल्कोहल का फॉर्मेशन कर सकते हो? तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं, जरा ध्यान से सुनना। अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या बेटा, देखो मैं कैसे याद कर रहा हूं, समझो अगर टीचर भी पढ़ा रहा, ठीक है मैं बार बार आपको पढ़ाता हूं इसलिए मैक्सिमम चीजें आपको हो सकती है लगता होगा कि हाँ सर को याद है, लेकिन इसके पीछे मेन कारण क्या है, इसके पीछे मेन कारण क्या है, आपको क्या लगता है? देखो मैंने क्या किया है, चीजों को रिलेट करना सीख लिया है। अगर आप भी सीख जाएंगे तो आप भी ऑर्गेनिक बहुत ही आसानी तरीके से सारे रिएक्शन को पढ़ सकते हैं। तो देखो मैं क्या सोचता हूं, सबसे पहले चैप्टर याद करूंगा हाइड्रोकार्बन, और हाइड्रोकार्बन में एल्केन याद करूंगा। फिर सोचूंगा क्या एल्केन से अल्कोहल बनाया जा सकता है, फिर दिमाग में आएगा यार एक तो एल्केन ऐसे ही बहुत मुश्किल से रिएक्शन करता है, रिएक्टिव तो होता नहीं है, पैराफिन्स बोलते हैं, याद आ रहा होगा आपको, तो भाई ऐसा क्या किया जाए कि हो सकता है। फिर दिमाग में आएगा कि एक ऐसा केस है जहां पर एनसीईआरटी ने बताया है कि देखो जब थ्री डिग्री हाइड्रोजन किसी एल्केन के पास है, थ्री डिग्री हाइड्रोजन एल्केन अगर है किसी के पास, एल्केन के पास अगर थ्री डिग्री हाइड्रोजन है तो ये K M N O four potassium permanganate के साथ अगर हम हीट करते हैं तो वो रिस्पेक्टिव थ्री थ्री डिग्री हाइड्रोजन जो है वो अल्कोहल में कन्वर्ट हो सकता है। क्या याद है किसी को? के एम एन ओ फोर की रिएक्शन है बेटा, three degree hydrogen converted into alcohol. क्या क्लियर है बेटा सबको? तो ये रिएक्शन बहुत सारे बच्चे भूल जाते हैं। कभी कभी क्वेश्चन फ्रेम होता है कि which of the following alkane can not be converted into alcohol with K M N O four. तो ध्यान रखिएगा प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शियरी जो हाइड्रोजन होते हैं एल्केन में वो अल्कोहल में कन्वर्ट, उनमें से सिर्फ थ्री डिग्री हाइड्रोजन होगा, प्राइमरी सेकेंडरी नहीं होगा विथ K M N O four. ठीक है बेटा, एल्केन की बात क्लियर हो गई। एक और रिएक्शन है, जरा ध्यान से देखिएगा। एल्केन की बात करी दी मैंने, एल्काइन नहीं दे सकता अल्कोहल। क्यों एल्काइन क्यों नहीं अल्कोहल देगा, सोचो जरा। क्योंकि देखो एल्काइन में होते हैं दो पाई बॉन्ड, अगर तुमने एक पाई बॉन्ड तोड़ के OH लगाया तो इनोल बन जाएगा। याद आ रहा बेटा, इनोल, इनोल बनेगा तो टॉटोमेरिज्म करके वो कीटो में चला जाएगा, याद आ रहा। इसलिए एल्काइन से हम अल्कोहल का फॉर्मेशन नहीं करते। ठीक है, क्लियर। अब जब हाइड्रोकार्बन में क्लियर हो जाती है, चलिए बेंजीन, अब बेंजीन पे अगर OH लगाओगे तो Phenol बन जाएगा।
अब इसीलिए मैंने दिमाग में क्या रख रखा है, हाइड्रोकार्बन में सिर्फ एल्केन और एल्कीन दे सकता है। अब आता हूं मैं क्लास ट्वेल्थ का फर्स्ट चैप्टर पार्ट टू, तो मुझे याद आएगा एल्काइल हैलाइड, तो मैं लिखूंगा यहाँ पे एल्काइल हैलाइड लिख लूंगा, मैं ऐसे सोच लेता हूं, है ना, एल्काइल हैलाइड। और मुझे अगर कोई बोले कि यार एल्काइल हैलाइड से अल्कोहल बन सकता है क्या, तो मैं सबसे पहले ना इसकी बेसिक रिएक्शन के बारे में जानना चाहता हूँ, इस, इसकी क्या मेन रिएक्शन क्या है एल्काइल हैलाइड की। तो मुझे पता है because of its leaving tendency ये आसानी से जा सकता है, तो क्या हम इसको आसानी से लेके नहीं आ सकते, तो लगा दो यहाँ पे एक्वास NaOH, तो ये भी ये रिएक्शन दे सकता है। मतलब एल्काइल हैलाइड से भी अल्कोहल बनाया जा सकता है। लेकिन हम यहाँ पर चार सिर्फ लिखे क्योंकि आपके एनसीईआरटी में यही है। लेकिन मैं क्या बोल रहा हूँ, हर चैप्टर को याद करो, सोचो कि उसकी रिएक्शन क्या है, उसकी बेसिक रिएक्शन क्या है। अगर हमें वो पता चल जाएगा तो हम आसानी से रिएक्शन में आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। एल्काइल हैलाइड, फिर क्या आता है अराइल हैलाइड। अब अराइल हैलाइड में अगर तुम X को OH से रिप्लेस करोगे तो अल्कोहल नहीं Phenol बनेगा, और वो हम पढ़ेंगे भी, वो Phenol में पढ़ेंगे, ठीक है। अब आज Phenol खत्म, Phenol के बाद क्या आता है बेटा, अल्कोहल से तो बनाएंगे नहीं, Phenol है नहीं, ईथर है, ईथर से भी बन सकता है बेटा अल्कोहल, वो ईथर चैप्टर पढ़ेंगे तो क्लियर हो गया। उसके बाद आता है एल्डिहाइड कीटोन, जो कि मैंने बता ही दिया, एसिड डेरिवेटिव बता ही दिया। एक आता है अमाइन, बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, हर दो तीन साल में एक बार आपको दिख जाएगा ये रिएक्शन, जरा ध्यान से देखिएगा। अगर वन डिग्री अमाइन की रिएक्शन, वन डिग्री अमाइन की रिएक्शन जो है वो NaNO2 और HCl के साथ कर दोगे बेटा, तो यहां पर आपको अल्कोहल मिलता है, साथ ही साथ N2 gas release करता है। याद आ रहा है क्या, जिसमें एक RN2Cl बनता है विच इज हाईली अनस्टेबल, अगर याद हो आपको। लेकिन अगर यही हम एरोमेटिक ले लेते तो डाइजोनियम सॉल्ट लो टेम्परेचर पर थोड़ा बहुत बन जाता है, जिसके कारण बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। तो ये वाली रिएक्शन किस बच्चों की आती है, अमाइन वाली रिएक्शन याद थी कि आपको, जरा बताइए। इसमें इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन बन जाता था, बताओ जल्दी से। क्या ये सारी बातें जो मैंने तीनों नीचे जो लिखी है, क्या आपके दिमाग में छपा क्या ये बताओ जल्दी बताओ। हम्म, चलिए बहुत अच्छी बात है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर देखेंगे हम तो एक एक करके रिएक्शन पढ़ने वाले हैं फ्रॉम एल्कीन्स। चलिए जरा ध्यान से देखिएगा बेटा, है ना, फ्रॉम एल्कीन्स, एल्कीन से पढ़ने वाले हैं और यहाँ पर सारी की सारी बातें हम यहाँ पे कर लेंगे। Acidic hydration, hydroboration oxidation and oxymercuration demercuration. हालांकि एनसीईआरटी में दो चीजें दे रखी हैं, तीसरी नहीं दे रखी है, लेकिन मुझे लगा कि रिवीजन करा देते हैं यहीं पर ही हाइड्रोकार्बन के कुछ पार्ट का। देखो सबसे बेस्ट पार्ट क्या है One Shot का, पता है कि अगर हम यहाँ पर अल्कोहल का प्रिपरेशन पढ़ रहे हैं तो समझ लो एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन भी कहीं ना कहीं पढ़ लेंगे, एल्कीन की रिएक्शन पढ़ लेंगे, एल्डिहाइड कीटोन की रिएक्शन पढ़ लेंगे। क्या समझ में आई बात? क्योंकि हर किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड का रिएक्शन किसी ना किसी का प्रिपरेशन तो है ही ना बेटा। नहीं, जैसे अगर तुम एल्केन की रिएक्शन पढ़ रहे हो तो एल्केन से क्या बना रहे हो, एल्काइल हैलाइड। देखो, तो इसलिए फोकस इस पे करो कि हर ऑर्गेनिक कंपाउंड का नेचर क्या है, किस तरीके से वो रिएक्शन देता है। क्योंकि अगर आप उसे रिएक्शन पे कमांड कर लिए तो वो कभी, वो सिंपल सी बात है, वो रिएक्शन किसी ना किसी का प्रिपरेशन तो है ही। क्या समझ में आई बात? क्लियर है बेटा?
चलिए तो अब हम लोग आते हैं सबसे पहले एसिडिक हाइड्रेशन। चलो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन से ये रिएक्शन कंप्लीट होता है, इसीलिए मैं थोड़ी बहुत बातें आपको यहां पर बता देता हूं कि ये इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होता क्या है। ठीक, मैं <clears throat> देखो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन बहुत सारे रिएक्शंस हैं, लेकिन मेरे को क्या लगता है ना कि जो भी रिएक्शन है, जैसे 10 से 12 है mainly, E A R, N A R, F R A R, F R S R, N S R, S, N S R हो गया, ई एस आर हो गया, एलिमिनेशन, यही तो रिएक्शंस हैं। इन सारे रिएक्शन की पता बेसिक बात पता होनी चाहिए कि कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं जो ये रिएक्शन देते हैं और इस रिएक्शन में ओवरऑल क्या होता है, ये मुझे पता होना चाहिए। अगर मुझे नहीं पता है तो मैं रिएक्शन को रिलेट नहीं कर सकता, नहीं समझ रहे हो? जैसे मुझे अगर कोई पूछे ऑर्गेनिक की कौन सी ऐसी बात है जो हमेशा याद रहनी चाहिए, अगर आप सोए हो मैंने उठाया तुम तब भी तुम बता सको कि सर इतना तो मुझे पता है, उसके बाद तो मैं क्वेश्चन दे के आगे बढ़ जाऊंगा, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अब वो क्या क्या है देख लो। जैसे एडिशन रिएक्शन में इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन होता है, फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन होता है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन होता है, सही बात है बेटा। उसी तरीके से सब्स्टिट्यूशन में क्या होता है, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन होता है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होता है और न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होता है। लेकिन न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन में चार बात हैं, आपको पता होगा। एक होता है बेटा एस एन वन, एक होता है एस एन टू, एक होता है एस एन ए ई और एक होता है एस एन ए आर। हाँ एक बात सही है, होते और भी सारे हैं, पढ़े होंगे आपने, हो सकता है, लेकिन आपके सिलेबस में सिर्फ ये चार हैं। कुछ एस एन आई पढ़े होंगे, कुछ एस एन एन जी पी पढ़े होंगे, बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं, लेकिन एनसीईआरटी में आपके नीट के लेवल पे और मेंस के लेवल पे बस इतनी सी चीजें दे रखी हैं। ठीक, अब देखो इलेक्ट्रोफिल एडिशन हो गया, सब्स्टिट्यूशन हो गया, अब मेरे दिमाग में क्या आएगा, एलिमिनेशन। तो एलिमिनेशन में आपको ई वन और ई टू पे कॉन्सेंट्रेट करना है। तो टोटल कितने रिएक्शन होंगे काउंट करो, तीन ऊपर हो गए, दो पांच, पांच चार नौ और नौ और दो ग्यारह, मतलब ग्यारह रिएक्शन है। और इन रिएक्शन का अगर आपको यह पता है कि यह कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड देते हैं और ओवरऑल रिएक्शन में क्या होता है, तो बेटा ऑर्गेनिक पढ़ने का अलग ही मजा है, किसी भी रिएक्शन को पढ़ने का अलग ही मजा है। क्या ये बात समझ में आई जो मैंने बताया अभी? जल्दी से बताओ जो मैंने बोला ये क्लियर है? बताओ जो मैंने नीचे अभी सिखाया वो पार्ट आपका क्लियर है क्या? <clears throat> चलिए सही है, अब आगे बढ़ते हैं, जरा ध्यान से देखिएगा जो मैं बोलना चाह रहा था, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। अब एक एग्जांपल भी दे रहा हूं और लगे हाथ इस क्वेश्चन को समझा भी रहा हूं, है ना, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन में पहली बात, ये एल्कीन और एल्काइन देते हैं। कौन देते हैं? एल्कीन और एल्काइन की सबसे बेसिक रिएक्शन यही है। इसके अलावा एफ आर ए आर और एफ आर एस आर भी देते हैं, बट उसके लिए एक स्पेशल कंडीशन चाहिए होती है, अदरवाइज वो नहीं देते। जैसे एफ आर ए आर का पता है एच बी आर के साथ पेरोक्साइड, एफ आर एस आर के लिए आपको पता होगा एन बी एस लेते हैं, एन ब्रोमोसक्साइनामाइड, याद आ रहा है बेटा, क्योंकि वो एलाइलिक हाइड्रोजन को तोड़ रहा है, पाई बॉन्ड वीक नेचर का है। उसके अलावा अगर हम किसी पर अटैक कर रहे हैं तो उसके लिए स्पेशल कंडीशन चाहिए। क्या ये बात समझ में? तो एल्कीन की जो सबसे बेसिक रिएक्शन है that is electrophilic addition reaction. इसमें क्या होता है ध्यान से सुनिएगा।
इलेक्ट्रोफाइल पहले जुड़ेगा, कार्बोकैटायन बनाएगा। क्या बने बोला? इलेक्ट्रोफाइल जोड़ दो, कार्बोकैटायन बना दो। अब कार्बोकैटायन दो टाइप के हो सकते हैं, classical and non classical. Classical and non classical. Classical carbocation किसे बोलते हैं? जब इलेक्ट्रोफाइल के पास लोन पेयर नहीं होगा, और अगर इलेक्ट्रोफाइल के पास लोन पेयर है तो वो साइक्लिक एक आयन इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन करेगा। क्लियर है? जिसमें रीअरेंजमेंट नहीं होता। रीअरेंजमेंट होता ही क्यों है? क्योंकि उसको वन टू शिफ्टिंग करके स्टेबिलिटी गेन करनी है। अगर किसी इलेक्ट्रोफाइल के पास लोन पेयर है तो भाई वो तो साइक्लिक आयन इंटरमीडिएट बनाकर उसके कार्बोकैटायन को स्टेबल तो कर ही रहा है वहां पे। तो पहले मैंने क्या बताया, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन में इलेक्ट्रोफाइल जुड़ेगा, कार्बोकैटायन बनेगा एंड then nucleophile attack करेगा। यही बातें होती हैं। अब क्लासिकल कार्बोकैटायन है तो इलेक्ट्रोफाइल अटैक करने के बाद जो कार्बोकैटायन बना है उसमें रीअरेंजमेंट हो सकता है, और नॉन क्लासिकल कार्बोकैटायन में रीअरेंजमेंट नहीं होता। उसमें तो एक ही चीज है, पाई बॉन्ड तोड़ो, इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल जोड़ो, रिएक्शन खत्म। आई बात समझ में? तो देखो यहां पर आपको क्या करना चाहिए, इलेक्ट्रोफाइल पहचानना चाहिए। मैं कैसे पहचान रहा हूं, ध्यान से देखो। यहां पर अगर देखें तो H प्लस इलेक्ट्रोफाइल है और H2O क्या है, न्यूक्लियोफाइल है। ठीक है, हमारे पास इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल है। ये H प्लस कहां से आया होगा, ये H प्लस कहां से आया होगा? तो ये H प्लस कहां से आया होगा, एसिड से आया होगा। ये कहां से आया होगा, एसिड से आया होगा, और एसिड ने H प्लस दिया होगा। क्या सही बात है? तो इसीलिए बोलते हैं। और H2O का मतलब क्या होता है, वाटर। वाटर मतलब हाइड्रेशन। तो इसीलिए इसी रिएक्शन को अंग्रेजी में क्या लिख देते हैं, एसिडिक हाइड्रेशन ऑफ एल्कीन। क्या लिखते हैं बताइए, एसिडिक हाइड्रेशन ऑफ एल्कीन। मतलब एल्कीन में एसिडिक मीडियम में लाके वाटर को हम जोड़ रहे हैं। क्लियर है बेटा? चलिए तो जरा ध्यान से देखिए, ये एल्कीन है, ये H2H plus है, तो हमें पता है पहले स्टेप में इलेक्ट्रोफाइल जुड़ेगा, कार्बोकैटायन बनेगा, कार्बोकैटायन वहीं बनाना है जहां स्टेबिलिटी ज्यादा हो। तो ये एरो का मतलब क्या हुआ कि यहां पर जा रहा है, मतलब यहां पर नेगेटिव चार्ज है, तो इलेक्ट्रोफाइल पहले ये जुड़ेगा, यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल जुड़ गया, CH3 बन गया, कार्बोकैटायन यहाँ बना, और H2O जब जुड़ा होगा तो OH जाके लगेगा। तो बताओ यहाँ पर दिख रहा है क्या अल्कोहल कैसे बना यहाँ पर? क्लियर है? और इस रिएक्शन का इंटरमीडिएट किस तरीके से बना होगा, CH पॉजिटिव आ गया होगा यहाँ पे, और यहाँ पर CH3 बना होगा। ठीक है, अगर अगर न्यूक्लियोफाइल अटैक करने के बाद कायरल सेंटर बना तो यहाँ पर रेसमिक मिक्सचर भी बनने के चांसेस हैं। चलो ये बताओ पहले, क्लियर हुआ पहला? क्लियर है बेटा? जल्दी से बताओ, क्लियर है? ठीक है, बाकी इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन बेटा हाइड्रोकार्बन जब पढ़ाऊंगा तो वहां पे क्लियर कर दूंगा सारी चीजें। ठीक है, चलिए अब आते हैं यहाँ पे हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन। अब हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन देखो तो पहले इस रिएजेंट से रिएक्शन करना है और उसके बाद इससे करना है। ये वन और टू का मतलब समझिए कि पहले एल्कीन वन से रिएक्शन करेगा, जो बन गया उसके बाद टू से रिएक्शन करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं शॉर्ट में बता रहा हूं कि हाइड्रोबोरेशन में जो BH3 है बेटा, THF सॉल्वेंट है, BH3 क्या है यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल है, क्योंकि बोरोन के पास यहाँ पर देखिए छह इलेक्ट्रॉन है, तो इसको कंसीडर कर लेना है बेटा, क्योंकि इसका यहां पर मैं पूरा मैकेनिज्म नहीं बताऊंगा, इसको कंसीडर हमेशा कर लेना कि आपके पास BH2 और H माइनस है, इस तरीके से कंसीडर कर लेना है और रिएक्शन कर देना है। तो मुझे बताइए पाई बॉन्ड यहां पे जाएगा ताकि बनने वाला कार्बोकैटायन क्या हो, स्टेबल हो। तो अगर ये यहां पे गया तो इस पे कौन सा पार्ट आएगा, इलेक्ट्रोफिलिक, क्योंकि इसमें नेगेटिव चार्ज है, तो BH2 यहां चला गया और H यहां चला गया। और इसी प्रोसेस को बोलते हैं हाइड्रोबोरेशन। इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, हाइड्रोबोरेशन। और ये एक साथ होता है, four member cyclic transition state का फॉर्मेशन होगा, सिन एडिशन से कंप्लीट होगा, और इस प्रोसेस को हाइड्रोबोरेशन बोलेंगे। और ये रिएक्शन और दो बार होती है जिसमें ट्राई अल्काइल बोरेन बनता है, बट फिलहाल उसको हटाते हैं, यहां पर प्रोडक्ट बनाने पर फोकस करते हैं। तो हाइड्रोबोरेशन कहीं भी दिखे आपको, B2H6 दिख जाए, BH3 दिख जाए, अपने दिमाग में सोच लेना ये बात कि BH2 प्लस और H माइनस मान लेना है। क्या मान लेना है, BH2 प्लस और H माइनस मान के जोड़ दिया। अब H2O2 OH माइनस, अगर यहां पर बेसिक मीडियम दिख रहा है OH माइनस, H2O2 OH माइनस अगर दिखा बेसिक मीडियम, तो ऑक्सीडेशन करना है, और यहां पर इस BH2 को H2O2 क्या करता है, रिप्लेस कर देता है, और फाइनली यहां पर अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाता है। जरा ध्यान से देखो, यहां पर सेकेंडरी अल्कोहल बना था और यहां पर प्राइमरी अल्कोहल बना है। यहां पर OH उस कार्बन पे गया था जहां पर कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी ज्यादा है, बट यहां पर OH उस कार्बन पे गया है जहां कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी ज्यादा नहीं है। तो इन जनरल कहा जाता है कि acidic hydration complete with Markovnikov rule and hydroboration oxidation reaction complete with anti Markovnikov rule. क्या समझ में आया? उसमें क्या है, इन दोनों पे जरूरी नहीं है कि OH लगेगा, OH उधर भी जा सकता था अगर रीअरेंजमेंट होता तो, बट इसमें ऐसा नहीं है, जहां पाई बॉन्ड है उसी दोनों कार्बन पे H और OH जाके लगेगा, OH वहीं लगा दीजिए जहां पर कार्बोकैटायन स्टेबिलिटी कम हो, या यूं कह सकते हैं जहां पर स्टेरिक हिंड्रेंस, जिस डबल बॉन्डेड कार्बन पर स्टेरिक हिंड्रेंस कम है वहां OH जोड़ देना है हाइड्रोबोरेशन में। क्या बताइए, समझ में आया आपको? <coughs> क्या बताइए, क्लियर है ये? चलिए तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है बेटा ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन। ठीक है, यहां देखिए ऑक्सीमर्क्यूरेशन डीमर्क्यूरेशन में रिएजेंट देखिए ध्यान से, मर्क्यूरी एसीटेट यूज किया गया है। तो मैं कैसे सोचता हूं, ध्यान से देखिए, अगर मैं हाइड्रोकार्बन पढ़ाता तो सारी चीजें बता देता एक एक करके, आप देख के इलेक्ट्रोफाइल न्यूक्लियोफाइल बता देते हैं, या तो आप उस लेक्चर का वेट कर लीजिए, या तो आपने पढ़ा हो तो थोड़ा समझ लीजिए, मैं रिलेट करता हूं। मर्क्यूरी दिखा, मुझे पता है इलेक्ट्रोफाइल मिल चुका है, इलेक्ट्रोफाइल मिला है तो कहां जाएगा, वन पे जाएगा कि टू पे जाएगा? वन पे जाएगा, क्योंकि बनने वाला कार्बोकैटायन स्टेबल है। ये बातें समझ में आ रही है, बनने वाला कार्बोकैटायन क्या है, टू पे स्टेबल है, तो इलेक्ट्रोफाइल कहां जाएगा, वन पे। और मर्क्यूरी के पास होता है लोन पेयर, तो वो बनाएगा साइक्लिक मर्क्यूरिनियम आयन। आई बात समझ में? तो यहां पर भी रीअरेंजमेंट होने वाला नहीं है, इसमें रीअरेंजमेंट हो सकता था, इसमें रीअरेंजमेंट नहीं होता, इसमें रीअरेंजमेंट नहीं होता। क्या समझ में आई बात? तो मर्क्यूरी को कहां लेके चले गए, Hg के पास। अब यहां पे देखेंगे न्यूक्लियोफाइल कौन है, H2O। H2O कहां अटैक करेगा, CH पे, तो यहां पे क्या जुड़ जाएगा, OH। मुझे बताओ क्या पहला स्टेप क्लियर हुआ? पहला स्टेप क्लियर हुआ कि मर्क्यूरी कहां जाएगा और OH कहां जाएगा?
बताओ जल्दी से, क्या आपको समझ में आया पहला स्टेप? मरकरी कहाँ गया, यहां पे वन पे चला जाएगा और टू पे क्या चला जाएगा, OH। अब सेकंड स्टेप में जो सोडियम बोरोन हाइड्राइड लेते हैं वो मरकरी को हटाने के लिए लेते हैं, इसलिए तो नाम है ऑक्सीमर्क्यूरेशन। ऑक्सीजन के साथ मरकरी ऐड हो जाएगा और फिर डीमर्क्यूरेशन, मरकरी को हटा दो। तो बताओ मरकरी को हटाने के लिए NaBH4, NaBH4 का पूरा नाम पढ़ो, सोडियम बोरोन हाइड्राइड। तो हाइड्राइड मतलब H माइनस देगा, मरकरी अपना इलेक्ट्रॉन लेके जा रहा होगा और ये इसका H आ रहा होगा, तो फाइनली देखो H और OH यहाँ पे आके जुड़ गया। ये भी मार्कोनिकोव रूल के अकॉर्डिंग ऐड हो रहा है, बट इसमें रीअरेंजमेंट कभी नहीं होगा, ध्यान रखिएगा। मतलब जिस कार्बन पर डबल बॉन्ड है उन्हीं दोनों में कहीं भी OH जाएगा और OH वहीं जाएगा जहां कैटायन की स्टेबिलिटी ज्यादा होगी। इसमें समझिए, जिस डबल बॉन्ड, जहां पे डबल बॉन्ड है, जिन दोनों कार्बन के बीच में है, H तो जाएगा, OH जाएगा कि नहीं ये डिपेंड करेगा कि रीअरेंजमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है। हाइड्रोबोरेशन में इन्हीं दोनों में से कहीं OH जाएगा और कहां जाएगा आपको HBH2 और H जोड़ने के बाद ही पता चलेगा। चलो बताओ, क्या एल्कीन से अल्कोहल बनाने का पार्ट क्लियर हो चुका है? एल्कीन से हमने अल्कोहल बनाना सीख लिया है क्या? बताओ, एल्कीन से अल्कोहल बनाना सीख लिया है क्या? बोलो तो इस पर बेस्ट एक क्वेश्चन दे रहा हूं, ठीक है। चल फटाफट इसको ट्राई करो, जल्दी से ट्राई करो, सब लोग के पास दस सेकेंड है, फटाफट ट्राई करो बेटा, लिख लिख के ट्राई करो, गलती नहीं करना। मैंने कॉमन नेम का भी यूज किया है क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग कॉमन नेम क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। चलिए जल्दी से, हम्म जल्दी से। चलिए अब मैं बताता हूं, बता दूं मैं, बता दूं बता दूं जल्दी बताओ। चलो मैं कैसे सोचता हूं ध्यान से देखो। Isobutylene on hydroboration followed by reaction with H2O2OH minus, ठीक है। तो सबसे पहले पता है जब भी एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस आएंगे आज के बाद ध्यान सुन लो, अगर आप मेजर दे रहे हो या क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो और Organic Chemistry में लैंग्वेज वाले क्वेश्चन है, सबसे पहले स्ट्रक्चर बनाना स्टार्ट करो। क्या बोला? आइसोब्यूटाइलिन। तो देखो ब्यूटाइलिन का मतलब क्या हुआ, डबल बॉन्ड लगेगा, और आइसो का मतलब सेकंड कार्बन पे एक CH3 लग जाएगा, तो ये रहा आइसोब्यूटाइलिन, ठीक है, ये आइसोब्यूटाइलिन बन चुका है बेटा। अब इसके बोल रहा है हाइड्रोबोरेशन करो। हाइड्रोबोरेशन का मतलब क्या हुआ, नाम से समझो, हाइड्रोजन का एडिशन बोरोन के साथ, तो बोरोन ले लेंगे बेटा PH3, BH3 के साथ THF, या हो सकता है एग्जाम में आपको बोल दे B2S6 के साथ THF, कुछ भी दे सकता है अपने को, उससे मतलब नहीं है। पहला तो ये करना है, उसके बाद बोला है फॉलोड बाय, मतलब जब रिएक्शन हो जाए तो इससे रिएक्शन कर देना। क्या ये बात क्लियर है? तो आप बताओ मेरे को BH3 B2S6 देखिए अपने दिमाग में क्या कंसीडर कर लोगे, क्या ये कंसीडर कर लोगे?
बताओ ये कंसीडर कर लोगे? अब सोचो पाई बॉन्ड को तोड़ना है, पाई बॉन्ड को तोड़ना, अच्छा पाई बॉन्ड को तोड़ना है तो सोचो कि पहले पे कार्बोकैटायन स्टेबल बनेगा कि दूसरे पे, तो हम ये इस तरीके से यहां ले जाएंगे। क्यों यहां ले जाएंगे कि सर देखो थ्री डिग्री कार्बोकैटायन जो बनेगा वो स्टेबल बनेगा, इसका मतलब पाई बॉन्ड यहां जाएगा, यहां जाने का मतलब पहले स्टेप इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल दोनों जोड़ दो यहाँ पे, तो ये बना सी एच टू, यहाँ पे आ गया बी एच टू, इधर आ गया सी एच, इधर आ गया सी एच थ्री और यहां पर भी आ गया C H three. This is hydroboration, this is hydroboration, addition of hydrogen with boron हो गया बेटा। अब क्या बोला है, फॉलोड बाय दिस, तो जैसे कि मैंने बताया बेसिक मीडियम दिखेगा ऑक्सीडेशन कर देना, H2O दिख गया, एसिडिक हाइड्रोजन दिख गया, कार्बोक्सिलिक एसिड दिख गया तो रिडक्शन कर देना। हाइड्रोबोरेशन के बाद ऑक्सीडेशन भी हो सकता है, रिडक्शन भी हो सकता है। रिडक्शन करने के लिए H2O लिया जा सकता है, एसिटिक एसिड लिया जा सकता है, और ऑक्सीडेशन करने के लिए H2O2 के साथ OH माइनस बेसिक मीडियम दिखा जाएगा। तो यहां पर अगर मान लीजिए H2O2 और OH माइनस दे दिया तो ये BH2 को क्या कर देगा, रिप्लेस H2O2, और यहां पर फाइनली क्या आ जाएगा बेटा, OH। चलिए बताइए क्या आप लोग को समझ में आ गया क्या इस क्वेश्चन से हाइड्रोबोरेशन का पार्ट? एंड भूमि बेटा गलत, this is primary alcohol not secondary alcohol, है ना। और ये कन्वर्जन में बहुत ज्यादा काम आता है, इस बात को हमेशा दिमाग में रखिएगा, ये कन्वर्जन में बहुत ज्यादा काम आता है ना। चलिए बताइए क्लियर हो गया सबको ये? <coughs> चलिए ठीक है, तो एल्कीन से हमने अल्कोहल बनाना सीख लिया था। Next part is reduction of carbonyl compound, है ना, रिडक्शन ऑफ कार्बोनिल कंपाउंड। देखते रहो बेटा, सेशन कंप्लीट होते होते अगर तुम्हारा एल्डिहाइड कीटोन का thirty forty parts, alcohol phenol haloalkane haloarenes का लगभग 20 से 30% पार्ट और हाइड्रोकार्बन का 20 से 30% पार्ट रिवीजन हो जाएगा इस लेक्चर, इस सेशन कंप्लीट होते होते 100% है। अभी अभी आपको दिख गया होगा कि ई आर का पार्ट क्लियर हुआ है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं रिडक्शन ऑफ कार्बोनिल कंपाउंड। तो पहले मैं सोचूंगा कार्बोनिल कंपाउंड्स क्या होता है, चलो मन में बोलो बैठे बैठे वहीं पे, क्या ये एल्डिहाइड और कीटोन होता है? This is aldehyde and this is this is ketone, क्या सही बात है? एल्डिहाइड में भी आगे क्लासिफाई करते हैं aliphatic aldehyde and aromatic aldehyde. उम्मीद है आपको पता होगा। When CHO is directly attached with benzene, हम उसे क्या कहेंगे, हम उसे क्या कहेंगे, हम उसे क्या कहेंगे, एरोमेटिक एल्डिहाइड। क्लियर है बेटा? चलिए तो अब रिडक्शन करना है। देखो बेटा एल्डिहाइड कीटोन का जो रिडक्शन है वो दो तरह से होता है, ध्यान से समझना है ना, दो तरह से होता है, ध्यान से देखिएगा, देखता हूं कितने बच्चों को याद है। पहला ये कि भाई यहां पर इस तरीके से तोड़ो कि पाई बॉन्ड तोड़ने के बाद दोनों जगह H आ जाए, मतलब कि अल्कोहल बन जाए, ठीक है, क्या बन जाए, अल्कोहल। और दूसरा तरीका यह है कि यार कुछ ऐसा करो कि हमें ऑक्सीजन देखना ही नहीं है, हमें उसे एल्केन में कन्वर्ट कर देना है। दो ही है रिडक्शन एल्डिहाइड कीटोन के।
नहीं समझे? एल्डिहाइड कीटोन के दो ही तरीके के रिडक्शन है, पहला अल्कोहल तक लेके चले जा, दूसरा एल्केन तक लेके चले जा। मैं एक इसमें बता देता हूं, रेड फास्फोरस एच आई, याद आ रहा है क्या? H I, H I is a strong reducing agent, ये है ऑक्सीजन का दुश्मन, ऑक्सीजन का सफाया। ब्यूटेनोन से ब्यूटेन, पेंटेनोन से पेंटेन, हेक्सेनोन से हेक्सेन, याद आ रहा है क्या? एसीटोन से, एसीटोन से क्या बनेगा? एसीटोन से क्या बनेगा? एसीटोन से क्या बनेगा? प्रोपेन। हाँ प्रोपेन, एसीटेन मत बोल देना। क्या समझ में आई बात? राज तुम बोल रहे हो एनएआर, मैं एनएआर की बात नहीं कर रहा हूं, मैं रिडक्शन की बात कर रहा हूं, है ना, एल्डिहाइड कीटोन के रिडक्शन की। तो देखिए हमें अल्कोहल का फॉर्मेशन करना है तो हम इस पे कंसंट्रेट करेंगे। थोड़ा सा ये फास्ट में बता देता हूं मैं कि अगर एल्डिहाइड कीटोन को एल्केन में लेके जाना है तो रेड फास्फोरस एचआई आपके सामने हो सकता है, या क्लेमेंसन हो सकता है, या वुल्फ किश्नर हो सकता है। याद आ रहा होगा बेटा, क्लेमेंसन, वुल्फ किश्नर और रेड फास्फोरस एचआई से हम एल्डिहाइड कीटोन को रिस्पेक्टिव उसके एल्केन में कन्वर्ट कर देते हैं। क्लियर? चलिए, लेकिन अब हमें इस पे फोकस करना है। देखिए एल्डिहाइड कीटोन को अल्कोहल में कन्वर्ट करने का तरीका क्या है कि सबसे पहला है तरीका ये कि आप ले लो H2 और उसके साथ ले लो कैटलिस्ट। याद करो बेटा, H2PD ले लिया या H2PT ले लिया, निकल लोगे तो थोड़ा टेम्परेचर ज्यादा लेना पड़ेगा और कुछ नहीं है। H2 तुम्हें खुद बताएगा अगर तुम H2 से रिएक्शन कर रहे हो, मतलब हाइड्रोजन जोड़ रहे हो, हाइड्रोजन जोड़ने का मतलब रिडक्शन कर रहे हो, तो ये याद करने वाली चीज नहीं है, इसको भी बच्चा रटता है। H2 के साथ कैटलिस्ट ले रहे हैं, कैटलिस्ट क्या करता है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन के बॉन्ड आपस में काफी स्ट्रांगली बॉन्डेड होते हैं, उनको किसी तरीके से वीक कर देता है ताकि कम एक्टिवेशन एनर्जी में रिएक्शन हो जाए। तो कैटलिस्ट का काम समझ में आ ही रहा है। हाइड्रोजन बोल ही रहा है कि हम तो पाई बॉन्ड तोड़ेंगे भाई, ऑक्सीजन जुड़ जाएंगे तो जोड़ दो, और अगर आप जोड़ोगे तो देखो यहां पर आ जाएगा OH, यहां पर आ गया H, और एक H यहां पे पहले से था, तो जरा ध्यान से देखो ये वन डिग्री अल्कोहल का फॉर्मेशन हो गया है। आई बात समझ में? और अगर हम कीटोन के साथ ये काम करते हैं तो सेम वही बात, पाई बॉन्ड तोड़ो, दोनों जगह हाइड्रोजन जोड़ो, तो अगर हमने दोनों जगह हाइड्रोजन जोड़ा तो यहां पर क्या बन जाएगा, secondary alcohol, two degree alcohol. Clear बेटा? अब आते हैं एक और, इससे तो काम कर ही सकते थे, एक और तरीका है कि भाई L I L H four ले लो। L I L H four का नाम बताओ क्या होता है? L I L H four क्या होता है? लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। देखो नाम ही है इसका ऐसा कि वो बोलना चाह रहा है कि भाई हम रिड्यूसिंग एजेंट हैं, हम रिड्यूसिंग एजेंट हैं, हमको रिडक्शन ही करना है और कुछ मतलब ही नहीं है। तो L I L H four जो होता है बेटा हाइड्राइड है, इसमें एल्यूमिनियम और हाइड्रोजन के जो बॉन्ड होते हैं वो वीक होते हैं और रिएक्शन में वही सिग्मा बॉन्ड जाकर अटैक करके रिडक्शन करते हैं। ठीक है, L I L H four को इन जनरल हम लोग ईथर में रख के रिएक्शन करते हैं तो बच्चा डर जाता है कि ये ईथर क्या दे दिया, ether is act as a solvent, और उसके बाद उसके बाद उसके बाद फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस कर देते हैं। ठीक है बेटा, कभी कभी एग्जाम में हाइड्रोलिसिस दिखेगा, कभी नहीं दिखेगा, तो उससे परेशान मत होना। तो L I L H four के, के साथ हमने एच टू ओ ले लिया, या इसके जगह पे एक और काम कर सकते हैं, एक और रिड्यूसिंग एजेंट, नाम देखो, नाम पढ़ो क्लियर हो जाएगा, sodium boron hydride, hydride H minus दे रहा है, तो यहां पर भी इसको हम किस में लेते हैं बेटा, मीथेनॉल या वाटर में लेके रिएक्शन करा देते हैं। तो यहां पर जो है ये इस तरीके से लिखा रहता है। क्या समझ में आई बात? तो सोडियम बोरोन हाइड्राइड और lithium aluminium hydride oxygen containing compound को अल्कोहल में कन्वर्ट करते हैं। क्या मैंने बोला? ऑक्सीजन कंटेनिंग कंपाउंड को अल्कोहल में कन्वर्ट करते हैं। इनका काम क्या है, हाइड्राइड जाता है, इस पार्शियल पॉजिटिव दिख रहा है ना बेटा आपको, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है ड्यू टू ईएन डिफरेंस, इस पर अटैक करता है और ये पाई बॉन्ड को खोल देता है, ये पाई बॉन्ड को खोल देता है। तो बताइए इससे जो H जाएगा या इससे जो H जाएगा वो यहां जुड़ेगा, पाई बॉन्ड खोल देगा, ऊपर माइनस आ जाएगा, माइनस पानी से H को खा जाएगा, तो दोनों जगह H नहीं आ जाएगा। बोलो समझ में आई बात? तो इस बात को समझिएगा कि LiLH4 जो होता है, LiLH4 जो होता है वो स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट होता है एज कंपेयर टू NaBH4। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि यहां पर जो हाइड्रोजन होता है वो एल्यूमिनियम से जुड़ा है, तो यहां पर 1s 3p bond जुड़ा रहेगा और यहां पर 1s 2p bond जुड़ा रहेगा। ये बॉन्ड स्ट्रॉन्ग है तो आसानी से इसका हाइड्राइड शिफ्ट नहीं होता है। क्या समझ में आई बात? और आपके सिलेबस में NaBH4 अगर दिखे तो समझ लीजिएगा तीन को रिएक्ट करेगा, पहला किसे करता है, एल्डिहाइड, दूसरा कीटोन और तीसरा एसिड हैलाइड। सिर्फ इन तीनों का ही रिडक्शन करता है और ये ऑक्सीजन वाले कंपाउंड को उसके रिस्पेक्टिव अल्कोहल में लेकर चला जाता है, ऑक्सीजन वाले कंपाउंड को उसके रिस्पेक्टिव अल्कोहल में लेकर चला जाता है। बस इतना सा काम है। मतलब अगर तुमने अगर तुमने प्रोपेनल लिया है, प्रोपेनल समझ में आ रहा, तीन कार्बन एल्डिहाइड, तो प्रोपेनॉल बना देगा। ब्यूटेनॉल लिया है तो ब्यूटेनॉल बना देगा। नहीं समझे? एसिड हैलाइड लिया, जैसे मान लो तुमने लिया एसिटाइल क्लोराइड, तो ये क्या बना लेगा, इथेनॉल, दो कार्बन था, दो कार्बन का अल्कोहल। तो NaBH4 सिर्फ इन तीनों को रिड्यूस करता है, जबकि LiLH4 जो है बेटा ये सारे पोलर पाई बॉन्ड को रिड्यूस कर सकता है, सारे पोलर पाई बॉन्ड को रिड्यूस कर सकता है। एस्टर को भी कर सकता है, एल्डिहाइड को भी कर सकता है, कीटोन को भी कर सकता है, कार्बोक्सिलिक एसिड को भी कर सकता है। क्या समझ में आ रही है बात बेटा? पोलर पाई बॉन्ड जिसमें ईएन डिफरेंस हो ना बेटा, पाई बॉन्ड है और ईएन डिफरेंस है तो उसको कर देगा। एल्कीन को ना बोलेगा नहीं, एल्कीन को नहीं करेंगे, क्यों? Alkene non polar pi bond होता है, कार्बन कार्बन की ईएन डिफरेंस क्या होती है, जीरो है वहां पे, पाई बॉन्ड है बट पोलर नहीं है, तो बोला हम उसको टच नहीं करेंगे। तो बोला कब टच कर सकते हो? बोला हाँ स्पेशल कंडीशन है। तो फिर वो पूछे आगे, बोला नीट में नहीं है। नहीं समझे? तो अपने को क्या करना है, अगर जब को जानना है तो मैं बता दूं, अगर एल्कीन जो है C double bond C long conjugation में है, फिनाइल और सीओ के साथ कॉन्जुगेशन में है, है ना, कॉन्जुगेशन में है, तो कॉन्जुगेशन के कारण क्या आता है, उसमें पोलैरिटी आ जाता है, तो उस केस में नॉन पोलर पाई बॉन्ड को भी रिड्यूस कर देता है, ठीक। बट ये अपने सिलेबस में वैसा है नहीं, फिर भी मैंने आपको बता दिया। L I L H four N A B H four की जो कहानी ऑर्गेनिक में आपको दिखेगी एनसीईआरटी में, एल्डिहाइड कीटोन एसिड हैलाइड को रिड्यूस करेगा, अल्कोहल में लेके जाएगा। ये ऑक्सीजन, ये पाई बॉन्ड वाले को रिड्यूस कर देगा, जिसके पास पोलर पाई बॉन्ड कर देगा, ऑक्सीजन वाले को अल्कोहल में, नाइट्रोजन वाले को अमाइन में। चलो बताओ कितने बच्चों को याद आ गया ये रिडक्शन का पार्ट, जल्दी बताओ। हाँ बेटा प्रिया सही बात, जल्दी बताओ क्या क्लियर हो गया सबको, ये रिडक्शन का पार्ट क्लियर हो गया? एल्डिहाइड कीटोन से अल्कोहल कैसे बनाते क्लियर है? हालांकि ये रिएक्शन एल्डिहाइड कीटोन की है तो एल्डिहाइड कीटोन चैप्टर मिलता है, यहाँ पे भी एनसीईआरटी दे रखी है। हम्म चलिए आगे बढ़ते हैं। सर पिछले क्वेश्चन में टर्शियरी अल्कोहल बन रहा है, मेरा डाउट पिछले क्वेश्चन में। अच्छा नहीं बेटा, देखो BH2 जो है बेटा यहां चला गया है ना, तो BH2 को ही रिप्लेस करता है OH, and this is one degree alcohol ना बेटा, तो आइसोब्यूटाइल अल्कोहल बोलते हैं, प्राइमरी अल्कोहल बनेगा है ना, प्राइमरी अल्कोहल, ठीक। BH2 को OH रिप्लेस करेगा, ध्यान रखिएगा इस बात का। चलिए नेक्स्ट है reduction of carboxylic acid and ester, ठीक, ध्यान से देखिएगा बेटा। कार्बोक्सिलिक एसिड की अगर बात करें, कार्बोक्सिलिक एसिड की अगर हम बात करते हैं, ध्यान से देखिएगा, दिस इज कार्बोक्सिलिक एसिड, और इस कार्बोक्सिलिक एसिड का हम रिडक्शन करें तो एल्डिहाइड बनेगा, और एल्डिहाइड का रिडक्शन करें तो अल्कोहल बनेगा। तो अगर हमें इसे अल्कोहल में लेके जाना है, ध्यान से देखेंगे, अगर हमें इसे अल्कोहल में लेके जाना है तो हम किसका यूज कर सकते हैं? अच्छा एक बात बताओ बेटा, पढ़ रहे हैं रिडक्शन तो रिड्यूसिंग एजेंट के बारे में नॉलेज होना चाहिए। जरा मुझे बताइए, क्या आपको L I L H four है रिड्यूसिंग एजेंट? हाँ भाई। N A B H four है, N A B H four है, हाँ। क्या एच टू पी डी का नाम सुना है? H two P D, H two अभी जो थोड़ा देर बताया, ये सब क्या है रिडक्शन करते हैं, ये सारे रिएजेंट, यही तीन मेन रिएजेंट है रिडक्शन के। इसके अलावा डाइबल एच आएगा, सोडियम इथेनॉल आएगा, मेटल प्लस एसिडिक मीडियम आएगा, और कुछ नहीं आने वाला रिडक्शन में, इससे ज्यादा है नहीं आपके पास। तो देखिए ध्यान से, ये तीन के बारे में कंट्रोल कर लो, पूरा रिडक्शन समाप्त हो जाएगा। तो देखो क्या ये पोलर पाई बॉन्ड है, मैंने क्या बताया था, अगर मैं आपसे पूछूं कि बेटा अगर मैं यहाँ L I L H four ले लूं, ठीक है, और जैसा कि पता है कि ये इसे ईथर में रखते हैं एंड फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस कर दूं, तो क्या बेटा ये बनेगा? तो आपको बोलना चाहिए कि देखो sir lithium aluminium hydride is a reducing agent, और उसका काम है पोलर पाई बॉन्ड को तोड़ना। किसको तोड़ना? पोलर पाई बॉन्ड को तोड़ना। तो क्या ये पोलर पाई बॉन्ड है? तो दिखेगा सर देखो यहाँ पर ई एन डिफरेंस है, पोलर पाई बॉन्ड है, तो सर तोड़ेगा। क्या ये ऑक्सीजन वाला है? हाँ, तो ऑक्सीजन वाले पोलर पाई बॉन्ड अल्कोहल में चले जाएंगे, नाइट्रोजन वाले अमाइन में चले जाएंगे। तो कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट इसको अल्कोहल में कन्वर्ट कर दिया, समाप्त, गेम ओवर। अच्छा, क्या और कोई है जो अल्कोहल कार्बोक्सिलिक एसिड को अल्कोहल में करेगा? हाँ, एक छुपा रुस्तम और है, वो कौन है? ध्यान से सुनो। जैसे ही मैंने ये लिखा तुम्हारे दिमाग में बताओ कौन सी रिएक्शन आई। इतना इतना का मतलब क्या हुआ? ये अगर लिखता हूं इसका मतलब क्या हुआ बताओ? कार्बोक्सिलिक एसिड के सामने अगर मैं बी टू एस सिक्स लिखता हूं तो क्या होगा? प्रिया बेटा H two P D B S F four नहीं लेते हैं बेटा, है ना, ध्यान रखिएगा। शगुन ऑक्सीमर्क्यूरेशन वाले में मार्कोनिकोव रूल फॉलो हो रहा है, सही बात है बेटा, एकदम सही बात है। चलिए बेटा बताइए मेरे को, क्या बी टू एस सिक्स का मतलब समझ में आया? तो आपको बोलना चाहिए sir this is borane, diborane, मतलब आप हाइड्रोबोरेशन करने वाले हो। क्या करने वाले हो? हाइड्रोबोरेशन। और हाइड्रोबोरेशन के साथ अगर मैंने एच टू ओ ले लिया तो आपको बोलना पड़ेगा सर ये रिडक्शन है, हाइड्रोबोरेशन रिडक्शन। लेकिन अगर वही एच टू पी टी के साथ अगर मैंने यही बी टू एस सिक्स के साथ अगर मैंने H two O two O H minus ले लिया, बेसिक मीडियम ले लेता, तो आपको याद रखने का टेक्निक है कि सर आप वहां पे ऑक्सीडेशन करोगे। ठीक है बेटा। तो देखो बी टू एस सिक्स में भी पता है B H two plus H minus होता है, यहां से भी हाइड्रोजन मिलता है और यहां से भी अपने को हाइड्रोजन मिलेगा, और ये फाइनली क्या करेगा, इस कार्बोक्सिलिक एसिड को तोड़ के अल्कोहल तक लेके चला जाए। क्या समझ में आई बात? ये कार्बोक्सिलिक एसिड चैप्टर में दिया हुआ है आपके। तो डाइबोरेन जो है कार्बोक्सिलिक एसिड को अल्कोहल में लेकर चला जाता है, लेकिन कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को लेकर नहीं जाता। ये एनसीईआरटी की लाइन है, याद रखिएगा, अभी लिख लीजिएगा। Diborane does not easily reduce nitro compounds, halo compounds, ध्यान रखिएगा बेटा। Diborane does not easily reduce nitro compounds and halo compounds. क्या बताइए ये रिडक्शन गेम हो गया क्या बेटा? कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन समझ में आया क्या सबको? कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे? बताओ मेरे को जल्दी से, कार्बोक्सिलिक एसिड का रिडक्शन क्लियर है? बता दो, बता दो, बता तो दो। हम्म, क्लियर। चलिए अब एक बात समझो, ध्यान से सुनना, ध्यान सुनना, है ना। कार्बोक्सिलिक एसिड को जब हम L I H four के साथ रिएक्शन करके रिडक्शन करते हैं और अल्कोहल बनाते हैं, तो ऐसा बताया जाता है कि ये काफी महंगा होता है, है ना, आसानी से नहीं हम कर सकते। तो इसलिए जो भी कार्बोक्सिलिक एसिड मिलते हैं उसको कुछ लोग बोलते हैं ऐसे कि एनसीईआरटी बोलती है कि देखो भाई वो कार्बोक्सिलिक एसिड जो भी है ना, जो भी कार्बोक्सिलिक एसिड है वो क्या है कि एच टू पी डी के साथ तो रिएक्शन आसानी से करता नहीं है, ये एच टू पी डी के साथ नहीं करता रिएक्शन, याद रखना, कार्बोक्सिलिक एसिड का एच टू पी डी के साथ अल्कोहल नहीं देता। तो लोगों ने बोला देखो ये जो कार्बोक्सिलिक एसिड है उसको सबसे पहले किसी अल्कोहल के साथ भिड़ा दो, ठीक है, ठीक है, भिड़ा दिया आपने।
तो एसिडिक मीडियम थोड़ा सा यूज कर लो। तो कार्बोक्सिलिक एसिड अल्कोहल मिला तो एस्ट्रिफिकेशन हो गया, और हमें पता है एस्ट्रिफिकेशन में ये वाला पार्ट यहाँ से चला जाता है, तो यहाँ पे क्या बन गया, R C double bond O, यहाँ पर ओ और यहाँ पे आर एस, मतलब अल्कोहल का क्या चला गया एच और यहाँ पे ओ एच। इस, इस एस्टर को भी आगे डील करेंगे, ठीक है। एस्टर बना लिया, अब एस्टर का रिडक्शन कर लो। तो अब बोला कि इसका रिडक्शन तुम कर सकते हो एच टू पी डी के साथ। तो बताओ एच टू क्या बोलता है, एच टू क्या बोला कि अपन तो पाई बॉन्ड को तोड़ेगा, अपन नहीं देखेगा कि पोलर है या नॉन पोलर, उसको मतलब ही नहीं है, चाहिए ही नहीं कोई, बोले पाई बॉन्ड है तोड़ दो, तोड़ देंगे, मतलब बेंजीन उसको भी तोड़ देंगे, एक्टिवेशन एनर्जी थोड़ी ज्यादा लगेगी, तोड़ तो देंगे ही, बेंजीन भगवान थोड़ी ना है। समझ में आई बात ये। तो ध्यान रखिएगा एच टू पी डी जो है पाई बॉन्ड क्या करेगा, तोड़ देगा, बट कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ एच टू पी डी का रिएक्शन नहीं होता है, उससे अल्कोहल अपन प्रिपेयर डायरेक्ट नहीं करते हैं। अब एच टू के साथ जब हम इसका रिएक्शन करेंगे तो प्रोडक्ट वैसा ही है जैसा हमने पहले पढ़ा है। क्या पढ़ा है पहले हमने, पहले यही तो पढ़ा है कि ऑक्सीजन वाले कंपाउंड अल्कोहल में। तो बेटा देखो इसके इधर दो कार्बन है, इधर एक कार्बन है, तो दोनों को तोड़ दो, तो यहां पर भी बन जाएगा क्या, सी एच टू ओ एच, इधर वाले कार्बन का अल्कोहल बना दो और इधर वाले कार्बन का भी अल्कोहल बना दो। क्या समझ में आई बात बेटा, ये जल्दी से बताइए, ये क्लियर हुआ क्या? बोलो बोलो बोलो। कैटालिटिक हाइड्रोजनेशन कहते हैं इसे। बताओ क्लियर हो गया सबको? Reduction of carboxylic acid clear, कोई दिक्कत नहीं? <clears throat> बढ़िया, चलिए बहुत अच्छी बात है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट आता है बेटा reaction of Grignard reagent with aldehyde and ketone. तो यहाँ पे तुम पढ़ रहे हो Alcohol Phenol ईथर, और ये ऐसा चैप्टर है भाई साहब, अगर कायदे से पढ़ा जाए तो पूरा एल्डिहाइड कीटोन का पूरा रिएक्शन ही इसमें लेके आ जाता है। ठीक, चलो समझते हैं थोड़ा। पहली बात कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट क्या है, कैसे बनता है। देखिए, जब एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन हम मैग्नीशियम के साथ करते हैं in presence of dry ether, तो आजकल ड्राई ईथर को ऐसे लिख देगा, आपको समझ में आ रहा है, डाई इथाइल ईथर है, ठीक, ईथर एक्ट एज ए सॉल्वेंट, तो यहां पे बनता है आर एम जी एक्स। ठीक, जैसा कि मैंने बताया दिस इज ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड, और अगर ये ऑर्गेनोमेटलिक कंपाउंड है बेटा तो हमें पता है कि यहां पर कंसीडर क्या करना है। कंसीडर कर लीजिएगा कि जिस कार्बन से मैग्नीशियम जुड़ा है उस पर नेगेटिव है, उस पर नेगेटिव है। जैसे अगर मान लो तुम्हारे पास क्लोरोबेंजीन है, क्या है बेटा, क्लोरोबेंजीन है, और मैग्नीशियम से रिएक्शन कर रहे हो तो ड्राई ईथर के प्रेजेंस में, तो यहां पर भी आपके सामने क्या बनेगा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ही बनेगा।
अब ऐसा नहीं सोचना सर रेजोनेंस है, ये तोड़ देगा बेटा, उसको बन जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या कंसीडर करेंगे, यहाँ पर कंसीडर करेंगे कि हमारे पास फिनाइल ही एक न्यूक्लियोफाइल है और इस पर नेगेटिव चार्ज, और शॉर्ट में लिखने का टेक्निक ये हो जाएगा। पहले बताओ ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कैसे बनता है, क्लियर है, और उसको कंसीडर क्या करना है ये भी क्लियर है अपने पास, ठीक। अब यहां पर जो न्यूक्लियोफाइल है, न्यूक्लियोफाइल से रिलेटेड रिएक्शन कौन कौन सी हैं आपके केमिस्ट्री में, तो आपको पता होगा कि सर एक तो N से AR आ जाता है न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, और दूसरा क्या आ जाता है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। क्या सही बात है बेटा? और अगर सर NSR लिखते हो तो खटाखट वहीं पर SN1, वहां पर SN2, यहां पर SNAE और यहां पर SNAR लिख दो, मानते हो बेटा? And this nucleophile is a strong nucleophile, तो बेसिकली NSR में SN2 डील करेगा एल्काइल हैलाइड के साथ। SNAE का मतलब क्या हुआ कि सर ये एसिड के डेरिवेटिव्स करेंगे, जैसे एसिड हैलाइड, एस्टर, एनहाइड्राइड। क्या समझ में आई बात ये? इस तरीके के लोग रिएक्शन करेंगे। SNAR में कौन आते हैं? अराइल हैलाइड आते हैं। क्या अराइल हैलाइड पता है? बेंजीन से डायरेक्टली हैलोजन जुड़ा हुआ है, ठीक। अब आते हैं NAR। NAR कौन देते हैं? तो आपके दिमाग में छपा है कि सर एल्डिहाइड एंड कीटोन, और मेरे दिमाग में छपा है कि सर जिसके पास पोलर पाई बॉन्ड होता है और लिविंग ग्रुप नहीं होता है, हम उसे ही NAR मानते हैं। क्या समझ में आया? क्या मैंने बोला जिसके पास पोलर पाई बॉन्ड हो और लिविंग ग्रुप ना हो, लिविंग ग्रुप ना हो, वो न्यूक्लियोफाइल के साथ NAR दे सकता है। यही है मेन कॉन्सेप्ट। सिर्फ एल्डिहाइड कीटोन याद रखने से फायदा नहीं होता। क्या समझ में आई बात? बताइए क्या क्लियर हुआ जो मैंने बोला अभी? तो अब देखिए किस तरीके से रिएक्शन होगी, आप खुद से देखिएगा क्या होता है। अगर मान लीजिए मैंने यहां पर एल्डिहाइड लिया, देखिए एल्डिहाइड है, इधर हाइड्रोजन इधर कार्बन, जैसा कि हमें पता है पोलैरिटी है, तो यहां पर ईएन डिफरेंस के कारण यहां पर पार्शियल पॉजिटिव पार्शियल नेगेटिव होगा। Carbon is electrophilic part, oxygen is nucleophilic part. ना इधर वाला लिविंग ग्रुप है ना इधर वाला लिविंग ग्रुप है। बताइए अगर मैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ले लूं, आर एम जी एक्स ले लूं और आर पे नेगेटिव चार्ज लगा दूं और इसको डैश दे देता हूं डिफरेंशिएट करने के लिए, तो बताइए ये क्या बोलेगा? ये क्या बोलेगा कि मैं तो न्यूक्लियोफाइल हूं, न्यूक्लियोफाइल का मतलब मेरे पास तो ये है, बगल में कौन है? पोलर पाई बॉन्ड है, बहुत अच्छी बात है, तो मैं तो यहां जुड़ भी सकता हूं, और इधर कोई लिविंग ग्रुप नहीं है तो बोलेगा तो मैं तो सिर्फ जुड़ूंगा, किसी को हटाने वाला नहीं हूं। अगर वहां लिविंग ग्रुप होता, एसिड हैलाइड होता, तो लिविंग ग्रुप को हटा देता, न्यूक्लियोफाइल जाता और उसको हटाता, बोला निकलो तुम, हम आ चुके हैं यहाँ पे। क्या समझ में आई बात? तो यहां पर इस रिएक्शन को क्या बोल रहे हैं? NAR। NAR में क्या होता है? न्यूक्लियोफाइल जाके यहाँ पे क्या करेगा? अटैक, और पाई बॉन्ड यहां से ओपन हो जाएगा। बस इतना ही करना है, NAR में यही करते हैं, nucleophile attack, pi bond open. तो बताइए आर सी, यहाँ पे क्या लिख दिया एच, यहाँ पे कौन जुड़ा था आर माइनस, यहाँ पे क्या आ गया था ओ पर माइनस, इस पे कौन था बेटा एम जी एक्स, यहाँ जोड़ दो। जब भी इसे रिएक्शन करते हैं तो फॉलोड बाय मैंने बताया था हाइड्रोलिसिस कर देते हैं, हाइड्रोलिसिस कर दो तो H2O में एसिडिक हाइड्रोजन है, O पर माइनस है, माइनस ने H को खाया, तो फाइनली यहां देखिए कहां गया OH, अल्कोहल बन गया। क्या समझ में आई बात? तो देखो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में क्या होता है, अगर हम लेते हैं तो कार्बन की संख्या बढ़ जाती है। जो भी हम ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में कार्बन लिए हैं उसकी संख्या जाके रिएक्टेंट में जाकर ऐड हो जाती है। पहली बात, इस कार्बन की डिग्री बताओ मेरे को सब लोग, ये दिख रहा है सब, ये एल्डिहाइड में इस कार्बन की डिग्री बताओ क्या है अभी, बताओ एल्डिहाइड में कार्बन की डिग्री बता दो मेरे को, बस फटाफट क्लियर हो जाएगा तुम्हें। बताओ बताओ इस कार्बन की डिग्री क्या दिख रही है तुम्हें, क्या वन डिग्री दिख रही है? चलिए ठीक है, तो अगर ये वन डिग्री दिख रही है, हाँ अगर ये वन डिग्री दिख रही है तो ये कार्बन जाके जुड़ेगा तो सिंपल सी बात है एक और कार्बन जुड़ा तो ये टू डिग्री नहीं हो गई। मतलब एल्डिहाइड्स जो होते हैं वो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से एनएआर करके टू डिग्री अल्कोहल बना रहे हैं। तो सोचो कीटोन क्या करेगा। कीटोन की अगर मैं बात करूं कीटोन की, तो कीटोन में ऑलरेडी दोनों साइड कार्बन होते हैं, तो अगर कोई ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आता है जैसे PHMGX आ गया, तो ये जाके यहां अटैक करेगा तो पाई बॉन्ड यहां पे ऐसे ओपन हो जाएगा। मतलब ये ऑलरेडी टू डिग्री था, एक कार्बन आया तो थ्री डिग्री हो जाएगा। मतलब समझे कि ketone three degree alcohol prepare करता है ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ, एल्डिहाइड वन डिग्री अल्कोहल के टू डिग्री अल्कोहल बनाता है। लेकिन एल्डिहाइड में एक ऐसा एल्डिहाइड है, ध्यान से देखना बेटा, ध्यान से इस एल्डिहाइड को देखो, मुझे बताओ अगर ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ रिएक्शन करे तो कौन सी डिग्री अल्कोहल बनाएगा? देखो ये अभी वन डिग्री है और अगर ये आके लगेगा तो भी वन डिग्री होगा। अगर मैं यहां आर एम जी एक्स लिख दूं और मैं बोलूं कि इसका रिएक्शन करा दो, अगर ये रिएक्शन करेगा तो पाई बॉन्ड खुल जाएगा और आपको भी पता है कि अभी भी सिर्फ और सिर्फ वन डिग्री अल्कोहल ही बनाएगा। मतलब एक लाइन दिमाग में छाप लें कि sir formaldehyde will give one degree alcohol with Grignard reagent, whereas rest of aldehyde will give 2 degree alcohol. But in case of ketone, Grignard reagent will give 3 degree alcohol. क्या बताइए ये बातें क्लियर हुई?
बताइए एनएआर वाली बातें क्लियर हुई या नहीं? जो मैंने अभी बताया आपके दिमाग में छपा या नहीं छपा? छप गया। चलिए, तो एल्डिहाइड से हम लोग अभी देख चुके हैं कि किस तरीके से हम अल्कोहल का फॉर्मेशन कर लेते हैं। अल्कोहल एल्कीन से बना सकते हैं, एल्डिहाइड कीटोन के रिडक्शन से बना सकते हैं, एस्टर के रिडक्शन से बना सकते हैं, ठीक है, एल्डिहाइड कीटोन को ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से रिएक्शन करा के बना सकते हैं। क्लियर है? तो हमने ये सारे मेथड्स देख लिए हैं। अब उस पर बेस्ड जो आपके इंटेक्स क्वेश्चंस हैं उसको मैंने यहाँ पे रखा है। ऑप्शन नहीं दिया है, मुझे पता है पीवाईक्यू बहुत सारी जगह आप देख लेते हैं, आप खुद भी इतनी बार बना लेते हैं कि आपको याद हो जाता है, इसलिए मैंने ट्राई किया है कि पीवाईक्यू ना रखूं, रखूं तो कुछ ऐसे क्वेश्चंस रखूं जिससे आपको मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें उससे रिलेट करके समझा सकूं। चलिए तो देखिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है। The product expected from the following reaction, ठीक है। अब यहाँ पर बात हो रही है कि भाई क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा, तो समझिए इस क्वेश्चन को। रिएक्शन ऑफ प्रोपेनोन, तो पहले मैं पता है क्या करूंगा, मेरा तरीका पता ही है आपको, प्रोपेनोन, अच्छा पहले बना दो प्रोपेनोन। ये लिखना नहीं सीखोगे तो ऑर्गेनिक के क्वेश्चंस नहीं बनेंगे। With methyl magnesium bromide, with methyl magnesium bromide followed by hydrolysis. What is the meaning of followed by hydrolysis? कि जब रिएक्शन हो जाए तब वहां पर H2O जोड़ देना। तो मुझे बताओ मैं कैसे सोचता हूं, दिस इज ग्रिग्नार्ड रिएजेंट और हमारे पास एक न्यूक्लियोफाइल है, बगल में पोलर पाई बॉन्ड है, लिविंग ग्रुप नहीं है, एंड बिकॉज ऑफ दैट मैं क्या सोचता हूं NaR, और ये जाके यहाँ पर अटैक करेगा, पाई बॉन्ड ओपन हो जाएगा। तो मैं लिख सकता हूँ CH3, यहाँ पर ओ पर माइनस, यहाँ पर MgBr आ जाएगा, यहाँ पर CH3 और नया वाला CH3 यहाँ जुड़ गया है। जुड़ने के बाद कायरल सेंटर बन नहीं रहा तो रेसमिक मिक्सचर का चांस भी यहाँ पे नहीं होगा। फॉलोड बाय हाइड्रोलिसिस बोला है, तो हाइड्रोलिसिस का मतलब ये होता है H2O जोड़ दो, O पर बैठा हुआ नेगेटिव चार्ज तैयार है एसिडिक हाइड्रोजन को खाने के लिए, इसके H को खा जाएगा, तो फाइनली कुछ इस तरीके से बन जाएगा। चलो बताओ क्लियर है? जल्दी से बताओ क्लियर है? बोलो बोलो क्लियर है क्या? कोई दिक्कत नहीं है? चलिए तो मैं चाहता हूं इस क्वेश्चन को आप जल्दी से बनाएं, जल्दी से ट्राई कीजिए, आपके पास सिर्फ पंद्रह सेकंड है, जल्दी से <clears throat> ट्राई करो।
ट्राई करो जल्दी से, जो टाइम लगेगा अल्कोहल में लगेगा, Phenol ईथर बहुत ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है। क्या आपको लगता है कि ये ट्राई कर सकता है कैटालिटिक रिडक्शन ऑफ ब्यूटेनॉल? मैं कैसे लिखूंगा ब्यूटेनल, अच्छा ये एल क्या बताता है, एल्डिहाइड, और अगर ये एल्डिहाइड बताता है तो मैं कुछ इस तरीके से लिखूंगा। देखो इस तरीके से ब्यूटेनल लिख दिया मैंने, चार कार्बन और एल्डिहाइड बना दिया। कैटालिटिक रिडक्शन, और कैटालिटिक रिडक्शन मुझे पता है कैटालिस्ट के प्रेजेंस में हम इस तरीके से रिडक्शन करते हैं, और ये बोलता है कि यहाँ पे तो एक ही चीज आता है, पाई बॉन्ड तोड़ के ऑक्सीजन जोड़ देना। तो पाई बॉन्ड तोड़ के अगर ऑक्सीजन जोड़ोगे तो शायद आपको ये दिखेगा, चार कार्बन वही है, बस लास्ट में यहाँ पे अल्कोहल आ जाएगा। क्या बताइए, क्या कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ बेटा रिडक्शन का? बताइए जल्दी से, बताइए बताइए, क्लियर हुए? आगे बढ़े। चलिए, तो अपन यहाँ पे प्रिपरेशन वाला पार्ट कवर कर चुके हैं। अब कुछ और क्वेश्चन है, इंटेक्स्ट क्वेश्चन, फटाफट देखिए जल्दी से, मैं कैसे सोचता हूँ ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर मुझे पता है कि आप बना लेंगे, लेकिन थोड़ा देखिएगा कि मैं किस तरीके से क्वेश्चन को टैकल कर रहा हूँ, ठीक है। एग्जाम में मान लो क्वेश्चन आ गया, देखो सारे मिक्स करके क्वेश्चन दिए हुए हैं ना। मैं क्या सोचता हूँ कि सबसे पहले यहाँ पे क्या दिख रहा है मेरे को, ये एल्कीन, तो मेरे दिमाग में आता है एल्कीन से सबसे पहले कौन कौन सी रिएक्शन सोचनी है, EAR सोचनी है, देन FRAR सोचनी है, देन FRSR सोचनी है। पहले तो मैं ये देखूंगा, ठीक। अब EAR में मुझे पता है कि इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल जुड़ता है, पहले इलेक्ट्रोफाइल जुड़ता है, कार्बोटाइन बनता है, देन न्यूक्लियोफाइल आता है। तो मैं देखूंगा क्या इलेक्ट्रोफाइल है, हाँ है, इलेक्ट्रोफिलिक पार्ट दिख रहा है, न्यूक्लियोफिलिक पार्ट दिख ही रहा है, तो इलेक्ट्रोफाइल को लेके जाओ, जोड़ जोड़ दो और कार्बोटाइन बना दो। तो मुझे पता है कि इलेक्ट्रोफाइल वन पे जाएगा तभी कार्बोटाइन टू पे बनेगा, और टू वाला कार्बोटाइन ज्यादा स्टेबल है बिकॉज ऑफ हाइपर कंजुगेशन। तो मैं क्या करूंगा, CH3 लिखा, CH लिखा और यहाँ पे CH3 लिख के यहाँ पे पॉजिटिव लगा दिया। देन H2O बोलता है कि मैं आऊंगा और न्यूक्लियोफाइल अटैक करूंगा, रीअरेंजमेंट करना है तो कर लो। ये कार्बोटाइन बोलता है भाई रीअरेंजमेंट करने से फायदा नहीं, नुकसान है, तो मैं रीअरेंजमेंट नहीं करूंगा, और ये जाके यहाँ पर अटैक करेगा, तो फाइनली यहाँ पर कुछ इस तरीके से अल्कोहल बन जाएगा, ठीक। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन आता है। दूसरा क्वेश्चन देखो, इसमें कीटोन है, इसमें एस्टर है। फंक्शनल ग्रुप पहचानना सीखो, नहीं सीखोगे मजा नहीं आएगा। <coughs> कीटोन है, एस्टर है। अब मुझे बताओ NaBH4 है, NaBH4 का मतलब सोडियम बोरोन हाइड्राइड होता है, ठीक है, होता है। Sodium boron hydride reducing agent है, हाँ है। किसको किसको रिड्यूस करता है? एल्डिहाइड, कीटोन, एसिड हैलाइड। फिर से बोल बैठे बैठे घर पे, एल्डिहाइड, कीटोन, एसिड हैलाइड, तीन को रिड्यूस करेगा ये तीन, और एक इमाइन को भी रिड्यूस करता है। एनसीईआरटी में आपके तीन दे रखा है, तीन को रिड्यूस करेगा और तीनों को कहां लेके जाएगा? अल्कोहल में। बाकी सबको छूता भी नहीं है, बोलता है क्योंकि मेरा बोरोन हाइड्रोजन का बॉन्ड बहुत स्ट्रांग है, तो जो इलेक्ट्रोफिलिसिटी ज्यादा नहीं मिलती है सीओ में, इसीलिए एस्टर को हम तोड़ नहीं सकते। तो क्या इसको तोड़ेगा? हाँ, लेकिन इसको नहीं तोड़ेगा, ये वैसे ही रहेगा बट ये टूट जाएगा। तो कैसे करेंगे? इसके साथ रिएक्शन करें तो यहां तो अल्कोहल बन जाएगा, क्योंकि अल्कोहल में लेके चला जाएगा। और एस्टर बोला कि हम तो नहीं टूटने वाले, NaBH पर भले डायलॉग मार ले, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, लेकिन उससे कोई फायदा होने वाला नहीं है। उसको अगर तोड़ना है तो L I L H four को लेके आना पड़ेगा। वो आएगा, बोलेगा मैं आ रहा हूँ, रुको थोड़ा सब्र रखो, तभी जाकर एस्टर टूटेगा, ऐसे टूटने वाला नहीं है। क्या समझ में आ गई बात बेटा ये? चलिए अब आते हैं थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन में NaBH पर अगेन रिडक्शन है। जरा देखिए इसमें कोई है, हाँ यहाँ पे है। ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? एल्डिहाइड। इसको तोड़ देगा, एल्डिहाइड को तोड़ के कहाँ लेके चला जाएगा? अल्कोहल में। तो अगर अल्कोहल में लेके जाएगा तो यहाँ पे ये बन जाएगा। ठीक है बेटा, बताइए जल्दी से, क्लियर हुआ क्या ये? बताइए क्या ये इंटेक्स्ट क्वेश्चन आप सबसे बन चुका है? बताइए जल्दी से, क्या आपको ये चीज क्लियर हुआ? बहुत बढ़िया। चलिए तो आप सब लोग मुझे बताएंगे इस क्वेश्चन को, अगर इसको बना लिया तो बेटा मजा आ गया, इसको बनाया तो मजा आ गया। बना लो बना लो जल्दी से, जल्दी से बना लो बेटा, जल्दी से बनाइए, जल्दी से ट्राई करो बेटा। देखो बेकार के कमेंट कमेंट्स मत करो, है ना, उस सब कमेंट करके कोई फायदा नहीं है बेटा। जो लोकेश है आप ये सब चीजें मत करो, है ना। पूरा बेटा आप भी दूसरे पे ध्यान नहीं दो, आराम से अपना पढ़ो और निकलो। हम लोग यहाँ पे पढ़ने आए हैं, सिलेक्शन लेना है, निकलना है, ठीक है। ये सब काम आपका नहीं है, आप पढ़ते रहिए आराम से, हम लोग सब एक हैं। <coughs> चलिए ट्राई कर लिया क्या सबने? चलिए तो यहां पर हम देखेंगे, see how are the so how are the following alcohols prepared by the reaction of suitable Grignard reagent on methanol. बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है बेटा, कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए इससे अच्छा नहीं होगा। और यही एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। इसमें क्या करेंगे नीट में पता है, सेम क्वेश्चन रख के चार ऑप्शन बना देंगे और बताओ। तो देखो इसमें अपने को किस पे फोकस करना है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, हमें मीथेनॉल की रिएक्शन करानी है। देखो ध्यान से, मीथेनॉल रिएक्शन करानी है, ध्यान से देखो मैं कैसे लिख रहा हूं। मीथेनॉल लिख दिया, उसके बाद मुझे बनाना क्या था, ये जो दिया है इन्होंने, ये नहीं है ना बीच में CH2OH, ये है ना। अब यहां पे हमें दिख रहा है यहाँ पे CH2OH है। अब मुझे बताओ यहाँ पे कौन सा ग्रिग्नार्ड रिएजेंट रखें, RMgX। तो यहाँ पे आर क्या रखें कि ये प्रोडक्ट बन जाए। सोचो बेटा, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, सोचो आराम से। मुझे पता है कि अगर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है इस पर अटैक करेगा, पाई बॉन्ड खुलेगा, मतलब कि ये CH2OH पार्ट तो इसका आ चुका है, ये वाला पार्ट ग्रिग्नार्ड पे रखना है। तो इस आर के जगह मैं यही रख दूंगा और यहां पे Mg और X जोड़ दूंगा। बताओ क्या क्लियर हुआ बेटा ये?
Aldehyde ketone and acid halide Shagun Gupta. Cyclohexane बहुत बढ़िया बेटा, राज बहुत बढ़िया जवाब दिया है। चलो बताओ क्लियर हुआ क्या तुमको ये वाला क्वेश्चन समझ में आया? बताओ, ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था बेटा। <clears throat> चलिए बहुत अच्छी बात है। चलिए अब यहाँ पर आते हैं प्रिपरेशन ऑफ Phenol. अल्कोहल का प्रिपरेशन कंप्लीट, then Phenol के प्रिपरेशन पे आएंगे एंड आफ्टर दैट हम Alcohol Phenol की रिएक्शन पे आएंगे। सब लोग देखना, बहुत ही Phenol के जो अभी प्रिपरेशन है इससे आपके मतलब बेंजीन से रिलेटेड जितने भी रिएक्शंस हैं वो सारे के सारे क्लियर होंगे, है ना। देखो मैं कैसे सोच रहा हूँ, ध्यान से देखना, ये ठीक है, ये चीजें लिखी रखी हैं, अभी छोड़ो इसको, सोचना ध्यान से। मुझे क्या बनाना है, Phenol, जिसे हम कार्बोलिक एसिड कहते हैं। ये सब बातें कहेंगे सुनेंगे तभी तो याद होगी, Phenol तो बचपन से कहते आ रहे हैं, है ना। ये Phenol है और मुझे ये प्रिपेयर करना है। तो सिंपल सी बात है, मुझे जब अगर इससे प्रिपेयर करना है तो मुझे कहीं ना कहीं ये तो चाहिए, है, ये तो चाहिए। और तरीका क्या है मेरे पास, Phenol अभी हमने रिडक्शन ये सब पढ़ा ही है, है ना। हमें ये पता है कि अगर मुझे ये लगाना है और मुझे सब्सटीट्यूशन से मान लो लगाना है, मुझे मान लो एनएसआर से लगाना है, तो मुझे कोई यहां पर ऐसा चाहिए लिविंग ग्रुप जो आसानी से चला जाए और न्यूक्लियोफाइल आकर रिप्लेस कर दे, है। दूसरा क्या, कुछ ऐसा मैं लेके आऊं कि इलेक्ट्रोफाइल लेके आ जाऊं, मतलब किसी तरीके से मुझे बेंजीन पर OH लगाना है, और अगर OH मुझे लगाना है तो सिंपल सी बात है कि बेंजीन तो उसमें अपने को दिखना ही चाहिए। इसमें सिर्फ आपके सामने एक ही ऐसा रिएक्शन आएगा, एक ही ऐसा रिएक्शन आएगा प्रिपरेशन ऑफ Phenol में जो आपको याद करना है, और नीट वालों ने लगातार दो साल क्वेश्चन उस पर पूछा है, है ना, दोनों अलग अलग तरीके से। सबसे पहला देखिए हेलोरिन्स। हेलोरिन्स का मतलब क्या होता है, बेंजीन से अगर हमने कोई हेलोजन जोड़ दिया। दूसरा है benzene sulphonic acid, this is benzene sulphonic acid. ये कैसे बनता है बेंजीन सल्फोनिक एसिड बताइए? बेंजीन के सल्फोनेशन से। ईएसआर पढ़ा है, ईएसआर इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। तो बेंजीन का सल्फोनेशन करोगे तो बेंजीन सल्फोनिक एसिड बन जाएगा, और इससे हम आगे चल के अभी Phenol बनाना सीखने वाले हैं, ठीक। उसी तरीके से हेलोरिन से भी हम Phenol बनाएंगे। अच्छा बताइए, अगर आपसे कोई बोले कि हेलोरिन्स कैसे बनाएंगे, Phenol तो चलो ठीक है तुम हेल इससे बना लोगे, हेलोरिन्स किससे बनाओगे, तो आप उसको क्या बताओगे, अबे बेंजीन का ये सर करवा दो ना, बेंजीन का हेलोजिनेशन करा दो, हेलोजन आ जाएगा। फिर बोला अच्छा तो सल्फोनेशन कराएंगे तो तुम सल्फोनेशन करा दो, SO3 लगाने के सल्फोनेशन कर दो, हाँ NO2 लगाना तो नाइट्रेशन कर देंगे, अरे सही है, नहीं समझा, जो लगाना है उसका करा दो, halogenation, sulphonation, nitration and Friedel Craft alkylation, acylation, यही चार तो है ही सर का पार्ट है। चलिए नेक्स्ट क्या है, डाइजोनियम सॉल्ट। तो देखिए ये है diazonium salt, this is diazonium salt N2Cl, इससे भी हम Alcohol Phenol बनाने वाले हैं आगे चल के। अच्छा तो भाई किसी ने पूछा ये कैसे बनाएंगे, किसी को याद है बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट कैसे बनता है, पूरी कहानी याद है?
पूरा बेटा एनएसआर करा रखा है एल्काइल हैलाइड में। हाँ भाई बताइए बताइए बताइए, डाइजोनियम सॉल्ट कैसे बनता है याद है? एनिलिन से बनता है। एनिलिन को लिया NaNO2HCl के साथ और लो टेम्परेचर पर रिएक्शन करते हैं तो लो टेम्परेचर पर बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट का एग्जिस्टेंस होता है। ठीक, टेम्परेचर ज़्यादा कर दोगे एग्जिस्ट नहीं करेगा, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट अनस्टेबल हो जाएगा उस समय। <clears throat> लो टेम्परेचर पर भी ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा स्टेबल होता है, बट उसका एग्जिस्टेंस होता है। एनिलिन से बनता है, इंपॉर्टेंट ये है। एनिलिन किससे बनता है? एनिलिन किससे बनेगा? नाइट्रोबेंजीन के रिडक्शन से। नाइट्रोबेंजीन है, H2PD लगा दो तो NO2 group reduce होके एनिलिन में चला जाएगा। ठीक, अब अगर आपसे कोई पूछे कि नाइट्रोबेंजीन कैसे बने तो उसको बताओ कि बेंजीन का नाइट्रेशन कर दो, ESR method लगेगा, तो उसमें concentrated HNO3 concentrated H2SO4 लेके आराम से नाइट्रोबेंजीन बन जाएगा। फिर किसी ने पूछा बेंजीन कैसे बनेगा, आप क्या बताओगे? बताओ। एसिटाइलिन को रेड हॉट आयरन ट्यूब से पास कर दो, एसिटाइलिन को रेड हॉट आयरन ट्यूब से पास कर दो तो बेंजीन बन जाएगा, तीन मोल पार्टिसिपेट करेगा। चलो याद हुआ कुछ? फटाफट बैठे बैठे घर में बोलो। एसिटाइलिन के साथ reaction, acetylene red hot iron tube के साथ बेंजीन, बेंजीन का नाइट्रेशन किया तो नाइट्रोबेंजीन, नाइट्रोबेंजीन का रिडक्शन किया तो एनिलिन, एनिलिन को NaNO2HCl से रिएक्शन किया तो एट जीरो टू फाइव डिग्री सेल्सियस तो डाइजोनियम सॉल्ट, और डाइजोनियम सॉल्ट आएगा Phenol कैसे बनेगा वो अपन देख लेंगे। ठीक, अब आता है क्यूमीन। देखिए क्यूमीन इसे कहते हैं, इसे कहते हैं क्यूमीन, और इससे भी हम Phenol बनाना अभी सीखने वाले हैं। ठीक, इससे भी Phenol बनाना सीखने वाले हैं। तो बेटा बेंजीन पे अल्काइल लगा है तो क्या हम इसे एल्काइल बेंजीन नहीं कह सकते? हाँ, कह सकते हैं। तो बेंजीन पे एल्काइल कैसे लगाएंगे? तो बेंजीन पे एल्काइल लगाने का टेक्निक पता है, फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन कर लेंगे। क्या कर लेंगे? Friedel Craft alkylation. Friedel Craft alkylation से हम एल्काइल बेंजीन बना सकते हैं। तो चलो एक एक करके इनको देखते हैं और इनके सारे कॉन्सेप्ट्स को समझते हैं। सबसे पहला रिएक्शन देखिए, सबसे पहला रिएक्शन देखिए, सबसे पहला देखेंगे फ्रॉम हेलोरिन्स। हेलोरिन से हमने बनाया है। तो देखो बेटा हेलोरिन्स दिखता है ना मेरे पास, अगर मेरे पास हेलोएरिन्स दिखता है तो मेरे दिमाग में क्या क्या ख्याल आता है कि अगर मैं किसी न्यूक्लियोफाइल के साथ हेलोएरिन्स की रिएक्शन करा दूं तो ये एस एन ए आर दे सकता है, बट इसके लिए हाई टेम्परेचर और प्रेशर की जरूरत होती है तब जाकर SNAR होता है, जिसमें इंटरमीडिएट कार्बेनायन बनता है। हेलोअल्केन हेलोएरीन्स के वन शॉट में पढ़ाया भी था, ठीक। तो यहाँ पर देखिए आराम से NaOH जो है यहाँ पर नेगेटिव, यहाँ पॉजिटिव, हाई टेम्परेचर है, इसने इसको अटैक किया और इसको बाहर किया तो बेटा Phenol तो बनता है, लेकिन फिर से वो रिएक्शन करके बीच में बेटा सोडियम फिनोक्साइड आयन भी बना लेता है, क्योंकि NaOH और रहता है तो वो Phenol से एसिड बेस रिएक्शन करके सोडियम फिनोक्साइड बन जाता है। इसीलिए हम इसको फर्दर क्या करते हैं, एसिडिफिकेशन करके Phenol बनाते हैं। समझ में आई बात? तो हेलोएरीन से SNAR सोच सकते हैं और इलेक्ट्रोफाइल अगर दिख जाए तो हम ESR भी सोच सकते हैं, है ना बेटा। ESR में नाइट्रेशन, सल्फोनेशन, ये सब रिएक्शन भी सोच सकते हैं। सोडियम दिखे तो फिटिक रिएक्शन सोच सकते हैं, मैग्नीशियम दिखे तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट बना सकते हैं, ठीक है बेटा। तो यहाँ पर दिस इज हेलोएरीन्स। यहाँ पर देखो क्या हुआ, क्लोरोबेंजीन के साथ रिएक्शन करके सोडियम फिनोक्साइड एंड देन यहाँ पर Phenol का फॉर्मेशन हुआ है। क्लियर है बेटा ये? अब मुझे कोई बताए Phenol के साथ अगर हम जिंक की रिएक्शन कर दे, किसी को याद है क्या? देखना चाहता हूं। Phenol के साथ अगर हम जिंक ले लें, Phenol के साथ अगर हम जिंक ले लें तो प्रोडक्ट क्या बनेगा भाई? Phenol के साथ अगर हम जिंक ले लें तो प्रोडक्ट क्या बनेगा बताइए? Phenol के साथ अगर हम जिंक ले लें तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, याद है क्या? अगर हम Phenol के साथ जिंक लेते हैं बेटा तो बेंजीन बनता है, क्योंकि जिंक क्या करता है, Phenol के जो ऑक्सीजन होती है उसे रिएक्शन करके ZnO में कन्वर्ट कर देता है, डीऑक्सीजनेशन बोलते हैं, और वहां पे बेंजीन बन जाता है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चों ने सही जवाब दिया है। चलिए ठीक है, तो यहाँ पर हमने हेलोएरीन से देख लिया बेटा, SNAR मेथड से हमने यूज किया और SNAR मेथड से हमने यहाँ पे फाइनली Phenol बना लिया। दूसरा है बेटा बेंजीन सल्फोनिक एसिड। देखो बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बेंजीन सल्फोनिक एसिड। हमें सबको पता है कि बेंजीन सल्फोनिक एसिड में जो बेटा SO3H है, इसे ध्यान से समझिएगा जो मैं बोल रहा हूं, इसे हम किसी इलेक्ट्रोफाइल से भी रिप्लेस कर सकते हैं और किसी न्यूक्लियोफाइल से भी रिप्लेस कर सकते हैं। ये बहुत ही आसानी से यहां से जा सकता है, ठीक है। तो अगर हमने यहां पर H प्लस के साथ हीट कर दिया है ना, H प्लस के साथ थोड़ा हीट कर दिया, तो सिंपल सी बात है यहाँ डीसल्फोनेशन हो जाता है और फाइनली यहाँ पे बेंजीन बन जाता है। क्या बन जाता है? बेंजीन। डीसल्फोनेशन बोलते हैं बेटा, H प्लस H2 के साथ हीट करते हैं तो। और दूसरा, अगर हम यहाँ पर NaOH ले लें, NaOH ले लें, तो फाइनली रिएक्शन में एसिड बेस रिएक्शन होने के बाद फाइनली SO3 चला जाता है और यहाँ पर बेटा सोडियम फिनोक्साइड आयन बन जाता है ना। पहले बनेगा NaOH ही, Phenol बनेगा, बट फाइनली क्या बन जाएगा, Phenol फिर से NaOH के साथ रिएक्शन करेगा और यहाँ पर सोडियम फिनोक्साइड आयन बन जाएगा, जिसे हम सोडियम फिनेट भी कहते हैं। ये बात समझ में आई, बात ये क्लियर है। तो यहाँ पर देखो वही हुआ है, OH माइनस है, ये प्लस है, आयोनिक बॉन्ड है, ये आसानी से यहाँ से जाएगा, OH आकर लगेगा और OH आके लगेगा तो हमने बाद में H प्लस इसलिए दिया ताकि कहीं गलती से Phenol जो बना हो वो फिर से एसिड बेस रिएक्शन ना कर ले और सोडियम फिनोक्साइड ना बना ले। तो अगर बना भी लेगा तो हम लास्ट में H प्लस मिला के जो भी सोडियम फिनोक्साइड बना था उसे फाइनली हम Phenol में कन्वर्ट कर लेते हैं। ठीक है बेटा, क्लियर हो गया, समझ में आई बात ये, बताइए। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। हाँ, क्यूमीन के साथ रिएक्शन, ये इंपॉर्टेंट था नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से, बहुत बार पूछा जा चुका है, है ना। जरा ध्यान से देखिएगा इसके बारे में। और ये रिएक्शन आपको मैं लिख रहा हूं यहाँ पे बाकायदा, है ना, जो चीज़ें याद करनी है तो वो याद ही करनी है, एमटीआर करना है, मतलब मुझे तो रटो, एमटीआर लिखने का मतलब आप दिमाग नहीं लगाएंगे उसमें, आपको सिर्फ और सिर्फ उसको याद करने पर फोकस करना है कि वो आपको याद हो जाए। ठीक, जैसे देखिए क्यूमीन है, क्यूमीन के साथ O2 की रिएक्शन होती है तो बेंजाइलिक कार्बन का जो हाइड्रोजन है उसके बीच में बॉन्ड टूटता है, O2 भी इस तरीके से टूटता है और दोनों जाके कार्बन हाइड्रोजन के बीच में बॉन्ड बना लेते हैं, जिसे हम क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड कहते हैं। क्या कहते हैं? क्यूमीन हाइड्रोपरोक्साइड कहते हैं। और उसके बाद जब हम एसिडिक मीडियम में हाइड्रेशन करते हैं तो एक टाइप का रीअरेंजमेंट होता है और फाइनली यहाँ पर ये कीटोन और यहाँ पर बेटा Phenol बनता है, Phenol के साथ यहाँ पर एसीटोन बनता है। ये आपको याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। क्यूमीन कैसे बनता है? फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन से बना लेंगे बेंजीन पर करके, और उसके बाद O2 करेंगे तो क्यूमीन यहाँ पे दिख रहा है आपको हाइड्रोपरोक्साइड बनेगा। और उसके बाद अगर हम एसिडिक मीडियम और H2O use करते हैं तो जो वो कार्बन थे वो एसीटोन में कन्वर्ट हो जाते हैं, साथ ही साथ आपके सामने Phenol बनता हुआ दिखता है। और ये आपको याद ही रखना है।
ठीक, next one is very important, that is benzene diazonium salt, है ना बेटा। देखिए तो बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट देखिएगा ध्यान से, this is benzene diazonium salt. हमें पता है ये जो है लो टेम्परेचर पर बनता है। अगर मान लीजिए हमने थोड़ा हीट कर दिया तो क्या एच एन टू अपना इलेक्ट्रॉन लेके जा रहा होगा कि नहीं, सोचो जरा ध्यान से, क्योंकि हमें पता है N two is a best leaving group, बहुत अच्छा लिविंग ग्रुप है। हम थोड़ा हीट करेंगे तो एन टू जा सकता है, तो क्यों ना अगर यहाँ पर हमें Phenol बनाना है तो थोड़ा एच टू ओ मिला के बढ़िया से हीट कर दें, तो ये एच टू यहाँ से जाएगा और ऑक्सीजन का लोन पेयर यहाँ पर आएगा, और अगर ये जब एच टू अटैक करेगा तो फाइनली वहां पर OH लग जाएगा, और अगर OH लगेगा तो वहां पर Phenol बन जाएगा। This is preparation of phenol from benzene diazonium salt. अब बात आती है कि ये कैसे बनेगा, तो चलो थोड़ा सा रिवीजन करा देता हूं कि अगर अपने पास एनिलीन है तो यहाँ पर हम NaNO2 के साथ NaNO2 के साथ HCl एट यहाँ पे लिखना पड़ेगा बेटा जीरो टू फाइव डिग्री सेल्सियस, तब जाके यहाँ पर डाइजोनियम सॉल्ट बनेगा और फिर यहाँ पर रिएक्शन आगे बढ़ेगी। फिर किसी ने पूछा कि ये कैसे बनेगा, तो आपको बताना पड़ेगा कि अगर हमारे पास नाइट्रोबेंजीन रहता, क्या रहता, नाइट्रोबेंजीन रहता, तो हम इसे H two P D use करके रिडक्शन कर सकते थे, या यहाँ पर Zn के साथ HCl ले सकते थे, या हम लोग यहाँ पर Fe के साथ HCl ले सकते थे। मतलब मेटल के साथ एसिडिक मीडियम लेंगे तो रिडक्शन होगा, मेटल के साथ एसिडिक मीडियम लेंगे तो रिडक्शन होगा। फिर किसी ने बोला नाइट्रोबेंजीन कैसे बनाओगे भाई, तो तुम उसको बताओ कि अगर हमारे पास बेंजीन रहता तो हम नाइट्रेटिंग मिक्सचर यूज कर सकते थे। क्या यूज कर सकते थे, नाइट्रेटिंग मिक्सचर, जो ESR से नाइट्रोबेंजीन बन जाता। फिर अगर किसी ने पूछा बेंजीन कैसे बनता, तो आप बता देते हैं कि अगर हमारे पास एसिटाइलिन होता तो हम रेड हॉट आयरन ट्यूब ले सकते थे। क्या ले सकते थे, रेड हॉट आयरन ट्यूब ले लेते हैं तो बेंजीन बन जाता है, इसके तीन मोल पार्टिसिपेट कर लेते हैं, जो कि ये एमटीआर वाला पार्ट था। फिर कोई बोलता ये कैसे बनाते, तो तुम बताते कि यार अगर हमारे पास क्लोरोफॉर्म होता, क्या होता, क्लोरोफॉर्म जो हेलोफॉर्म रिएक्शन से बनाते हैं, तो उसको भी एजी से पास करने पर इसके सिक्स एजी और दो मोल पार्टिसिपेट करते हैं और उसके बाद एसिटाइलिन बन जाता है। तो क्या ये सारा का सारा सीक्वेंस याद आया क्या, बताओ भाई, क्या ये सीक्वेंस याद आया क्या, बोलो बोलो बोलो, क्लियर है बेटा, सब लोग जल्दी से बता दो।
सबको क्लियर है? चलिए, तो यहाँ पर हमने बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट से बनाया, लेकिन बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे कवर कर ली। ठीक, अब आते हैं इसके फिजिकल प्रॉपर्टीज पे। फिजिकल प्रॉपर्टीज में मैक्सिमम बॉइलिंग पॉइंट और सॉल्युबिलिटी की बातें यहाँ पे करने वाले हैं, थोड़ा ध्यान से सुनेंगे। बॉइलिंग पॉइंट की अगर हम बात करें तो जैसा कि मैंने आपको हेलो एल्केन हेलोएल्केन्स पे भी बताया था कि बॉइलिंग पॉइंट में सबसे पहले हम मॉलिक्यूलर वेट चेक करते हैं। ठीक, देखो ये सारी चीज़ें एक्सपेरिमेंटल है, हम बस रिलेट कर सकते हैं। आप कहीं से आप कुछ डाटा ढूंढ के लाए और कुछ चीज़ें जाके दिखा रहे हो, सर ये आप गलत बता रहे हो, तो बेटा एग्जैक्टली डाटा पे डिपेंड करता है। जैसे कुछ भी डाटा मान लो लेकर आए हो तो जो उसका बॉइलिंग पॉइंट है तो वही रहेगा, बट मैक्सिमम चीज़ को हम जो रिलेट कर सकते हैं वो कैसे कर सकते हैं वो हम यहाँ देख रहे हैं। जैसे हमें पता है बॉइलिंग पॉइंट चेक करने के लिए सबसे पहले मॉलिक्यूलर वेट देखते हैं। ठीक, मॉलिक्यूलर वेट देखते हैं। अब यहाँ पर अगर कंपैरिजन अल्कोहल का करें, अल्कोहल का करें दूसरे अल्कोहल से जिसका मॉलिक्यूलर वेट सेम है, समझिएगा, तो अगर मैं सरफेस एरिया, याद आ रहा है बेटा, सरफेस एरिया, सरफेस एरिया अगर मैं कम कर दूं, जिससे ब्रांचिंग बढ़ जाए, सरफेस एरिया कम कर दूं, तो हमें पता है सरफेस एरिया करने से van der Waals force of attraction कम हो जाएगा, जो कार्बन चेन है, जिसके कारण अट्रैक्शन कम होने से बॉइलिंग पॉइंट भी कम हो जाएगा। ठीक, तो वही सब बातें पहले लिखी हुई है। देखिए, the boiling point of alcohol and phenol increases with increase in number of carbon atom. Simple सी बात है, नंबर ऑफ कार्बन एटम बढ़ेगा, मॉलिक्यूलर वेट भी बढ़ेगा, और वहां पर वैन डर वाल फोर्सेस को एक्सप्लेन भी किया गया है। In alcohols boiling point decreases with increase in branching. देखिए अगर ब्रांचिंग इंक्रीज कर रहा है, जैसे सेम मॉलिक्यूलर वेट है, तो ब्रांचिंग इंक्रीज करने से, जैसा कि मैंने बताया, सरफेस एरिया कम होता है, जिससे van der Waals force of attraction भी क्या होता है, कम, जो कि वही बातें लिखी हुई हैं और ये सारी की सारी बातें एनसीईआरटी की ही हैं। ठीक, अब आते हैं boiling points of alcohol and phenols are higher in comparison to other classes of compound, namely hydrocarbons and ether and haloalkanes. देखिए ध्यान से, हाइड्रोकार्बन, ईथर, हेलोअल्केन, हेलोएल्केन्स, मतलब उसके कंपैरिजन की बात हो रही है, मतलब मॉलिक्यूलर वेट लगभग अगर सेम है तो इनका Alcohol Phenol का ज्यादा होता है। और ये हमें पता है ऐसा क्यों होता है, क्योंकि हमें पता है कि ये दोनों, अगर एक अल्कोहल दूसरे अल्कोहल की बात करें तो दोनों एक दूसरे से हाइड्रोजन बॉन्ड से जुड़े होते हैं। क्या समझ में आई बात? चलिए, तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि अगर ये इथेनॉल है, ये मिथॉक्सी मीथेन है और यहाँ पे प्रोपेनॉन है, इनका लगभग मॉलिक्यूलर वेट लगभग सेम रखा गया है और उसमें फिर कंपैरिजन करके दिखाया गया है। तो देखिए अल्कोहल वाले का बॉइलिंग पॉइंट अगर देखा जाए तो 351 केल्विन है, जबकि यहाँ पर देखा जाए तो 248 केल्विन है और यहाँ पर देखा जाए तो 231 केल्विन है। क्या समझ में आई बात ये? तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि अल्कोहल वाले में एक्सप्लेनेशन देने के लिए कि एक अल्कोहल का दूसरे अल्कोहल से जो बॉन्डिंग होगा आपस में वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग से है, डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन ईथर में होता है और एल्केन में लंदन फोर्स ऑफ फोर्सेस होते हैं। लेकिन इस बात को हमेशा समझिएगा, इन दोनों का कंपैरिजन हम आसानी से नहीं कर सकते हैं, ये कंप्लीटली डेटा बेस्ड हैं। क्या समझ में आया? क्योंकि नंबर ऑफ कार्बन चेन अगर बढ़ जाएगा तो पता नहीं उसकी पोलैरिटी उतनी इफेक्टिव होगी या नहीं होगी, हम वहां पर कह नहीं सकते। इसीलिए ईथर एल्केन में कंपैरिजन करना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन इन जनरल हम कह सकते हैं कि इसमें डायपोल डायपोल मिलता है छोटे ईथर में, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता है। क्या समझ में आई बात बेटा? बट अल्कोहल का इन दोनों से तो ज्यादा होगा, ये हमने देख लिया है। अब बात करते हैं सॉल्युबिलिटी पे, ठीक है। सॉल्युबिलिटी की बात करते हैं। सॉल्युबिलिटी जैसा कि हम बात करते हैं, हमें पता है लाइक डिजॉल्व लाइक होता है। अब अगर अल्कोहल की बात करें तो हमें पता है अल्कोहल में जो OH है वो हाइड्रोजन बॉन्ड कर सकता है वाटर से, और अगर उसे वाटर से हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर सकता है तो उसमें सॉल्युबिलिटी की बात हो सकती है। But at the same time हमें यह भी समझना चाहिए कि अल्कोहल में जो कार्बन का चेन है अगर हम उससे बड़ा करते जाएं, जैसे कि जिसे हम हाइड्रोफोबिक पार्ट कहते हैं, तो सिंपल सी बात है हाइड्रोफोबिक पार्ट बढ़ने से वहां पर सॉल्युबिलिटी उसकी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। वही लिखा हुआ है, solubility of alcohol and phenols in water is due to their ability to form hydrogen bond with water molecules as shown. The solubility decreases, uh, solubility decreases with increase in size of alkyl और aryl, क्योंकि ये हाइड्रोफोबिक पार्ट होते हैं। तो lower molecular mass of alcohol are miscible with all proportion. देखो ध्यान से क्या लिखा हुआ है, जो लोअर अल्कोहल्स होते हैं वो वाटर में ऑल प्रोपोर्शन में सॉल्युबल हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें लोअर वाले में हाइड्रोफोबिक पार्ट क्या होगा, छोटा होगा। क्लियर है? अब दूसरी बात समझिएगा, अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या लोअर जो ईथर होते हैं, छोटे जो ईथर होते हैं, क्या वाटर में सॉल्युबल हो सकते हैं? सोच के बताइएगा, क्या जो लोअर ईथर होते हैं क्या वाटर में सॉल्युबल होंगे कि नहीं होंगे? लोअर ईथर जो हैं वाटर में सॉल्युबल होंगे या नहीं होंगे, बताइए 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 बताइए। हाँ भाई, छोटे जो ईथर होंगे वो वाटर के साथ सॉल्युबल होंगे कि नहीं होंगे? होंगे बेटा। क्यों? क्योंकि ईथर ईथर के साथ हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं कर सकता, बट जो ईथर है, ध्यान से देखिएगा, जो ईथर है वो H2O के साथ तो आसानी से कर सकता है ना बेटा। अगर ये आर आर है और हमने यहाँ पर H2O रख दिया है ना, तो ये इसके साथ तो हाइड्रोजन बॉन्ड कर ही सकता है। देखो यहाँ पे ध्यान से, है ना, तो ईथर भी वाटर में सॉल्युबल होता है, लेकिन जैसे जैसे हाइड्रोफोबिक पार्ट बढ़ेगा बेटा, वैसे वैसे सिंपल सी बात है उसकी भी उसकी सॉल्युबिलिटी जो है वाटर से कम होते जाएगी। तो ये रहा आपका फिजिकल प्रॉपर्टीज का पार्ट। अब हम लोग स्टार्ट करने वाले रिएक्शन का पार्ट, बट उससे पहले एक क्वेश्चन है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा कि बॉइलिंग पॉइंट में आपको इंक्रीज मतलब इसको अरेंज करना है, थोड़ा ध्यान से देखिए। पेंटेन वन ओल है, पांच कार्बन का अल्कोहल है, है ना। यहाँ पर देखिए चार कार्बन का अल्कोहल है, यहाँ पर भी चार कार्बन का अल्कोहल है, दो कार्बन का अल्कोहल है, तीन कार्बन का अल्कोहल है, एक कार्बन का अल्कोहल है। तो इसका मतलब ए तो ज्यादा हो गया, बी सी बीच में आ जाएगा, डी बाद में आ जाएगा, सॉरी कैसे लिखेंगे, ए पहले, then B and C, then E, then D, then F. क्या समझ में आई बात ये? पहले तो मैंने मॉलिक्यूलर वेट के बेसिस सजा लिया, मेन दिक्कत कहाँ आ रही है, बी और सी में। देखो ब्रांचिंग किसमें आ रहा है, एक है ब्यूटेन वन ओल जिसमें लास्ट में ओ एच है, एक, एक में क्या है ओ एच टू पे आ गया, बीच में आ गया, तो ब्यूटेन वन ओल आएगा, टू ओल से क्या हो जाएगा ज्यादा, क्योंकि वन पे आते ही सरफेस एरिया क्या हो रहा है, बढ़ रहा है ना बेटा वहां पे। क्या समझ में आई बात सॉल्युबिलिटी की, क्लियर है? चलिए अब यहाँ पर आपके सामने दो क्वेश्चन है, फटाफट दस सेकंड दे रहा हूँ, ट्राई करो जल्दी से, जल्दी से ट्राई करो। हम्म, ट्राई कर लिया गया। चलिए देखिए, और टर्शरी अल्कोहल ध्यान से देखेंगे, tertiary alcohol is obtained when C H three M G I. बेटा देखो कार्बन के साथ मैग्नीशियम और हेलोजन जब जुड़े हैं तो ये ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है। अल्कोहल की बात हो रही है बट इसमें टर्शरी अल्कोहल की बात हो रही है, तो एक कार्बन तो ये लेके जाएगा, इसका मतलब कि जो भी ऑर्गेनिक कंपाउंड दिया है उसमें टू डिग्री कार्बन होना चाहिए। जैसे कि ये एल्डिहाइड है, ये एल्डिहाइड की अगर बात करें तो ये वन डिग्री है, तो एक और कार्बन आके जुड़ेगा तो टू डिग्री अल्कोहल होगा। ये भी एल्डिहाइड है, ये भी वन डिग्री है, बट ये कीटोन है और ये भी एल्डिहाइड है, तो कीटोन की अगर हम बात करें तो ये टू डिग्री था, बट ग्रिग्नार्ड रिएजेंट आके लगेगा तो ये थ्री डिग्री हो जाएगा। क्या समझ में आई बात? उसके बाद इधर देखो least soluble alcohol in water, फटाफट आंसर लिखो सब लोग, जल्दी से लिखो, लीस्ट सॉल्युबल, जल्दी से बताओ, least soluble alcohol in water बता दो जल्दी से। हम्म, सही है, बहुत बढ़िया। हाँ, तो लीस्ट सॉल्युबल इन वाटर हमें पता है कि सब में OH है तो ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग करके सॉल्युबल होना चाहेगा, बट जो ये कार्बन चेन है, कार्बन चेन जो है वो हाइड्रोफोबिक नेचर का होता है। जितना ज़्यादा इंक्रीज करोगे कार्बन चेन को, उसकी जो सॉल्युबिलिटी है, solubility, solubility in H two O decreases. क्या समझ में आई बात बेटा? ये कोई दिक्कत नहीं यहाँ पे। तो यहाँ तक हम लोगों ने क्या पढ़ लिया बेटा, हम लोगों ने यहाँ तक पढ़ लिया, क्या क्या पढ़ बताइए। यहाँ पर हमने preparation of alcohol and phenol complete किया। Now the next topic is acidic strength of alcohol. है जियो से भी आ रहा है यहाँ पे, अल्कोहल एंड Phenol की एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करेंगे। थोड़ा सा एसिड के बारे में समझ लेंगे, थोड़ा ध्यान से देखेंगे। जैसा कि हमें पता है अगर एच ए कोई एसिड है, अगर HA कोई एसिड है तो हमें पता है कि ये H प्लस रिलीज करेगा, है ना। एक मिनट ध्यान से देखेंगे, बट बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, जो एनसीईआरटी में दिया गया है सिर्फ उतनी ही बातें करूंगा, ध्यान से देखिएगा। HA अगर एसिड है तो ये H प्लस छोड़ के A माइनस बनाएगा, जैसा कि हमें पता है ये इस तरीके से कुछ। तो जब H प्लस छोड़ने के बाद स्पीशीज बचता है उसे हम बोलते हैं कॉन्जुगेट बेस। क्या बोलते हैं? कॉन्जुगेट बेस, अगर वो एसिड है, ठीक है। और कॉन्जुगेट बेस में अगर देखा जाए तो एनायन है, और हमें पता है कि एसिडिक स्ट्रेंथ और बेसिक स्ट्रेंथ कंप्लीटली क्या होते हैं, एक्सपेरिमेंटल होते हैं, हमें पता है ये चीज। बट हम with the help of electronic effect that is resonance, hyper conjugation and inductive, हम इसको रिलेट करने की कोशिश करते हैं और फाइनल कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। तो अगर हम एसिडिक स्ट्रेंथ की बात करें तो acidic strength is directly proportional to stability of stability of conjugate base that is anion, that is anion. Anion जितना ज्यादा स्टेबल होगा, हमें पता है ये बात, ये एनायन जितना ज्यादा स्टेबल होगा बैकवर्ड रिएक्शन होने के चांसेस कम होंगे, फॉरवर्ड रिएक्शन ज्यादा होगा, फॉरवर्ड रिएक्शन जितना ज्यादा होगा कंसंट्रेशन ऑफ H प्लस बढ़ेगा, उतना ही अच्छा एसिड माना जाएगा, ठीक। एसिडिक स्ट्रेंथ को कभी कभी K से रिलेट करके क्वेश्चन पूछा जाता है, और हमें पता है कभी कभी पीके से पूछे तो K और पीके का रिलेशन इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है, ये बात भी हमें पता है, ठीक। अब हम यहाँ अल्कोहल की बात कर रहे हैं, ध्यान से देखिएगा। अगर हम अल्कोहल की बात कर रहे हैं तो देखो यहाँ पर अल्कोहल किस तरीके से, ये भी अल्कोहल है और यहाँ पर देखा जाए तो ये भी अल्कोहल है, और अगर यहाँ देखा जाए तो ये भी अल्कोहल है। ये सारे के सारे क्या है, अल्कोहल है। और अगर आपसे ये पूछता है कि भाई एसिडिक स्ट्रेंथ का कंपैरिजन करो, आप क्या बोलोगे कि सर देखो एसिडिक स्ट्रेंथ के लिए थ्योरेटिकल अप्रोच ये है कि हमें कॉन्जुगेट बेस बनाना चाहिए। हालांकि बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, बट सबसे पहले कॉन्जुगेट बेस बनाना चाहिए। और अगर हम कॉन्जुगेट बेस बनाए तो इसके H प्लस को हटाएंगे और नेगेटिव चार्ज बना लेंगे, है ना, शॉर्ट में ऐसे कर लेंगे। और करने के बाद फिर देखेंगे कि सर नेगेटिव चार्ज सब में क्या है, ऑक्सीजन के पास है, और अगर सब में ऑक्सीजन पर चार्ज है तो फिर उसके पड़ोसियों को देख के बताना पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए सर ये प्लस आई लगा रहा है, प्लस आई इस एनायन को लगाएगा तो डीस्टेबलाइज करेगा, और यहाँ पर भी प्लस आई लगाएगा, यहाँ पर भी प्लस आई, और यहाँ पर प्लस आई सबसे ज्यादा लग रहा होगा, इसलिए सर एसिडिक स्ट्रेंथ का जो ऑर्डर है कुछ इस तरीके से होगा। क्लियर है बेटा? लेकिन दूसरा क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा ध्यान से देखना है ना, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये। C H two double bond C H के साथ अगर मैं OH लिख दूं और यहाँ पे मैंने लिख दिया C H three C H two O H के साथ एक लिख दूं, अब मैं आपसे पूछूं कि भाई बताइए इन दोनों में अच्छा एसिड कौन है, स्ट्रॉन्गर एसिड कौन होगा, तो जरा मुझे बताइए पहले कौन होगा, विनाइल होगा या इथाइल होगा? Vinyl alcohol is more acidic और ethyl alcohol is more acidic. Vinyl alcohol is more acidic और ethyl alcohol is more acidic, क्या लगता है आपको?
क्या लगता है? सब लोग जवाब दे, राज ने तो बता दिया है। हाँ देखिए अपन क्या करेंगे, सबसे पहले कॉन्जुगेट बेस बनाएंगे। अगर हम कॉन्जुगेट बेस बनाए तो इसके H प्लस को हटा देंगे बेटा यहाँ से, है ना, तो इसमें नेगेटिव चार्ज आएगा, इसके भी हटाएंगे तो इस पर भी नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ देखें तो दोनों में ऑक्सीजन पर नेगेटिव है, बट यहाँ पर जो एनायन है वो डीलोकलाइज्ड है और डीलोकलाइज्ड होने के कारण इसकी स्टेबिलिटी इसके कंपैरिजन में ज़्यादा होगी। तो अगर इसका कॉन्जुगेट बेस की स्टेबिलिटी जो है, स्टेबिलिटी जो है वो ज़्यादा होगी तो सिंपल सी बात है एसिडिक स्ट्रेंथ भी इसका ज़्यादा होगा, जिसे हम कहते हैं विनाइल अल्कोहल और इसे क्या कहते हैं, इथाइल अल्कोहल। क्लियर बेटा? सेम कॉन्सेप्ट Phenol के साथ है बेटा। अगर हम अल्कोहल Phenol में कंपैरिजन करें, जरा ध्यान से देखिएगा, तो आप मुझे बताइए Phenol और अल्कोहल में एसिडिक स्ट्रेंथ किसका ज़्यादा होगा? Phenol अल्कोहल में एसिडिक स्ट्रेंथ किसका ज़्यादा होगा? आपको भी पता है कि सर कॉन्जुगेट बेस हटा के जब यहाँ पे बनाओ, इसको बनाओ, तो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर जो एनायन है वो लोकलाइज्ड नहीं है, डीलोकलाइज्ड है, एंड because of delocalisation उस एनायन की स्टेबिलिटी ज़्यादा है, तो phenol is more acidic than alcohol. ठीक, तो ओवरऑल एक मैं आइडिया लिख रहा हूं कि अगर Phenol में अगर Phenol में अगर Phenol में इलेक्ट्रॉन विथ ड्रॉइंग ग्रुप लगे, जैसे माइनस एम लग गया, माइनस आई लग गया, तो इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ क्या होती है, बढ़ जाती है। किसके कंपैरिजन में? Phenol के कंपैरिजन में। समझ में आया बात? और अगर कहीं Phenol पर अगर कहीं Phenol पर अगर कहीं Phenol पर हम लोग इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा देते हैं, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा देते हैं, जैसे मान लो प्लस एम लगा दिया, प्लस आई लगा दिया, प्लस एच लगा दिया, तो इससे क्या होगा, इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। तो ओवरऑल एसिडिक स्ट्रेंथ का जो ऑर्डर है वो ये हो जाता है। और हमें यह भी पता है कि कार्बोक्सिलिक एसिड की एसिडिक स्ट्रेंथ Phenol से ज्यादा होती है, और क्यों होती है सबको पता है, क्योंकि उसके कॉन्जुगेट बेस में क्वालिटी रेजोनेंस हो रहा होता है as compare to phenol. But picric acid phenol derivative में एक ही ऐसा है जहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड की एसिडिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है, और वो है पिक्रिक एसिड। क्लियर है बेटा? चलिए, तो इसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है जो मैं आपको बता दे रहा हूं, जरा ध्यान से देखिएगा अगर किसी को याद है। This is orthonitrophenol, this is metanitrophenol, this is metanitrophenol and this one is paranitrophenol, this one is paranitrophenol. जरा याद है किसी को कि सबसे ज्यादा एसिडिक कौन होगा? हमें पता है इसका माइनस एम लगेगा, इसका माइनस आई लगेगा, इसका माइनस एम लगेगा। अगर मैं इसको सी बोलूं, इसको बी बोलूं, इसको ए बोलूं, तो बेटा ए और सी की एसिडिक स्ट्रेंथ बी से ज्यादा होगी, बट आपको याद होगा कि सी की एसिडिक स्ट्रेंथ ए से ज्यादा होगी देन बी से। यहाँ पे थोड़ा दिक्कत है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि हमें पता है कि यहाँ पर हाइड्रोजन जो है वो इधर भी जुड़ा होगा, तो जब हम इसको पानी में फेंकेंगे ये H प्लस रिलीज कर रहा होगा, उस समय इस हाइड्रोजन को तोड़ने में एनर्जी ज्यादा लग रही होगी किसके कंपैरिजन में, इसके कंपैरिजन में। तो पैरानाइट्रोफिनोल की ऑर्थोनाइट्रोफिनोल से एसिडिक नेचर ज्यादा होती है। बट मैं यकीन एक बात रखिएगा हमेशा, मतलब बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ पीके वैल्यू में पॉइंट वन का डिफरेंस है बेटा, बहुत ज्यादा डिफरेंस इसमें नहीं होता है। और हमें भी पता है कि हाइड्रोजन बॉन्ड बहुत ही स्ट्रांग बॉन्ड नहीं है, इस बात को हमेशा दिमाग में रखिएगा। यहीं पर एक जगह आप एसिडिक स्ट्रेंथ में क्वेश्चन में फंसते हैं और कहीं पर आप नहीं फंसते हैं, ठीक है। तो यहां पर हमने देख लिया अल्कोहल Phenol का। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है रिएक्शन की। तो चलिए बताइए, क्या अब आप तैयार हैं रिएक्शन को लेकर? जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए, रिएक्शन को लेकर तैयार हैं? हाँ भाई, स्टार्ट करें। चलिए <clears throat> हाँ चलिए देखिए, अब समझिएगा, पूरा अल्कोहल का पार्ट यहाँ पे कवर कर रहा हूं, ध्यान से देखिएगा ना। अल्कोहल की रिएक्शन किस तरीके से होगी ये समझिए, ठीक। अल्कोहल हमारे पास दिख रहा है इस तरीके से, ये क्या क्या रिएक्शन दे सकता है। सबसे पहली बात, अगर आपको आज के बाद अल्कोहल दिखे तो आपको क्या सोचना चाहिए कि सर देखो इसके पास क्या है, हाइड्रोजन है, एसिडिक नेचर का हाइड्रोजन है, है ना, एसिडिक एच है यहां पर, ठीक। और एसिडिक एच जो होता है बेटा वो मेटल के साथ रिएक्शन दे सकता है, मेटल के साथ रिएक्शन दे सकता है, है ना। सोडियम के साथ रिएक्शन करके एल्कोक्साइड बना सकता है, ठीक। एल्यूमिनियम के साथ रिएक्शन करके भी वो एल्कोक्साइड बना सकता है। बस यहां पर अल्कोहल के फिर तीन मोल पार्टिसिपेट करेंगे। क्या समझ में आई बात? जैसे अगर मैं आपको बोलूं कि आर ओ एच अगर कहीं दिया हुआ है एल्काइल हैलाइड के साथ, this is weak nucleophile, this is weak nucleophile, और वीक न्यूक्लियोफाइल एस एन वन देता है एल्काइल हैलाइड के साथ। लेकिन एट द सेम टाइम अगर मैंने गलती से यहाँ पे कुछ इस तरीके से लिख दिया, आर ओ एच के साथ एन ए लिख दिया, तो सोडियम आ गया। तो बेटा यहाँ पर सोडियम मेटल है और इसके एसिडिक एच को रिमूव करके यहाँ पर कुछ ये बना लेगा बेटा, सोडियम एल्कोक्साइड बना लेगा, जो कि एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल होता है। देन ये एल्काइल हैलाइड के साथ या तो एस एन टू दे देगा या तो ई टू दे देगा, ठीक है। थोड़ा सा रिलेट कर रहा हूं हेलो एल्केन हेलोरेंस को कि अगर मेटल के साथ आ गया अल्कोहल तो समझ लीजिएगा बेटा एसिडिक एच यहां से चला जाएगा और सोडियम एल्कोक्साइड बनाएगा और हाइड्रोजन गैस यहां पर रिलीज होगा, ठीक। तो यहां पर अगर देखा जाए तो ये वाला बॉन्ड तोड़ने की बात कर रहा हूं, एनसीईआरटी भी ऐसी बात कर रहा है कि ऑक्सीजन हाइड्रोजन का बॉन्ड अगर टूटेगा तो क्या क्या तरीका हो सकता है। पहला विथ मेटल, मेटल के साथ रिएक्शन करके। दूसरा क्या हो सकता है, ध्यान से देखिएगा, when when alcohol act as, when alcohol act as nucleophile. क्या ये बात समझ में आएगी? ध्यान से देखिएगा, यहां पर तो मैं एग्जांपल दे रहा हूं। देखिए यहां पर क्या मैंने लिख रहा हूं कि अगर alcohol as a nucleophile participate करता है तो वहां पर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड टूटेगा। इसको समझने की थोड़ी कोशिश कीजिएगा बेटा, है ना। अगर मैंने बोला आपको कि H2O का अटैक कराना है, H2O का क्या कराना है, अटैक। अल्काइल हैलाइड पे तुमने H2O का अटैक करा दिया, तो आप बताओ क्या होगा? H2O जब अटैक करेगा तो ऑक्सीजन का लोन पर जाकर अटैक करेगा। ऑक्सीजन पर कौन सा चार्ज आएगा? पॉजिटिव। और अगर उस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा तो वहां से H प्लस निकलेगा, तो फाइनली OH जाके जुड़ेगा। मतलब किसी H2O के किसी कार्बन पर अटैक करने से OH जुड़ता है। ये बात क्लियर है? तो बताइए अगर मैं ROH मतलब अल्कोहल का अटैक कराऊं किसी कार्बन पर, समझिएगा अच्छे से, अल्कोहल का अटैक करा दूं, ROH का अटैक करा दूं, तो बताइए क्या वहां से फिर से H प्लस नहीं निकल जाएगा? तो वहां पे क्या जाके लगेगा? OR। तो अगर ये न्यूक्लियोफाइल जैसा पार्ट पार्टिसिपेट कर रहा है तो ऑक्सीजन का लोन पर अटैक करेगा, इस पर पॉजिटिव आएगा और ये H प्लस निकल जाएगा, तो फाइनली यही बॉन्ड टूटेगा। क्या ये बातें समझ में आई? मेटल के साथ और न्यूक्लियोफाइल के जैसे अगर काम कर, करेंगे, क्या क्लियर है बेटा ये जो मैंने बोला? अगर ये मेटल के साथ या या न्यूक्लियोफाइल के जैसा काम करेगा किसी रिएक्शन में, तो अल्कोहल का ऑक्सीजन हाइड्रोजन का बॉन्ड टूट जाएगा। ठीक, चलिए दूसरी बात क्या करते हैं, ध्यान से देखिए। दूसरी बात दूसरी बात यह है कि ये वाला बॉन्ड कैसे टूटेगा, आप समझिए। क्या OH एक लिविंग ग्रुप है कि नहीं है, बताइए। क्या OH एक लिविंग ग्रुप है कि नहीं है? तो आपको समझ में आएगा ये लिविंग ग्रुप है, बट सर इसका जो नेचर है वो सही नहीं है, this is poor leaving group. And leaving group तो है बट ये पुअर लिविंग ग्रुप है, मतलब ये किसी तरीके से जा तो सकता है। और अगर कोई लिविंग ग्रुप अपने बॉन्डेड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को लेके जा रहा है, इसका मतलब वहां पे दो टाइप के रिएक्शंस पॉसिबल है। दैट इज एक हो गया बेटा एनएसआर, एनएसआर का मतलब न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, एंड दूसरा होता है बेटा एलिमिनेशन रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन? एलिमिनेशन रिएक्शन। जैसे आपने एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन याद है, मैंने बताया था एनएसआर और एलिमिनेशन उसकी सबसे मेन रिएक्शन है। तो वहां पे मैंने क्या बताया था, SN1, SN2 और E2 के बारे में बताया था, है ना। यहां पर एनएसआर में बेटा SN1, SN2 हो तो सकता है, सही बात है, लेकिन एलिमिनेशन में जो आपको यहां पर पढ़ना है वो मेनली E1 के बारे में पढ़ना है। E1 यूनिमोलिकुलर एलिमिनेशन रिएक्शन के बारे में पढ़ना है। क्या समझ में आई बात? तो अल्कोहल में कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड कब टूटेगा? जब यहां से OH जाएगा, और OH तब जाएगा जब उसको गुड लिविंग ग्रुप में बनाया जाएगा। और OH गुड लिविंग ग्रुप में कैसे बनता है? जब या तो हम उसे एसिडिक मीडियम देते हैं या तो PCl5, PC, PCl3, SOCl2 इन सब की रिएक्शन करा देते हैं। क्या समझ में आई बात? चलिए अब आते हैं नेक्स्ट।
नेक्स्ट आते हैं ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन पे। अल्कोहल तीसरा रिएक्शन क्या देता है, जैसे कि हमें पता है कि ये ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन दे सकता है। जैसे अगर अल्कोहल वन डिग्री अल्कोहल है तो उसके ऑक्सीडेशन से एल्डिहाइड बनेगा, एल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा, ये बात हमें पता है। ठीक उसी तरीके से टू डिग्री अल्कोहल है तो कीटोन बनेगा, कीटोन के ऑक्सीडेशन से आ, हम लोग पॉपअप रूल्स अगर लगाते हैं हाई टेम्परेचर प्रेशर पे, तब जाके कार्बोक्सिलिक एसिड के मिक्सचर बनते हैं। दूसरा क्या आता है, रिडक्शन। क्या आता है, रिडक्शन। रिडक्शन याद करो, अगर रिडक्शन की बात करें तो अल्कोहल से हम क्या बना सकते हैं, एल्केन का फॉर्मेशन भी कर सकते हैं। किसका फॉर्मेशन कर सकते हैं, अल्कोहल का, अल्कोहल से एल्केन का फॉर्मेशन भी कर सकते हैं। रेड फास्फोरस से चाहिए देंगे, ऑक्सीजन हट जाएगा और वहां पे एल्केन आ जाएगा। तो बेटा सबसे पहले अल्कोहल जब भी दिखे अपने दिमाग में कैसे सोचना है, देखिए एनएसआर एलिमिनेशन, समझिएगा ध्यान से, S N one S N two ऐसे कर लिया क्योंकि O H is a leaving group. दूसरा ई वन एक हो सकता है। नेक्स्ट क्या हो सकता है, ऑक्सीडेशन, जो सबसे इसका इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। और उसके बाद जैसा कि मैंने बताया ये तो न्यूक्लियोफाइल के साथ काम करेगा तो मेटल के साथ। एक इंपॉर्टेंट है, बट यहां पर अल्कोहल चैप्टर में इसके बारे में नहीं बताया गया है कि halo alcohol can also show haloform reaction. Haloform reaction भी अल्कोहल दे सकते हैं, अल्कोहल जो है हैलोफॉर्म रिएक्शन भी दे सकते हैं, बट ये सारे अल्कोहल नहीं देते, ये वही अल्कोहल देते हैं जो अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से मिथाइल कीटो बन जाए। तो इस टाइप के अल्कोहल हैलोफॉर्म भी दे सकते हैं, बट ये पार्ट हम लोग यहां नहीं पढ़ेंगे, ये पार्ट हम लोग एल्डिहाइड कीटोन चैप्टर में पढ़ेंगे। क्या ये बात क्लियर है? चलिए बताइए फटाफट, क्या यहां तक क्लियर हो चुका है? तो रिएक्शन वाला पार्ट स्टार्ट करते हैं। चलिए बताइए अल्कोहल की रिएक्शन किस तरीके से सोचनी है आज के बाद, क्लियर हो गया सबको? चलिए ठीक, तो देखिए नेक्स्ट हम लोग आते हैं रिएक्शन पे। रिएक्शन की बात करते हैं, ध्यान से देखेंगे बेटा, ये सारे रिएक्शंस हम लोगों ने हेलोअल्केन में भी देख रखी थी, थोड़ा देखेंगे फटाफट। देखिए जिसमें कार्बन ऑक्सीजन का बॉन्ड टूटे तो हाइड्रोजन हैलाइड की बात हो रही है, ध्यान से देखिए। अगर हम अल्कोहल की रिएक्शन, अगर हम अल्कोहल की रिएक्शन हाइड्रोजन हैलाइड से करते हैं तो यहाँ पर हमें पता है कि जो प्रोडक्ट है वो एल्काइल हैलाइड मिलेगा और साथ ही साथ H two O बाहर चला जाएगा। जैसा कि हमें पता है कि हाइड्रोजन हैलाइड जो है वो H प्लस दे सकता है, तो जो अल्कोहल है यहाँ पे प्रोटोनेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा? प्रोटोनेट हो जाएगा। यहाँ पे पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव है, तो ये लोन पेयर इसके H प्लस के साथ रिएक्शन करेगा और प्रोटोनेट अल्कोहल यहाँ पे बन जाएगा। और हमें पता है कि प्रोटोनेट अल्कोहल बनने के बाद ये गुड लिविंग ग्रुप है, तो ये यहाँ से जा सकता है। और उसके बाद ये डिपेंड करता है आर कैसा है, उसके बेसिस पे हम लोग यहाँ पर S N one and S N two reaction पढ़ते हैं। और फाइनली हम लोग को जब यहाँ पर X माइनस अटैक होता है तो एल्काइल हैलाइड का फॉर्मेशन होता हुआ दिखता है। ये बात क्लियर है। अब इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बात है, एच एक्स का काम क्या है? H प्लस देना। तो बेटा बताओ H I HBr और अगर हम HCl ले लेते हैं तो सबसे आसानी से रिएक्शन कौन देगा, HI, क्योंकि हमें पता है HI में H और I का बॉन्ड जो है वो वीक है, वो आसानी से H प्लस दे सकता है, और अगर वो आसानी से H प्लस दे सकता है तो ये रिएक्शन आसानी से आगे बढ़ सकता है। पहली बात क्लियर है। दूसरी बात कि सर SN1 कब होगा, SN2 कब होगा। अगर बेटा यहां पर अनब्रांच्ड अल्काइल ग्रुप है, है ना, अनब्रांच्ड है या जो वैसा है जिससे स्टेबल कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन नहीं हो रहा है, तो उस केस में हम SN2 रिएक्शन करते हैं, और अगर स्टेबल कार्बोकैटायन बनता है तो हम वहां पर थ्री, SN1 रिएक्शन करते हैं। जैसे 2 डिग्री 3 डिग्री दिखेगा तो आप वहां पे SN1 रिएक्शन कर देंगे, अदरवाइज वहां पे क्या कर देंगे, SN2 रिएक्शन आप वहां पे कर सकते हैं। क्लियर हो गया बेटा। अब रिएक्टिविटी की बात आई तो कैसे डिसाइड करेंगे? अगर रिएक्टिविटी की बात आएगी तो बेटा हम लोग यहाँ पे SN1 रिएक्शन से कंपैरिजन कर लेंगे। तो जब भी रिएक्टिविटी की बात आती है बेटा, इंटरमीडिएट बनाते हैं, और SN1 में इंटरमीडिएट क्या बनता है, कार्बोकैटायन। और इसमें कार्बोकैटायन कैसे बनेगा, लिविंग ग्रुप हटाइए, कार्बोकैटायन बनाइए। जो फर्स्ट कार्बोकैटायन है उसके स्टेबिलिटी के बेसिस पे आप रिएक्टिविटी डिसाइड कीजिएगा। कभी भी कभी भी ये काम नहीं करना कि रीअरेंजमेंट कर रहे हैं उसके बाद हम उसके स्टेबिलिटी को चेक करके रिएक्टिविटी की बातें कर रहे हैं, ऐसा कभी भी नहीं करना है। ठीक, कुछ इंपॉर्टेंट बात इसमें क्या है वो देखिएगा कि यहां पर जो HCl है बेटा, अगर अल्कोहल की रिएक्शन करानी है तो सिर्फ और सिर्फ 3 डिग्री अल्कोहल के साथ ही रिएक्शन करता है। 3 डिग्री अल्कोहल के साथ ही HCl रिएक्शन करता है और किसी के साथ ये रिएक्शन नहीं करता है। अगर आपको 1 डिग्री अल्कोहल और 2 डिग्री अल्कोहल की रिएक्शन HCl के साथ करानी है तो बेटा उस केस में आपको HCl के साथ ZnCl2 लेना पड़ेगा, एनहाइड्रस ZnCl2 लेना पड़ेगा, जिसे हम लुकास रिएजेंट के नाम से जानते हैं, जो टर्बिडिटी प्रोवाइड करती है। अगर मान लीजिए 3 डिग्री अल्कोहल के साथ रिएक्शन करते हैं तो टर्बिडिटी विद इन सेकेंड मिल जाएगी आपको। 2 डिग्री अल्कोहल के साथ रिएक्शन करते हैं तो टर्बिडिटी 5 से 7 मिनट में होती है, और 1 डिग्री की अगर बात करते हैं तो वो आसानी से टर्बिडिटी नहीं मिलती जब तक से हम उसे हीट करते हैं। एंड इसके कारण हम इस रिएजेंट को, लुकास रिएजेंट को 1 degree alcohol versus 2 degree alcohol versus 3 degree alcohol में काम करते हैं, लेते हैं। मतलब अगर हमारे पास प्राइमरी अल्कोहल है, सेकेंडरी अल्कोहल है और टर्शरी अल्कोहल है और हमें पता नहीं है, तो हम लुकास रिएजेंट का यूज करके हम उसको पता कर सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 3 डिग्री वाले में टर्बिडिटी बहुत जल्दी मिल जाती है, इमीडिएट टर्बिडिटी मिलती है, जिसे हम आसानी से पता कर सकते हैं। क्या ये हाइड्रोजन हैलाइड का पार्ट क्लियर है बेटा? ठीक उसी तरीके से हम लोग कुछ और रिएक्शन देखते हैं, जैसे रिएक्शन विद थायोनिल क्लोराइड। अगर आपको ध्यान हो तो थायोनिल क्लोराइड में मैंने आपको बताया था कि थायोनिल क्लोराइड क्या होता है, SOCl2। अगर ऐसा लिखा हुआ दिख जाए, डार्जन रिएक्शन याद आ रहा होगा, तो हम यहाँ पर कुछ इस तरीके से लिखते हैं। याद आ रहा है क्या बेटा? जिसमें यहाँ पर क्या होगा बताओ, एक, एक ये वाला Cl कैसे जाएगा, जब एसिडिक H है, यहाँ पे एसिडिक H है निकाल दो, अगर इधर ऑक्सीजन है तो SO के साथ निकाल दो, निकाल दिया तुमने इसको, बचा एक ही चीज, यहाँ पे लगा दो RCl। तो यहाँ पर भी अगर देखें तो यहाँ पे SO2 बन रहा है जो कि गुड लिविंग ग्रुप है, और यहाँ पे भी HCl बन रहा है। और बताया जाता है it is a good method to prepare alkyl chloride. क्यों? क्योंकि इसके जो साइड प्रोडक्ट्स हैं वो ऊपर की ओर निकल जा रहे हैं, वहां पे सिस्टम, वहां पे जो है कंटेनर में सिर्फ और सिर्फ उस समय आपको अल्काइल क्लोराइड दिखेगा, वो गैसेस फॉर्म में बाहर चले जा रहे हैं। आई बात समझ में? उसके बाद अगर बात करें फॉस्फोरस पेंटाहेलाइड की बात करते हैं, तो अगर अल्कोहल है और हम यहाँ पर रिएक्शन PCl5 की करते हैं, PCl5 की, तो मैंने बताया था इसको भी लिखने का टेक्निक कुछ इस तरीके से रख दें, इस तरीके से। और बताइए यहाँ पर एसिडिक H है तो इसके Cl को हटा दीजिए, ऑक्सीजन है तो PCl3 के साथ निकाल दीजिए, एक ही चीज बचेगा और यहाँ पर RCl लगा दीजिए। क्या समझ में आई बात? और अगर फॉस्फोरस ट्राईहेलाइड है तो इसका प्रोडक्ट मैंने बोला था कि सिमिलर टू PCl5 आप बना देना, कोई दिक्कत यहाँ पर होने वाली, सॉरी कोई दिक्कत यहाँ पे होने वाली नहीं है। क्या बताइए, क्या ये अल्कोहल के रिएक्शन का NSR वाला पार्ट क्लियर हुआ? बताओ भाई, क्या यहाँ पर अल्कोहल के साथ ये वाला पार्ट क्लियर हुआ? बताइए। इन सब में अगर देखें, जो मैंने चार रिएक्शन अभी पढ़ाई, इन सब में एक ही बात हो रही है, किसी तरीके से OH यहां से जा रहा है, गुड लिविंग ग्रुप के फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है और फाइनली प्रोडक्ट में सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो रहा है। हाँ भाई बताइए, क्लियर है सबको? कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे? चलिए तो अब आते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट वाला पार्ट है डिहाइड्रेशन। ध्यान से देखिएगा, डिहाइड्रेशन। देखो बेटा, एनसीईआरटी में आपके एक बात बताई गई है डिहाइड्रेशन के लिए क्या करते हैं। ध्यान से देखिए, डिहाइड्रेशन का मतलब क्या हुआ? अल्कोहल है हमारे पास इधर, देखिए ध्यान से, ये H है और यहाँ पर OH है, और यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, डिहाइड्रेशन का मतलब क्या है, H2O बाहर कर रहे हैं। तो H2O बाहर करेंगे तो दो सिग्मा हटेगा, दो सिग्मा हटेगा तो डबल बॉन्ड बन जाएगा। तो ये प्रोसेस के लिए हम लोग जनरली जो रिएजेंट यूज करते हैं वो H2SO4 use कर सकते हैं, H3PO2 use कर सकते हैं, H3PO4 use कर सकते हैं, या Al2O3 use कर सकते हैं, है ना बेटा। तो ये सब रिएजेंट है जिनके प्रेजेंस में, जिनके प्रेजेंस में हम ये काम करते हैं। समझ में आई बात? डिहाइड्रेशन कर रहे हैं मतलब अल्कोहल से H2O को बाहर कर रहे हैं, अल्कोहल को H2O से, अल्कोहल से H2O बाहर कर रहे हैं और वहां पे एल्कीन का फॉर्मेशन हो रहा है। तो बेटा ये वाली जो रिएक्शन है Al2O3 के बारे में लिखा है, Al2O3 अगर हाई टेम्परेचर के साथ आ जाए, हाई टेम्परेचर के साथ आ जाए तो आप यहाँ पर E2 reaction से प्रोडक्ट बना देना। E2 याद आ रहा है बेटा, बीटा हाइड्रोजन और लिविंग ग्रुप लगाइए, बीटा हाइड्रोजन और लिविंग ग्रुप यहाँ पे अल्कोहल में OH को मान लेंगे, हटाइए और डबल बॉन्ड बना दीजिए, ठीक। लेकिन जो हमें पढ़ना है यहाँ पर डिहाइड्रेशन में, यहाँ पर अपने को फोकस करना है एसिडिक डिहाइड्रेशन। एसिडिक समझ में आ रही बात बेटा? ध्यान से देखिए, अगर मान लीजिए, ध्यान से देखना बेटा, अगर मान लीजिए कुछ इस तरीके से अल्कोहल दिया गया है, ध्यान से देखिएगा, ये अल्कोहल है, और मैंने आपको बोला कि बेटा आप यहाँ पे कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 use कर लो। ध्यान से देखना बेटा, क्या यूज कर लो, कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4, और अब प्रोडक्ट बनाओ। अब क्या बनाओ, प्रोडक्ट। अब सोचो, अब क्या सोचोगे, सोचो क्या सोचोगे, बताओ मेरे को। हाँ बेटा, यहाँ पे मैंने पहले बता रखा है कि ये सारे रिएक्शंस जो हैं वो Phenol के साथ नहीं हो जाएंगी, क्योंकि Phenol का लोन पेयर डीलोकलाइज्ड होता है, पार्शियल डबल बॉन्ड होता है। यहाँ पे Phenol रखोगे तो रिएक्शन नहीं होगी, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए कहाँ थे हम लोग, इधर थे। चलिए देखिए इधर, अब सोचो कैसे सोचेंगे। आपको क्या दिमाग में आएगा, सर देखो कंसंट्रेटेड H2SO4 है तो ये H प्लस के साथ इसका कॉन्जुगेट बेस HSO4 माइनस लेके आएगा, तो सर ये हो सकता है कि OH is not a good leaving group, is a poor leaving group, लेकिन OH जैसे ही H प्लस को देखेगा इसे कुछ कुछ तो होगा ही, क्योंकि ऑक्सीजन के पास क्या है, लोन पेयर, और ये आसानी से H प्लस के साथ रिएक्शन कर सकता है। तो अगर इसके साथ रिएक्शन करेगा तो यहां पर बनेगा प्रोटोनेटेड अल्कोहल। ध्यान रखिएगा क्या मैंने बोला, क्या बनेगा बेटा, protonated alcohol, and it can act as a electrophile. NCERT में लिखी हुई ये बातें कि protonated alcohol act as a electrophile. क्यों? क्योंकि ये जब इलेक्ट्रॉन यहां से लेके जा रहा होगा तो यहां पर इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर का फॉर्मेशन हो रहा होगा। अब देखो ध्यान से, तुम्हारे पास अल्काइल है, प्रोटोनेटेड अल्कोहल है, लिविंग ग्रुप बन चुका है, इसका मतलब दो रिएक्शन तो हो ही सकती है, एनएसआर भी हो सकता है, एलिमिनेशन भी हो सकता है। एलिमिनेशन के लिए टेम्परेचर हमें ज्यादा देनी पड़ेगी। हमें पता है elimination reaction is endothermic process. क्यों? क्योंकि इसमें दो सिग्मा तोड़ रहे हैं, एक पाई बॉन्ड बना रहे हैं। क्या समझ में आई बात? तो हाई टेम्परेचर पर एलिमिनेशन हो सकता है, वेयर एज लो टेम्परेचर पर सब्स्टिट्यूशन हो सकता है, और ये कैसे हो सकता है वो सारी बातों को हम यहाँ देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम एलिमिनेशन की बात कर रहे हैं। देखिए ध्यान से, अल्कोहल है, एसिडिक मीडियम दिया है और हीट दे दिया। तो जब भी अल्कोहल के साथ एसिडिक मीडियम और हीट दिया जाएगा, हमेशा दिमाग में रखिएगा कि वहां पर इवन रिएक्शन की बात हो रही है। जैसे डिहाइड्रेशन की बात हो रही है, डिहाइड्रेशन तो आपने समझ में आना चाहिए, इवन रिएक्शन की वहां पे बात हो रही है। चलिए देखिए इसके स्टेप्स एनसीईआरटी के ही है, देखिए किस तरीके से लिखी हुई है। पहला formation of protonated alcohol, this is alcohol, oxygen के पास लोन पेयर, एसिडिक मीडियम से H प्लस आया, एसिड बेस रिएक्शन हुआ, प्रोटोनेटेड अल्कोहल बन गया। अब हमें पता है protonated alcohol act as a electrophile. यहाँ पे देखिए स्लो स्टेप में क्या हो रहा है, ये गुड लिविंग ग्रुप बन के जा रहा है, फॉर्मेशन किसका हो रहा है, कार्बोकेटायन का। अब ये जो कार्बोकेटायन बन गया, मतलब अगर आपसे कल को मैंने बोला rate of dehydration of alcohol is directly proportional to stability of intermediate, और what is the intermediate in this reaction, कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन। तो OH को हटा देना है, कार्बोकैटायन बना लेना है, और जो कार्बोकैटायन जितना ज्यादा स्टेबल होगा, जो कार्बोकैटायन जितना ज्यादा स्टेबल होगा, उस अल्कोहल की डिहाइड्रेट होने की टेंडेंसी उतनी ही ज्यादा होगी। क्या समझ में आई बात? अब देखो कार्बोकैटायन बन गया, जरा याद करो कार्बोकैटायन कौन कौन सी फेनोमेना शो कर सकता है, बताओ मेरे को, याद है क्या आप लोग को? कार्बोकैटायन का फेनोमेना याद है? बताओ जल्दी से। अगर मान लो ये कार्बोकैटायन है तो ये कार्बोकैटायन कौन कौन सी फेनोमेना शो कर सकता है? पहला रीअरेंजमेंट, और रीअरेंजमेंट जब हो जाएगा तो दो टाइप का फेनोमेना ही कार्बोकैटायन शो करता है। पहला क्या बेटा? पहला ये कि किसी न्यूक्लियोफाइल से कॉम्बिनेशन कर लेगा कि न्यूक्लियोफाइल ने नेगेटिव चार्ज है, इसके पास पॉजिटिव है, आराम से इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, इस पर अटैक करेगा, और अगर अटैक करेगा तो हमें पता है कि ये कुछ इस तरीके से प्रोडक्ट बना लेगा। देखो ध्यान से, क्या सही बात है कि नहीं बेटा? सही बात है। और दूसरा क्या पॉसिबल है कि सर मान लीजिए वही जो नेगेटिव चार्ज है, अगर आपने हीट दे दिया तो ये क्या करेगा, इसके अल्फा हाइड्रोजन, अल्फा हाइड्रोजन दिख रहा है बेटा, इसके अल्फा हाइड्रोजन को ही उड़ा जाएगा, और अगर इसे उड़ाएगा तो इसका दोनों बॉन्ड जो है वो डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा, तो कुछ इस तरीके से बन जाएगा। क्या ये बातें समझ में आई कि अगर किसी रिएक्शन में कार्बोकैटायन बनता है एज अ इंटरमीडिएट तो वहां पे सब्स्टिट्यूशन की भी संभावना है और एलिमिनेशन की भी संभावना है। एलिमिनेशन फेवर करेगा हाई टेम्परेचर पे, और लो टेम्परेचर पे क्या फेवर करेगा बताइए? सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो वही चीज यहाँ पे बताई है कि जब कार्बोकैटायन बन गया तो जो बेस होगा वो बेस क्या करेगा, इसके प्रोटॉन को रिमूव कर देगा। जैसे मान लीजिए जो बेस था, क्योंकि हमने जब एसिड मिलाया था तो उसके साथ कॉन्जुगेट बेस भी होगा, वही कॉन्जुगेट बेस इसके H को क्या करेगा, रिमूव करेगा, तो ये डबल बॉन्ड में कन्वर्ट होकर फाइनली एल्कीन बना लेगा। लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब उसको जितना टेम्परेचर चाहिए उतना टेम्परेचर इसको मिल रहा हो। चलिए बताइए क्या ये क्लियर हो गया बेटा? जल्दी से बताइए, जो मैंने अभी बताया वो क्लियर है सबको? बोलो बोलो, क्लियर है? चलिए डिहाइड्रेशन की बात क्लियर हो गई सबको? आज मैसेज करोगे तुम लोग? चलिए नेक्स्ट अगर देखते हैं, हाँ तो वही बताया गया है कि रिले, रिलेटिव ईज ऑफ डिहाइड्रेशन, आसानी से बताइए डिहाइड्रेशन कौन देगा? थ्री डिग्री क्यों दे रहा बताओ? क्योंकि इससे बनने वाला कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल है, then two degree then one degree. तो यहाँ पे देखो इथेनॉल के साथ कंसंट्रेटेड H two S O four है, डिफरेंट टेम्परेचर है, तो हमें पता है कि ज्यादा टेम्परेचर लेंगे तभी यहाँ पर क्या बनेगा, एल्कीन बनेगा। क्या बनेगा? एल्कीन। देखा गया इसके लो टेम्परेचर में एलिमिनेशन हो जा रही है। क्या हो जा रही है बेटा? एलिमिनेशन। अब एलिमिनेशन कैसे हुआ होगा समझना अच्छे से। मान लो प्रोटोनेटेड अल्कोहल बन गया, क्या बन गया बेटा? Protonated alcohol.
क्या ऐसी संभावना है कि इसका दूसरा मोल आ जाए, क्या आ जाए, इसका दूसरा मोल आ जाए और ये दूसरा मोल क्या है, न्यूक्लियोफाइल बनके इस पर क्या कर दे, अटैक। ये यहाँ पे गया, इस पर अटैक किया और इसको यहाँ से बाहर किया। तो क्या हम ऐसा लिख सकते हैं कि ये ईथर भी बना सकता है अगर आपने उतना टेम्परेचर नहीं दिया जितना टेम्परेचर इसको चाहिए था, क्योंकि एलिमिनेशन हाई टेम्परेचर में फेवर करता है, अगर उतना टेम्परेचर नहीं मिलेगा तो ये फेवर नहीं करेगा। क्या ये क्लियर है बेटा? बताइए, समझ में आई बात है जो मैंने बताया? तो देखो ऐसे केस में बेटा सिमेट्रिकल ईथर बनता है। क्या बनता है? Symmetrical ether. एंड इसी प्रोसेस को बोलते हैं Williamson ether continuous synthesis, Williamson continuous ether synthesis या विलियमसन ईथर कंटिन्यूअस सिंथेसिस, जो भी बोल लो। लेकिन इस केस में हमेशा दिमाग में रखना कि बेटा सिमेट्रिकल ईथर ही बनेगा। मतलब ये हुआ कि अल्कोहल एसिडिक मीडियम के साथ substitution as well as elimination दे सकता है। सब्स्टिट्यूशन देगा तो सिमेट्रिकल ईथर बनेगा, अनसिमेट्रिकल नहीं बन सकता है। <coughs> अनसिमेट्रिकल ईथर इसमें नहीं बनेगा, इतना ध्यान रखना। लो टेम्परेचर पे, और अगर 100 डिग्री रखा है तो उस पर क्या हो सकता है, जैसा कि हमें पता है H प्लस और HSO4 माइनस बनता है, तो हो सकता है कि ये OH H प्लस इसके साथ जाए और ये भी अटैक कर दे। तो ऑल पॉसिबल प्रोडक्ट्स की अगर मैं बात करूं, ऑल पॉसिबल प्रोडक्ट की बात करूं तो यहां पर ये बन सकता है। सही बात है बेटा। SO4H, एक मिनट, यहाँ पे गलत कर दिया, ये हटा दो, ये रख दो, ठीक है। और यहाँ पे क्या बन गया ये। तो ऑल पॉसिबल प्रोडक्ट्स ये है बेटा। अगर हम इथेनॉल अल्कोहल को रिएक्शन करते हैं तो यहाँ पर मैंने बस आपको ये बताना चाहा है कि जब हम अल्कोहल को एसिडिक मीडियम के साथ रिएक्शन करते हैं तो वहां पे सब्स्टिट्यूशन के साथ आपको एलिमिनेशन भी दिखता है। ठीक है बेटा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं, हाँ, reaction involving cleavage of OH bonds. मतलब यहाँ पे देखो क्या लिखा, alcohol act as, alcohol act as nucleophile. तो देखो बेटा एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन आप सबको पता है कि कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्शन, कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्शन जब हम अल्कोहल के साथ करते हैं, किसके साथ करते हैं, अल्कोहल के साथ, in presence of strong acidic medium, तो यहां पर अपने को क्या दिखता है, यहां पर अपने को क्या दिखता है, एस्टर का फॉर्मेशन होते हुए, और यहां पर बनता है H2। This reaction is reversible in nature. कैसा रिएक्शन है बेटा, रिवर्सिबल में। देखो इसको मैं कैसे याद रखता हूं, अगर ये एसिड डेरिवेटिव है और OH एक लिविंग ग्रुप है तो यहां पर H प्लस आएगा और ऑक्सीजन का लोन पेयर यहां पर इस पर अटैक करके इसको यहां से बाहर करेगा। मैकेनिज्म क्या फॉलो हो गया, SNA। याद रखने का टेक्निक यही है, जिसमें अगर ये अल्कोहल न्यूक्लियोफाइल के जैसा काम कर रहा तो जब इस पर अटैक होगा तो ये वाला बॉन्ड ही टूटेगा, H यहां से जाएगा और यहां से OH जाएगा। मतलब H2O जो बाहर गया है उसमें कार्बोक्सिलिक एसिड का OH है और अल्कोहल का हाइड्रोजन है। क्या समझ में आई बात? तो एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन क्लियर हुआ जो मैंने बताया। ये रिएक्शन सेम अगर हम Phenol के साथ करें तो भी वही गेम है बेटा, अगर हम Phenol के साथ करेंगे तो भी रिवर्सिबल रिएक्शन होगी। बस इतनी सी बात होगी कि जब वो अटैक करेगा तो यहाँ पर OPH आ जाएगा और यहाँ पर H2O बनेगा। क्या समझ में आया? क्योंकि जब ये डोनेट करेगा तो अगेन इसमें ऑक्सीजन हाइड्रोजन का बॉन्ड टूटेगा। तो क्या एस्ट्रिफिकेशन की बातें क्लियर हुई बेटा आपको? बताइए, एस्ट्रिफिकेशन की बातें क्लियर हुई? ठीक, चलिए तो अब देखिए यहाँ पे reaction with acid halide and anhydride. ध्यान से देखिएगा, कुछ बड़ा रिएक्शन नहीं है, बहुत ही आसान रिएक्शन है। अगर आपको बेसिक थोड़ा सा भी पता है तो सारी चीजें याद आ जाएंगी। देखिए जैसे अगर मान लीजिए हमने एसिड हलाइड लिया, ठीक है, एसिड हलाइड के साथ अल्कोहल ले लिया। अब मुझे बताओ कौन सी रिएक्शन कैसे हुई, सोच के देखो। और वही अगर मैं एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन कर दूं, ये रहा एनहाइड्राइड, ठीक है, एनहाइड्राइड, और यहां पे मैंने रख लिया अल्कोहल। सोचो क्या ये सब के सब एसिड के डेरिवेटिव हैं? बताओ फटाफट, क्या ये सब एसिड डेरिवेटिव हैं कि नहीं? एसिड डेरिवेटिव है कि नहीं? इसको जनरली हम पायरिडीन के प्रेजेंस में कर देते हैं बेटा, क्यों बता रहा हूं थोड़ी देर में, और ये हम एसिडिक मीडियम में करते हैं। जरा ध्यान से देखिए, क्या ये एसिड डेरिवेटिव है? सोचो क्या ये एसिड डेरिवेटिव है? और अगर एसिड डेरिवेटिव है तो किसी न्यूक्लियोफाइल के साथ, किसी भी न्यूक्लियोफाइल के साथ ये एस एन ए रिएक्शन दे सकते हैं। कौन सी रिएक्शन? S N A. क्या आपने पढ़ा है एस एन ए रिएक्शन? बताओ जल्दी जल्दी, क्या आपने एस एन ए रिएक्शन पढ़ा है कि नहीं बताओ? एस एन ए रिएक्शन पढ़ा है क्या? तो उसमें क्या होता है बताओ? न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा बताओ? न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा? इस कार्बन पे क्या करेगा? अटैक, और लिविंग ग्रुप को यहां से बाहर कर देगा। तो बताओ मेरे को क्या बनेगा? तो जब ये अटैक करेगा तो ये वाला बॉन्ड यहां से टूट जाएगा, क्योंकि हमें पता है कि जब लोन पे डोनेट करता है तो ऑक्सीजन पे क्या आता है? पॉजिटिव, और यहां से निकल जाएगा तो क्या बनेगा? R C double bond O R, यही बनेगा ना बेटा जब यहाँ पे लगेगा। और ये पार्ट जब अलग होगा तो यहाँ पे भी वही बन जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड। आई बात समझ में? पायरिडीन क्या करता है देखो, फिर से यहाँ पे रिएक्शन करो, S N A reaction, attack, और यहाँ से इसको बाहर करेगा तो यहाँ पे क्या बनेगा? R C double bond O O R लग जाएगा। और ये जो एच सी एल है इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए ही एक पायरिडीन बेस हम लोग यहाँ पर यूज करते हैं। क्या ये बात क्लियर हुई बेटा? एसिड हैलाइड एंड एनहाइड्रेट, बताओ जल्दी से, क्लियर हुआ क्या? जल्दी से बताइए, क्लियर? ठीक। नेक्स्ट है बेटा एस्पिरिन का फॉर्मेशन। पहले एस्पिरिन के बारे में देख लो क्या है। सैलिसिलिक एसिड, याद है क्या सैलिसिलिक एसिड?
बताइए। दिस इज कार्बोक्सिलिक एसिड और यहां पर क्या हो जाएगा, OH, ठीक। This is salicylic acid. Salicylic acid का हमें कराना है एसिटाइलेशन। क्या कराना है, एसिटाइलेशन। एसिटाइलेशन का मतलब होता है बेटा CH3CO का जुड़ना, CH3C double bond O का जुड़ना एसिटाइलेशन होता है। तो बेंजोलेशन क्या होता है, C6H5CO का जुड़ना, ठीक है। फिनाइल के साथ CO आ गया तो बेंजोलेशन, और CH3 के साथ CO आ गया तो एसिटाइलेशन होता है, ठीक। अब ध्यान से देखिए, यहां पर एसिड डेरिवेटिव है, लोन फिर यहां दिख ही रहा है, ये जाके यहां क्या करेगा, अटैक, और Cl को बाहर कर देगा। SNA रिएक्शन अगेन हो गया बेटा। तो यहाँ पे क्या होगा, ये कार्बोक्सिलिक एसिड वैसे ही है जैसा था, बट यहाँ पर ऑक्सीजन, ये बॉन्ड फिर से टूट गया होगा, और ऑक्सीजन जुड़ने के बाद C double bond C S three, this is aspirin. और इस एस्पिरिन का देखो क्या है, analgesic, anti inflammatory and antipyretic, दर्द है, फीवर है, इन सब में ये काम आता है। क्या समझ में आई बात ये? इसी एसिड हैलाइड के जगह अगर हम एसिटिक एनहाइड्राइड भी यूज कर लेते बेटा तो भी यही बनता। देखिए ध्यान से, दिस इज एसिटिक एनहाइड्राइड, डराने के लिए कभी कभी ऐसे लिखा जाता है Ac2O। अब जरा ध्यान से देखिए, लोन पेयर है ना बेटा, यही लोन पेयर अगर यहां अटैक कर देता तो यहां से ये बाहर चला जाता, तो सेम वही चीजें हो जाती। क्या समझ में आई बात? तो एस्प्रिन के साथ अगर हमें एसिटाइलेशन करते हैं तो एस्प्रिन सॉरी सैलिसिलिक एसिड के साथ अगर हम एसिटाइलेशन करते हैं तो हमें एस्प्रिन मिलता है। और ये एसिटाइलेशन या तो हम एसिड हैलाइड के साथ कर सकते हैं और या तो हम एनहाइड्राइड के साथ कर सकते हैं। बताइए क्लियर हुआ क्या ये चीज? बताइए बताइए क्लियर? सर अगर डबल बॉन्ड पर अटैक कर देता तो कौन से डबल बॉन्ड बेटा, कौन सा डबल बॉन्ड? ये कर नहीं सकता क्योंकि ये क्वालिटी रेजोनेंस में एज कंपेयर टू दिस, तो ये तो अटैक करेगा नहीं। अटैक तो इसी पे होगा क्योंकि लिविंग ग्रुप इसके पास है, इनके पास तो है नहीं। अब ये दोनों में से कोई और अटैक कर सकता था, ये क्यों कर रहा है, ये क्यों नहीं कर रहा है? क्योंकि ये समझ में आ रही बात, ये क्वालिटी रेजोनेंस में इन्वॉल्व है और ये क्वालिटी रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं है, है ना। क्लियर हो गया बेटा? चलिए अब आते हैं नेक्स्ट। चलिए बेटा नेक्स्ट आते हैं हम लोग ऑक्सीडेशन पे। बेटा ये याद करने वाला थोड़ा टॉपिक है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा ऑक्सीडेशन का पार्ट है ना, ऑक्सीडेशन का पार्ट थोड़ा ध्यान से देखिएगा।
<coughs> हम्म, देखिए ऑक्सीडेशन में बेसिकली होता क्या है, अगर हम ऑक्सीडेशन की बात करें तो ये अल्कोहल है, तो इसमें देखो बेटा इसे जो है ना ये ये दिख रहा है बेटा H, ये ये तो देखो यहाँ पे अल्कोहल का H और इस जिस कार्बन से अल्कोहल जुड़ा हुआ है उसका हाइड्रोजन है ना, this is called oxidisable H। क्या बोलते हैं? ऑक्सीडाइजेबल H। ये दोनों हाइड्रोजन को हटा दो तो यहां से क्या बाहर चला गया? H2। दो सिग्मा हटाए तो पाई बॉन्ड देना पड़ेगा, अगर पाई बॉन्ड दोगे तो सी डबल बॉन्ड ओ बन जाएगा। तो क्या हाइड्रोजन जा रहा है तो क्या हम इसे ऑक्सीडेशन नहीं बोलेंगे, या इसी को हम क्या बोल सकते हैं? डीहाइड्रोजिनेशन। क्या बोल सकते हैं? डीहाइड्रोजिनेशन। हमेशा दिमाग में रखिएगा बेटा। तो जैसे मान लीजिए अगर आपके पास ये वाला अल्कोहल है, ध्यान से देखना बेटा, और अगर मैंने बोला कि इसका डीहाइड्रोजिनेशन करो, हाइड्रोजन को हटाओ, तो सिंपल सी बात है हाइड्रोजन को हटा रहे हैं तो ऑक्सीडाइ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट चाहिए। अगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तभी तो हम लोग ये काम कर सकते हैं। तो मान लेते हैं कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आ गया, ठीक है, मान लेते हैं कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आ गया, वो क्या करेगा, मैंने क्या बताया, इस हाइड्रोजन और इस कार्बन पे हाइड्रोजन है उसको हटा दो। तो अगर तुम उसको हटाओगे तो तुम्हें दिखेगा डबल बॉन्ड है और ये एल्डिहाइड है। इस एल्डिहाइड में अगर तुमने ऑक्सीडाइजेबल H फिर से अगर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट रखा तो देखो ध्यान से, ये वाला जो हाइड्रोजन है, ध्यान से देखो, जिस कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ा है, जिस कार्बन से ऑक्सीजन जुड़ा है उस पर अगर कोई हाइड्रोजन है तो दोबारा ऑक्सीडाइज कर सकता है, और यहां पर इसी कारण से एल्डिहाइड जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड तक जाता है। तो अब आप मुझे बताइए, वन डिग्री अल्कोहल के ऑक्सीडेशन से आपको क्या मिला? एल्डिहाइड। और एल्डिहाइड के ऑक्सीडेशन से क्या मिलता है? Carboxylic acid. तो सोचिए अगर हमारे पास टू डिग्री अल्कोहल होता, टू डिग्री अल्कोहल होता तो उसके ऑक्सीडेशन से क्या हमें कीटोन नहीं मिल रहा होता? और कीटोन का फर्दर ऑक्सीडेशन आसानी से नहीं होता, जैसा कि मैंने अब तक बहुत बार आपको बता दिया, और ना ही थ्री डिग्री अल्कोहल का ऑक्सीडेशन आसानी से होता है। क्या ये बातें समझ में आई जो मैंने अभी बताया आपको? बताइए, क्लियर है? <clears throat> ठीक, चलिए तो अब देखिए यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर कुछ मैंने रिएजेंट के नाम लिख रखे हैं, strong oxidising agent and mild oxidising agent. देखिए ध्यान से, यहाँ पर अगर देखें तो ये K M N O four, ये देखिए K two C R two O seven, that is also used as dichromate test, है ना बेटा? डाइक्रोमेट टेस्ट याद आ रहा है क्या? प्राइमरी और सेकेंडरी अल्कोहल के लिए होता है, ऑरेंज से ग्रीन कलर में कन्वर्ट होता है, प्लस सिक्स से प्लस थ्री में जाता है अगर आपको याद हो, है ना। वन डिग्री अल्कोहल भी ये टेस्ट देता है, टू डिग्री अल्कोहल भी देता है, बट थ्री डिग्री अल्कोहल नहीं देता है, ध्यान रखिएगा।
One degree alcohol and two degree alcohol देगा, थ्री डिग्री अल्कोहल नहीं देगा। इसका मतलब वन डिग्री टू डिग्री अल्कोहल को आपस में डिफ्रेंशिएट इसके द्वारा नहीं कर सकते, क्योंकि वो दोनों टेस्ट दे रहे हैं। डिफ्रेंशिएट तभी होती है चीजें जब एक टेस्ट दे और दूसरा टेस्ट ना दे। चलिए तो देखिए यहाँ पे देख रहे हैं हम डाइक्रोमेट टेस्ट ले सकते हैं या एनहाइड्रस सी आर ओ थ्री ले सकते हैं या जोन्स रिएजेंट। ये सब स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हैं। अगर आपको स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दिखेगा तो वन डिग्री अल्कोहल एल्डिहाइड में तो जाएगा, बट वो एल्डिहाइड फर्दर कहाँ चला जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड में। कहाँ चला जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड में। ये ध्यान रखिएगा बेटा। अगर हम टू डिग्री अल्कोहल लेते हैं तो टू डिग्री अल्कोहल इसमें भी कहाँ जाएगा, कीटोन में। क्या क्लियर है बेटा? मतलब ये है कि ये मेथड से हम एल्डिहाइड का प्रिपरेशन नहीं करते हैं, इस मेथड से हम एल्डिहाइड का प्रिपरेशन नहीं करते हैं। जबकि माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जो है बेटा, ये क्या करते हैं, वन डिग्री अल्कोहल को एल्डिहाइड तक लेके जाएंगे और यहीं तक रोक देंगे, एल्डिहाइड से आगे कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट इसको नहीं करते हैं। टू डिग्री अल्कोहल को ये भी कहां लेके जाएंगे, कीटोन में लेके चले जाएंगे और ये फाइनली यहीं तक रुक जाएंगे। क्या ये बात समझ में आई? अब देखो जो सबसे इंपॉर्टेंट है, पहली बात ये anhydrous chromium oxide, PCC that is pyridinium dichlorochromate, pyridinium chlorochromate, उसके बाद Collins reagent and PDC, these are the reagent which can convert one degree alcohol to aldehyde, है ना। लेकिन अगर हम KMnO4 लेते हैं तो एल्डिहाइड तो बनाएगा, बट उस एल्डिहाइड को फर्दर क्या करेगा, ऑक्सीडाइज कर देगा। और जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट है जो भूलता है बच्चा वो ये है कॉपर। इस कॉपर के साथ अगर हम एजी भी ले ले बेटा तो वही होता है, मतलब ये हाई टेम्परेचर पर रिएक्शन हो रही है, मतलब वेपर ऑफ अल्कोहल को हम क्या करते हैं, रिएक्शन करते हैं, और रिएक्शन करते हैं तो वन डिग्री अल्कोहल एल्डिहाइड में चला जाएगा, एल्डिहाइड एसिड में जाता है। टू डिग्री अल्कोहल कीटोन में जाएगा, कीटोन का फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं होगा। बट इस केस में ध्यान रखिएगा, कॉपर वाले केस में थ्री डिग्री अल्कोहल, कौन सा अल्कोहल मैंने बताया, थ्री डिग्री अल्कोहल का डिहाइड्रेशन हो जाता है। इस केस में three degree alcohol, three degree alcohol alkene में कन्वर्ट होता है। ध्यान रखना बेटा, किसमें कन्वर्ट होता है, एल्कीन में। बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉपर के साथ थ्री डिग्री अल्कोहल एल्कीन या एजी के साथ थ्री डिग्री अल्कोहल एल्कीन होता है, बाकी सब में ऑक्सीडेशन होता है। Find out the major product acid catalysed dehydration by one methyl cyclohexanol. एक क्वेश्चन है आपके पास, इसको ट्राई करो फटाफट। हम्म, ट्राई कीजिए इसको, क्वेश्चन समझिए और पता कीजिए कौन सा रिएक्शन है। <clears throat> हाँ भाई ट्राई कर लिया। क्या वो समझ में आया, कौन सा आया क्वेश्चन? चलिए देखिए मैं कैसे सोच रहा हूँ, find the major product of acid catalysed dehydration of one methyl cyclohexanol. पहले तो साइक्लोहेक्सेनोल बना लेते हैं अपन, ठीक है, साइक्लोहेक्सेनोल। फिर बोला है वन पर मिथाइल, तो ये लगा दिया वन पर मिथाइल। उसके बाद बोला acid catalysed, acid catalysed dehydration, मतलब ये ई वन रिएक्शन की बात कर रहा है। और अगर ये ई वन रिएक्शन की बात कर रहा है तो सिंपल सी बात है, अपन क्या करेंगे, ओ एच एच प्लस के साथ रिएक्शन करेगा और एच टू ओ बाहर जाएगा, कार्बोटाइन बनाएंगे, देन अल्फा हाइड्रोजन को हटा के एल्कीन बनाएंगे। क्या समझ में आई बात? तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये क्या हो जाएगा, सी एच थ्री, और यहाँ पे क्या आ गया, कार्बोकेटाइन। समझ में आई बात? अब सोचो अल्फा हाइड्रोजन कहाँ से हटेगा, सोचो अल्फा हाइड्रोजन कहाँ से हटाएंगे। This is alpha one, this is alpha two and this is also alpha two, क्योंकि यहां यहां से कहीं से भी हटाओ बात वही है। तो अपन क्या कर देंगे, कुछ इस तरीके से बनाएंगे। तो याद करो यहाँ पर भी दो टाइप के एल्कीन बनेंगे, और जहां दो टाइप के एल्कीन बनेंगे वहां पर सेटजेफ या हॉफमैन की बातें होंगी। This is more alkyl substituted alkene, because of that यहाँ पर तीन दो पांच देखो, यहाँ पे सात अल्फा हाइड्रोजन है और यहाँ पे चार अल्फा हाइड्रोजन है। More stable alkene in general इसमें मेजर प्रोडक्ट होता है। क्या ये पॉइंट समझ में आया बेटा सबको? क्लियर है ये? चलिए आगे बढ़ते हैं, रिएक्शंस ऑफ Phenol की बात कर लेते हैं, ठीक है। देखिए जैसे अल्कोहल को समझा उसी तरीके से Phenol को समझिए। अगर हमारे पास Phenol है तो हमें एक बात तो समझ में आ रहा है कि भाई इसके पास एसिडिक एच है तो मेटल के साथ रिएक्शन कर सकता है। किसके साथ रिएक्शन कर सकता है? मेटल के साथ। और मेटल के साथ जब रिएक्शन करेगा तो Phenol का ये वाला बॉन्ड क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। आई बात समझ में? अगर किसी बेस के साथ रिएक्शन कर सकता है तो भी Phenol के पास एसिडिक हाइड्रोजन है तो भी ये वाला बॉन्ड क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। आई बात समझ में? अगर Phenol Phenol जो है एक्ट करेगा न्यूक्लियोफाइल के जैसे, एक्ट एज न्यूक्लियोफाइल, तो सिंपल सी बात है ऑक्सीजन का लोन पे डोनेट करेगा, फिर से पॉजिटिव आएगा और फाइनली यही वाला बॉन्ड टूटेगा। क्या ये तीनों पॉइंट समझ में आई बात?
क्लियर हो रहा है क्या बेटा? यहाँ पे अपन क्या कर रहे हैं, Phenol की रिएक्शन कर रहे हैं, तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का बॉन्ड पहले तोड़ दिया। अब ये Phenol की जो सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन है वो है इलेक्ट्रोफाइल को अगर देखेगा तो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करेगा, मतलब नाइट्रेशन कर सकता है, हेलोजिनेशन कर सकता है, याद आ रहा होगा आपको, और क्या कर सकता है, सल्फोनेशन कर सकता है, है ना, ठीक। तो हम लोग यहाँ पर ईएसआर की बात कर लेंगे। फिर क्या कर सकते हैं, जिंक के साथ अगर देखेंगे तो डीऑक्सीजनेशन हो जाता है बेटा, है ना, जहां पे अपने को बेंजीन मिल जाएगा। क्या मिलेगा, बेंजीन, जिसे हम कह रहे हैं डीऑक्सीजनेशन, है ना, ऑक्सीजन को हटा रहे तो एक तरीके से रिडक्शन भी कह सकते हैं। अब यहाँ पर हम एक लास्ट लिख रहे हैं ऑक्सीडेशन। तो Phenol के जो मेन रिएक्शन है आप देख सकते हैं, मेन रिएक्शन अपने को जो दिखेंगे वो ये दिखेंगे ईएसआर का पार्ट, और फिर आएगा बेटा पीओसी का पार्ट। पीओसी याद आ रहा है क्या, प्रैक्टिकल Organic Chemistry, कि अगर हमें कल को Phenol अल्कोहल को डिस्टिंग्विश करना हो तो कैसे करेंगे, अगर हमें Phenol और कार्बोक्सिलिक एसिड को डिस्टिंग्विश करना है तो हम किस तरीके से करेंगे, हमें ये देखना होगा। ठीक है बेटा, तो चलिए एक एक करके इसके रिएक्शन को देखते हैं। अब देखिए इसमें सबसे पहले बेटा आता है नाइट्रेशन। देखते जाओ, ये सारी बातें एनसीईआरटी की है। एनसीईआरटी में देखो अगर नाइट्रेशन की बात करें तो दो तरीके से कराया गया है, एक है डाइल्यूट HNO3 और एक है कंसंट्रेटेड HNO3। Dilute HNO3 के साथ जब रिएक्शन कराया तो मोनोनाइट्रेशन मिला। मोनोनाइट्रेशन का मतलब एक हाइड्रोजन हटाइए, एक NO2 लगाइए। और जैसा कि हमें पता है OH का यहाँ पे कौन सा इफेक्ट है, प्लस एम, तो जो ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग होता है, और ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग पे हमें पता है कि इलेक्ट्रोफाइल इसके ऑर्थो या और पैरा हाइड्रोजन को रिप्लेस करेगा और ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल और पैरा नाइट्रोफिनॉल बनेगा, जिसमें मेजर प्रोडक्ट जो इसमें होता है बेटा वो ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल होता है। क्या होता है, ऑर्थो नाइट्रोफिनॉल। और ये वाला पॉइंट अगर देखें तो ये जीओसी में भी आपने पढ़ा होगा, ठीक है। जीओसी में क्या पढ़ा होगा, देखिए the ortho and para isomers can be separated by steam distillation. याद आ रहा है क्या बेटा, हम ये स्टीम डिस्टिलेशन से बाहर करते हैं कैसे, जैसे ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल जो होते हैं वो वॉलेटाइल होते हैं because because of intramolecular hydrogen bonding, जबकि पैरानाइट्रोफिनॉल जो होते हैं वो लेस वॉलेटाइल होते हैं। तो अगर दोनों एक ही कंटेनर में है तो हम स्टीम को फेंकते हैं और स्टीम के थ्रू क्या होता है, वॉलेटाइल वाला पार्ट उसके साथ बाहर चला जाता है और दोनों आसानी से सेपरेट हो जाते हैं। आई बात समझ में? अब अगर हमने कंसंट्रेटेड HNO3 लिया तो इसमें भी इलेक्ट्रोफाइल जो होगा क्या होगा, नाइट्रोनियम आयन होगा, और वो नाइट्रोनियम आयन ESR देगा, कंसंट्रेशन ज्यादा है तो ऑर्थो और पैरा दोनों के हाइड्रोजन को रिप्लेस करके यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनाएगा वो बनाएगा पिक्रिक एसिड। और ये जो पिक्रिक एसिड होता है बेटा ये पुअर यील्ड में होता है। पुअर यील्ड का मतलब समझ में आ रहा है, ये सही तरीका नहीं है बनाने का। क्यों? क्योंकि जो कंसंट्रेटेड HNO3 है, this is a strong oxidising agent, और अगर ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो Phenol को ऑक्सीडाइज कर देता है और साइड प्रोडक्ट्स ज्यादा बनने लगते हैं। अगर साइड प्रोडक्ट्स ज्यादा बन रहे हैं तो सिंपल सी बात है, जो हमारा मेन उद्देश्य था क्या था, पिक्रिक एसिड बनाने का, वो बनेगा ही नहीं, और अगर वो नहीं बनेगा तो इस रिएक्शन का कोई खास फायदा नहीं होगा। इस कारण से हम इस रिएक्शन में सबसे पहले सल्फोनेशन करते हैं। सल्फोनेशन कंसंट्रेटेड H2SO4 के हेल्प से करेंगे, ऑर्थोपेरा पे SO3H आ जाएगा, और जैसा कि मैंने बताया था SO3H को इलेक्ट्रोफाइल भी रिप्लेस कर सकता है और न्यूक्लियोफाइल भी। उसके बाद हम नाइट्रेशन करेंगे तो वो SO3H हट जाएंगे, NO2 आ जाएगा और पिक्रिक एसिड उस तरीके से बनाया जाता है। सल्फोनेशन करने से फायदा यह होता है कि Phenol की ऑक्सीडाइज करने की टेंडेंसी थोड़ी कम हो जाती है। तो जिसमें सबसे पहला हमने पढ़ा है वो ये पढ़ा है, सबसे पहला जो हमने पढ़ा है उसमें ये कि Phenol का नाइट्रेशन करते हैं दो तरीके से, पहला डाइल्यूट HNO3 ले सकते हैं और दूसरा कंसंट्रेटेड, उसमें मोनोनाइट्रेशन होता है, इसमें पॉलीनाइट्रेशन या पॉली सब्स्टिट्यूशन हम कह सकते हैं। Next topic is halogenation. Halogenation की बात करते हैं। याद कीजिए पहले अगर हम बेंजीन का हेलोजिनेशन करते हैं, ESR अगर पढ़ा होगा आपने हाइड्रोकार्बन चैप्टर, तो उसमें हमने क्या देखा था, याद करो उसमें हमने क्या देखा था, उसमें हमने ये देखा था कि बेंजीन के साथ X2 के साथ लुईस एसिड लेते थे, लुईस एसिड उस X2 को पोलराइज करता था ताकि इलेक्ट्रोफिलिक अटैक बेंजीन पर हो जाए और रिएक्शन आगे बढ़े, सिग्मा कॉम्प्लेक्स बने और फाइनली H को हटा के हेलोजन लग जाए। याद आ रहा बेटा, हम पहले ये काम करते थे, लेकिन यहां पर देखिए अगर हम Phenol लेके रखे हैं तो ऑक्सीजन का लोन पेयर जो है वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा है बेंजीन में, जिसके कारण से आप लुईस एसिड नहीं भी लेंगे तो इसकी पोलैरिटी इतनी ज्यादा बढ़ा देता है Br2 की, ताकि आसानी से रिएक्शन हो जाए। बट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट देखिए, CH2 is a non polar solvent and यहाँ पर अगर देखेंगे तो Br2 के साथ हमने क्या ले रखा है H2O, तो यहाँ पर क्या है पोलर सॉल्वेंट। तो देखो usual halogenation of benzene takes place in the presence of Lewis acid, Lewis acid के प्रेजेंस में करते थे FeBr3 जो Br2 को पोलराइज करता था halogen molecule. In case of phenol the polarization of bromine molecule takes place even in the absence of Lewis acid, मतलब यहां पर लुईस एसिड नहीं लेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, it is due to the highly activating effect of OH group attached to the benzene ring. क्या समझ में आई बात? तो यहां पर देखिए, यहां पर अगर हम नॉन पोलर सॉल्वेंट लेते हैं तो मोनोब्रोमिनेशन हो रहा है, जिसमें मेजर प्रोडक्ट क्या बन रहा है, पैरा वाला। यूजुअली मेजर प्रोडक्ट जो होते हैं वो पैरा वाले ही बनते हैं। यहां पर देखिए अगर हम वाटर के सॉल्वेंट के प्रेजेंस में कराएंगे तो यहां पर हमें ट्राइब्रोमोफिनॉल मिलेगा, जो कि व्हाइट प्रेसिपिटेट के साथ मिलेगा बेटा, व्हाइट प्रेसिपिटेट के साथ मिलेगा। और ये रिएक्शन जो है अपने को पीओसी में भी काम आ जाती है, पीओसी ऑफ Phenol, मतलब Phenol को पहचानने का तरीका है कि Phenol जो है Br2 water के साथ ट्राइब्रोमोफिनोल तो बनाता ही है, साथ ही साथ व्हाइट प्रेसिपिटेट देता है। समझ में आई बात ये? तो जब कोई प्रेसिपिटेट या कलर चेंज अपने को दिखता है तो उस रिएक्शन को हम एक मॉलिक्यूल को दूसरे मॉलिक्यूल से डिस्टिंग्विश करने में यूज करते हैं। क्या समझ में आई बात बेटा हैलोजिनेशन? चलिए नेक्स्ट अगर हम बात करें तो नेक्स्ट में क्या है, कोल्बे रिएक्शन। ठीक है, कोल्बे रिएक्शन में देखिए तो यहां पर Phenol को पहले हम NaOH के साथ रिएक्शन कराते हैं। ऐसा इसलिए कराते हैं कि एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी। यहाँ पे देखिए ये OH माइनस से H को रिमूव करेगा, सोडियम फिनोक्साइड बन जाएगा, O पर नेगेटिव आ गया। अब इसका एक्टिवेटिंग नेचर ज्यादा लगेगा, बेंजीन में इलेक्ट्रॉन की डेंसिटी बढ़ जाएगी। और यहां पर, यहां पर क्या लिखा गया देखिए CO2। बेटा आप समझना थोड़ा ध्यान से, अगर मैं ये बोलूं कि कार्बन पर मान लो नेगेटिव चार्ज है और यहां पर CO2 है, तो क्या आपको दिख रहा है कि CO2 is in polar pi bond? देखिए क्या पोलर पाई बॉन्ड दिख रहा है? हाँ, अगर पोलर पाई बॉन्ड दिख रहा है तो इसका मतलब ये नेगेटिव इस कार्बन पे अटैक करेगा, पाई बॉन्ड ओपन हो जाएगा। तो अगर ओपन होगा तो जरा ध्यान से देखिए, एक डबल बॉन्ड तो ऐसे ही था, ओ पर माइनस। क्या समझ में आ रही बात जो मैंने बताना चाहा बेटा कि CO2 से अगर कोई कार्बन जाके जुड़ेगा तो वहां कार्बोक्सिलेशन ही होगा। क्या होगा? कार्बोक्सिलेशन। तो देखिए ये नेगेटिव का अगर देखा जाए तो ये डीलोकलाइज्ड होकर, ये डीलोकलाइज्ड अगर होगा तो ये नेगेटिव चार्ज इसके ऑर्थो पे भी बनेगा, पैरा पे भी बनेगा और फिर से इधर वाले ऑर्थो पे भी बनेगा। क्या समझ में आई बात? तो जब यहां नेगेटिव आएगा तो इसी पर अटैक करा दो, तो इसीलिए यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड बना है। तो हमेशा दिमाग में रखिएगा, अगर CO2 act as a electrophile है तो वहां कार्बोक्सिलेशन ही होगा। एक रिएक्शन यहां पर बताई गई है, दूसरी बताई जाती है जब ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, अगर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट CO2 से रिएक्शन करेगा तो भी कार्बोक्सिलेशन होगा। क्या समझ में आई बात बेटा? ध्यान रखिएगा यहां पर जो प्रोडक्ट बना है उसे कहते हैं सैलिसिलिक एसिड, और इस रिएक्शन का नाम काफी इंपॉर्टेंट है, कोल्बे कार्बोक्सिलेशन या कोल्बे रिएक्शन भी हम कहते हैं। कार्बोक्सिलेशन का मतलब समझ में आता है क्या? कार्बोक्सिलेशन का मतलब समझ में आता है CO2 का ऐड होना, ठीक है। चलिए next reaction is Reimer Tiemann reaction या राइमर टीमन रिएक्शन। इसमें देखिए क्या है, Phenol के साथ क्लोरोफॉर्म NaOH लेते हैं। ध्यान से देखिए, ये रिएजेंट बेटा दो जगह आपके Organic Chemistry में आता है, क्लोरोफॉर्म यहां पर रेमर टीमन रिएक्शन में भी, और एक आता है कार्बाइल अमाइन रिएक्शन, और दोनों में इसका पर्पस सेम है कि डाइक्लोरोकार्बिन जनरेट करता है। क्या जनरेट करता है? डाइक्लोरोकार्बिन। और डाइक्लोरोकार्बिन जो होता है, डाइक्लोरोकार्बिन जो होता है वही इस रिएक्शन का इलेक्ट्रोफाइल होता है, ठीक।
अब यहां पर जो बना है वो बना है बेटा सैलिसल्डिहाइड। अब देखो इसको कैसे याद रखता हूं मैं, डाइक्लोरोकार्बिन बन गया इलेक्ट्रोफाइल, Phenol का हमें पता है यहां पर भी बेसिक मीडियम है तो फिनोक्साइड आयन बन जाएगा जैसा इसमें बना था। फिनोक्साइड आयन का एक्टिवेटिंग नेचर ऑर्थो और पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा है, ठीक। तो इलेक्ट्रोफाइल कौन है, ये। तो ये क्या उसके हाइड्रोजन को रिप्लेस करेगा, करेगा, रिप्लेस करेगा तो ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव चार्ज के फॉर्म में रहेगा तो वो भी H को खा लेगा, तो फाइनली क्या बन जाएगा बेटा CHCl2। ये ऑर्थो पे भी जाएगा और पैरा पे भी जाएगा, ठीक। अब CHCl2 बन गया, क्या कंटेनर में अभी भी NOH बचा हुआ है? हाँ, तो ये NOH ये एल्काइल हैलाइड के साथ क्या कर लेगा, NSR। NSR करेगा तो ये जाकर अटैक करेगा, दोनों Cl को बाहर करेगा, एक कार्बन पे दो OH आएंगे, दो OH आएंगे तो डबल बॉन्ड O आ जाएगा, क्योंकि अनस्टेबल होता है, अनस्टेबल हुआ तो फाइनली H plus मिला के इसे हम एसिडिफिकेशन कर देते हैं ताकि सैलिसिल्डिहाइड बन जाए। बताइए ये क्लियर हुआ बेटा? रेमर टिमन में इससे क्या मिला, डाइक्लोरोकार्बिन, और यहां से जो यहां रिएक्शन गई that is it is a part of ESR। उसके बाद हमने क्या किया, NSR, और फाइनली हम एसिडिक एसिडिफिकेशन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि कोई नेगेटिव चार्ज स्पीशीज जो बचा वो फाइनली O माइनस OH में कन्वर्ट हो जाए। यहां पर भी सेम हमने वही काम किया था, अगर वो काम नहीं करते तो यहां पर भी H प्लस ओ H हट हट जाता और यहां पर भी H हट जाता, दोनों पर नेगेटिव चार्ज आ सकते थे। क्या समझ में आई बात ये? तो ये एक नाम वाला रिएक्शन था रेमर टिमन रिएक्शन Phenol का। नेक्स्ट आते हैं अपन, ठीक, reaction of phenol with zinc dust, ये मैंने आपको बता दिया है बेटा कि जिंक फिनो, Phenol जो है दिस ऑक्सीजन को रिमूव करके जिंक जिंक ऑक्साइड में लेके चला जाता है, तो Phenol किस में चला गया बेटा यहाँ पे, बेंजीन में। उसी तरीके से ये वाला पार्ट आपको याद रखना है, एमटीआर है ऑक्सीडेशन, Phenol की रिएक्शन अगर हम ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के प्रेजेंस में कराएंगे, क्रोमियम के जो ऑक्साइड होंगे वो जनरली क्या होंगे, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, जिससे ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा बेटा, बेंजोक्विनोन में। तो यहां पर बेटा Phenol की रिएक्शन जो है लगभग समाप्त हो चुकी है, ठीक। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, जरा ध्यान से देखेंगे, इसको हटाते हैं अपन जो भी लिखा हुआ है। यहाँ पे देखो पीओसी की बात है ना, पीओसी प्रैक्टिकल Organic Chemistry की बात है। Phenol वर्सेस अल्कोहल हम कैसे आइडेंटिफाई करें, देखिए ध्यान से सुन लीजिए। Phenol की पहली बात यहाँ पर ये कि बेटा ये जो है वो FeCl3 के साथ, FeCl3 के साथ है ना, FeCl3 के साथ रिएक्शन करके एक कॉम्प्लेक्स बनाता है बेटा जो कि वायलेट कलर का होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, समझ में आई बात ये।
पहली बात, जो अल्कोहल काम नहीं करता, जो सबसे इंपॉर्टेंट है। दूसरा, अभी हमने देखा था Br2 के साथ रिएक्शन करके ट्राइब्रोमो प्रोडक्ट दिया था जिसमें व्हाइट प्रेसिपिटेट का फॉर्मेशन हुआ था, जो अल्कोहल नहीं करता। ठीक, अब इसमें एक रिएक्शन दिया हुआ है आपके एनसीईआरटी में कि Phenol जो है बेटा, जब हम सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ रिएक्शन करते हैं तो सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्शन करेंगे तो क्या होगा, ये नेगेटिव चार्ज, ये पॉजिटिव, ये बेस है बेटा, ये बेस क्या करेगा, इस H प्लस के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, सोडियम फिनोक्साइड आयन। क्या बनेगा, सोडियम फिनोक्साइड आयन, साथ ही साथ H2CO3। बट यहाँ पे दिक्कत क्या है कि H2CO3 की एसिडिक स्ट्रेंथ Phenol से क्या होती है, ज्यादा, तो यहाँ पर ये बैकवर्ड रिएक्शन होने लगेगा। जबकि अगर हम यही सोडियम बाइकार्बोनेट को किसी कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ अगर हम रिएक्शन कर दें, किसी कार्बो सोडियम कार्बोनेट को कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ रिएक्शन कर दें, तो यहाँ पे बनेगा सोडियम फिनोक्साइड आयन। क्या बनेगा, सोडियम फिनोक्साइड, और साथ ही H2CO3 जो फाइनली डिकम्पोज आते हैं CO2 और H2O में, तो CO2 बन के निकलने लगेगा, जिससे ये पहचान है कि वो कार्बोक्सिलिक एसिड है और दूसरा वाला Phenol है। इसमें CO2 रिलीज नहीं करेगा, जबकि इसमें CO2 रिलीज करेगा। क्यों? क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड की रिएक्शन एसिडिक स्ट्रेंथ H2CO3 से ज्यादा होती है, और हमें हमेशा पता है कि स्ट्रॉन्ग एसिड जो है, स्ट्रॉन्ग एसिड से हम लोग वीक एसिड की ओर रिएक्शन आगे बढ़ाते हैं। क्या समझ में आई बात ये बेटा? तो ध्यान रखिएगा, सोडियम बाइकार्बोनेट से तो कार्बोक्सिलिक एसिड कर लेता है, एक पिक्रिक एसिड कर लेगा, एक सल्फोनिक एसिड कर लेगा और एक डाइनाइट्रोफिनॉल भी कर लेगा, अगर दोनों एक ऑर्थो और एक पैरा पोजीशन पर बैठा हुआ है तो। ठीक है बेटा, चलिए तो ये पीओसी का पार्ट कवर। उसके बाद अगर हम देखें तो structures of major product expected from the following reaction है। मेजर प्रोडक्ट की बात की गई है, जरा ध्यान से देखिए, मैं कुछ क्वेश्चन बता दे रहा हूं, बाकी खुद से ट्राई करेंगे। सी नंबर अगर देखेंगे तो आपको दिखेगा मोनोनाइट्रेशन ऑफ फिनाइल मिथेनोएट है। अब अगर हम इसका स्ट्रक्चर बनाए तो कैसा बनेगा, मिथेनोएट है मतलब एस्टर है, और एस्टर के मेन चेन में एक ही कार्बन होगा और इधर फिनाइल बोला है तो ये फिनाइल लगा दिया। अब यहाँ पे क्या बोला है, मोनोनाइट्रेशन, इसका मतलब हमें नाइट्रेटिंग मिक्सचर लेना होगा जिससे नाइट्रोनियम आयन मिलेगा। अब यहाँ पर अगर ध्यान से देखें तो ये जो लोन पेयर है इस रिंग पर एक्टिवेटिंग ग्रुप का काम कर रहा है, मतलब ऑर्थो और पैरा पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा रहा है, तो ये कहाँ चला जाएगा, एक ऑर्थो वाले हाइड्रोजन को रिप्लेस कर सकता है और एक पैरा वाले पे। इन जनरल पैरा वाला क्या होगा, मेजर बन जाएगा। क्या समझ में आई बात? उसी तरीके से dinitration of three methyl phenol, अगर मान लो मैंने थ्री मिथाइल Phenol बना दिया Three methyl phenol, और इसमें डाइनाइट्रेशन करना है, ठीक है, मतलब कि दो हाइड्रोजन को करना है। इसमें या तो एक बार इसको हटा दो, एक बार इसको, इसमें दो प्रोडक्ट बनेंगे, ऐसा नहीं कि दोनों को एक साथ हटा देना, इससे हटाया तो NO2 लगा तो फिर एक बार इससे हटा देना। इसमें डाइनाइट्रेशन बोला है, अगर डाइनाइट्रेशन बोला है इसका मतलब क्या हुआ कि मेरे पास इसका OH का प्लस एम कहां कहां का पार्टिसिपेट करेगा, इसका ऑर्थो पोजिशन ये है और इसका पैरा ये है। तो बताइए डाइनाइट्रेशन करना है तो कौन से दो हाइड्रोजन को आप रिप्लेस करेंगे NO2 से? तो आपको भी पता है कि यहां पर हम करेंगे तो दोनों में स्टेरिक हिंड्रेंस काफी ज्यादा लगेगा, तो इसके कंपैरिजन में ये दोनों जगह सही है, तो यहां पर दोनों जगह NO2 लग सकता है। और आपके इंटेक्स्ट क्वेश्चन में बहुत बार नीट में पूछा गया है, इंटेक्स्ट क्वेश्चन से ले देकर चार ऑप्शन दे दिया गया है और आपसे पूछ लिया गया है बताओ इसका आंसर क्या होगा। चलिए तो लास्ट टॉपिक है दैट इज ईथर. ईथर में हम लोग पढ़ने वाले हैं बेटा, ईथर में हम लोग इसका प्रिपरेशन पढ़ेंगे जो हमने ऑलरेडी इसके कुछ पार्ट कवर कर रखे हैं। क्या आपको याद है ईथर के कुछ पार्ट हमने ऑलरेडी कवर कर रखे हैं? बताइए। ईथर में हमने कुछ पार्ट तो ऑलरेडी कवर कर रखा है, जैसे डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल। अल्कोहल में भी पढ़ा था हमने कि लो टेम्परेचर पे एनएसआर हो जाएगा एंड हाई टेम्परेचर पर एल्कीन बनेगा। डिहाइड्रेशन टॉपिक के अल्कोहल में ये ऑलरेडी मैंने बेटा पढ़ा रखा है, इसलिए मैं नहीं बता रहा हूँ। नेक्स्ट है विलियमसन सिंथेसिस है। तो विलियमसन सिंथेसिस क्या होता है सोचो, क्या मैंने कभी पढ़ाया था विलियमसन सिंथेसिस? बताओ, विलियमसन सिंथेसिस बताया था पूरा, बताओ क्या लगता है पढ़ाया था मैंने विलियमसन? फटाफट बताओ। हाँ भाई, हाँ ठीक है। तो विलियमसन सिंथेसिस में क्या होता था कि जब एल्काइल हैलाइड के रिएक्शन सोडियम एल्कोक्साइड के साथ होती थी, याद आ रहा है बेटा, सोडियम एल्कोक्साइड के साथ होती थी, तो यहां पर अगर SN2 हुआ, ये मैं क्यों लिख रहा हूं अगर SN2 हुआ, क्योंकि ये जो होता है सोडियम एल्कोक्साइड ये एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल होता है, और अगर यहाँ पर स्टेरिक हिंड्रेंस कम नहीं है तो SN2 E2 में कन्वर्ट हो जाता है। समझ में आई बात बेटा? तो अगर यहाँ पर SN2 हुआ तो ये ईथर बन जाएगा, जिससे हम symmetrical as well as unsymmetrical ether दोनों बनाते हैं। हमेशा दिमाग में रखिएगा, ईथर बनाना है तो विलियमसन को याद करना है, ठीक है, ईथर को बनाना है, ईथर का प्रिपरेशन कर रहे हैं, और कैसे कर रहे हैं, alkyl halide and sodium alkoxide के साथ। ठीक है, तो अगर यहाँ पर एल्काइल हैलाइड जो ले रहे हैं, इसमें कुछ कंडीशन है। पहला कंडीशन ये है कि जो लोन पेयर है, लोन पेयर जो है हेलोजन का है वो लोकलाइज्ड होना चाहिए। क्या होना चाहिए, लोकलाइज्ड। ऐसा नहीं कि विनाइल हैलाइड ले लिया, क्यों विनाइल हैलाइड लोगे, विनाइल हैलाइड लोगे तो हेलोजन का लोन पेयर क्या है, लोकलाइज्ड नहीं है, डीलोकलाइज्ड है। अगर वो डीलोकलाइज्ड है इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि वहां पे पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है, और अगर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर है तो वहां पर रिएक्शन एनएसआर नहीं हो सकती। दूसरा बात कि steric hindrance, steric hindrance, steric hindrance जो है वो कम होना चाहिए एल्काइल हैलाइड। समझ में आई बात ये, स्टेरिक हिंड्रेंस कम होगा तभी एस एन टू होना चाहिए। तो ये जो है वो फेवरेबल कंडीशन है, फेवरेबल कंडीशन है किसके लिए, एस एन टू के लिए। साथ ही साथ न्यूक्लियोफाइल भी बल्कि नहीं होना चाहिए, should not, should not be bulky, should not bulky, bulky नहीं होना चाहिए। ये सारी कंडीशन होंगी तभी जाके एस एन टू होगा, अदरवाइज नहीं होगा। तो जैसे मान लीजिए ये क्वेश्चन है, मेजर प्रोडक्ट बनाना है, बताइए किसमें एस एन टू होगा, किसमें ई टू होगा, बताइए कनिष्क, पूरव, क्या लगता है आपको, पहले वाले में एस एन टू होगा या दूसरे वाले में या दोनों में, या दोनों में ई टू होगा? देखो जल्दी देखो और बताओ, <clears throat> जल्दी बताओ, आज ही बताना है। चलिए देखिए, मुझे क्या लगता है, एल्काइल हैलाइड है, सोडियम एल्कोक्साइड है, this is a strong nucleophile, मैं ऐसे लिख लूंगा स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल। और एल्काइल हैलाइड का जो सबसे बेसिक रिएक्शन है वो यही है, S N one, S N two, E one, E two हमें पता है। तो ये एल्काइल हैलाइड के साथ एस एन टू देना चाहता है, लेकिन यहाँ पर थ्री डिग्री एल्काइल हैलाइड है, इसका मतलब यहाँ पे होगा ई टू। और ई टू के प्रोडक्ट कैसे बनाते हैं, अगर लिविंग ग्रुप से जो जुड़ा कार्बन है अल्फा कार्बन है, तो उससे जुड़ा जो कार्बन हो गया वो क्या हो गया, beta, this is also beta and beta. तो बीटा हाइड्रोजन और लिविंग ग्रुप हटाइए और डबल बॉन्ड बनाइए। तो अगर यहाँ से हाइड्रोजन यहाँ से ब्रोमीन हटाएंगे तो ये डबल बॉन्ड यहाँ आ जाएगा और यहाँ सी एच थ्री आ जाएगा, जिसे हम कहते हैं आइसोब्यूटाइलिन। अब आते हैं सेकेंड वाले में, तो this is sodium alkoxide, again क्या है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है। ये तो सेम क्वेश्चन हो गया लग रहा है, हाँ सेम ही है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, ठीक, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, यहाँ पे थ्री डिग्री अल्काइल हैलाइड है तो सेम प्रोडक्ट बन जाएगा बेटा ई टू, है ना। चलिए अब आइए यहाँ पर देखिए सब लोग ध्यान से, write a suitable reaction for the preparation of tertiary butyl ethyl ether. तो पहले तो कोई स्ट्रक्चर बना दे रहा हूँ, एक साइड कर दो इथाइल और एक साइड कर दो टर्शरी ब्यूटाइल। मान लो तुम्हें ये प्रिपेयर करना है, ये प्रिपेयर करना है, तो बताइए इसके लिए आपके पास कौन से बेस्ट ऑप्शन है एल्काइल हैलाइड के, एल्काइल हैलाइड के एंड न्यूक्लियोफाइल के। बताइए अगर ये ईथर बनाना है विलियमसन से तो इसके लिए बेस्ट एल्काइल हैलाइड क्या होगा, बताइए इसके लिए बेस्ट एल्काइल हैलाइड क्या होगा, क्या लगता है आपको? ठीक, तो मुझे भी यही लगता है कि भाई देखो कि यहाँ पर देखो एल्काइल हैलाइड थ्री डिग्री तो ले नहीं सकते, इधर वाला तो एल्काइल हैलाइड ले नहीं सकते, इधर वाला ही लेना होगा। इसका मतलब ये हुआ कि हमें इधर C H three C H two alkyl halide लिखना होगा और इस वाले साइड एल्कोक्साइड देना होगा, तब जाकर एस एन टू के कुछ चांसेस हो सकते हैं। क्या समझ में आया बेटा? हालांकि इससे भी एस एन टू की रिएक्टिविटी बहुत कम होगी, कम होगी, लेकिन अगर मुझे ये प्रिपेयर करना है तो इसके लिए बेस्ट तो यही हो सकता, क्योंकि अगर मैं हेलोजन इस साइड जोड़ दिया, थ्री डिग्री के साइड जोड़ दिया, तो फिर बहुत बड़ा गेम हो जाएगा। Three degree alkyl halide can not show S N two reaction. क्या समझ में आई बात? चलो फटाफट बताओ, नीचे वाला क्लियर हुआ कि नहीं बताओ भाई। पूर्व मिस माही जल्दी, कनिष्क जल्दी से बताओ, क्या नीचे वाला क्लियर हुआ? सेकेंड पार्ट क्लियर है? ठीक, चलिए अब आगे देखते हैं। हाँ, अब नेक्स्ट जो है बेटा वो है केमिकल रिएक्शन। हाँ, केमिकल रिएक्शन की बात है, थोड़ा ध्यान से देखना। ईथर का एक ही रिएक्शन है, लेकिन इससे जब क्वेश्चन आता है तो बच्चे परेशान हो जाते हैं। अच्छे से समझना। देखो जैसे ईथर में हमें पता है आसानी से रिएक्शन देगा नहीं बेटा, लिविंग ग्रुप है नहीं, पाई बॉन्ड है नहीं, तो इसको लिविंग ग्रुप में पहले कन्वर्ट करना होता है, ठीक है। तो इसमें ऑक्सीजन कार्बन के बॉन्ड को तोड़ने के लिए हमें एक्सेस ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड लेना पड़ता है, और हमें पता है कि हाइड्रोजन हैलाइड लेने से ये रिएक्शन कैसे होगी, कैसे समझिएगा ध्यान से। अगर बेटा हमने ईथर लिया, ध्यान से देखना, ईथर लिया तो ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, लोन पेयर है तो एच एक्स के साथ रिएक्शन करके क्या मैं ऐसा कुछ लिख सकता हूँ, थोड़ा देखना ध्यान से, ध्यान से देखना, क्या मैं कुछ इस तरीके से लिख सकता हूं क्या, जिसे हम ऑक्सोनियम आयन कहते हैं। कैसे हुआ होगा, एच एक्स के साथ रिएक्शन करके ये बनाया होगा, हाँ या ना बेटा। उसके बाद क्या हुआ होगा, अब यहाँ पर रिएक्शन एस एन वन या एस एन टू हुई होगी किसी तरीके से, और फिर अगर मान लो एक्स माइनस है और इसने अटैक किया और ये यहाँ से चला गया, मतलब ये गुड लिविंग ग्रुप बन के चला गया, तो एक जगह एल्काइल हैलाइड बन जाएगा और एक जगह अल्कोहल बनेगा। ध्यान से देखना, जो बहुत इंपॉर्टेंट बात सिखा रहा हूं, ईथर के एच एक्स के रिएक्शन से आपको क्या मिला, एल्काइल हैलाइड। क्या मिला, एल्काइल हैलाइड। और एक जगह मिला बेटा आपको अल्कोहल। क्या मिला आपको, अल्कोहल। लेकिन अगर एक्सेस ऑफ एच एक्स है तो बेटा बताना, ये जो अल्कोहल बना था क्या वो दोबारा एच एक्स के साथ रिएक्शन करके OH इसके H प्लस के साथ ये बाहर चला जाएगा, H टू ओ बना जाएगा और यहाँ पे एल्काइल हैलाइड नहीं बन जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ईथर एक्सेस ऑफ एच एक्स से रिएक्शन करता है तो आपके पास दो एल्काइल हैलाइड बनेंगे, और अगर ईथर जो है सिर्फ एक बार एच एक्स से रिएक्शन कर रहा है तो एक एल्काइल हैलाइड और एक ईथर बनेगा, एक अल्कोहल बनेगा। क्या ये बातें समझ में आई? इसका मतलब दोनों ऑक्सीजन के कार्बन कार्बन बॉन्ड टूट सकते हैं, लेकिन पहले ईथर अल्कोहल में कन्वर्ट होगा और एल्काइल हैलाइड में होगा, and then alcohol again reaction करेगा एच एक्स से और फाइनली एल्काइल हैलाइड बनेगा। क्या यहां तक क्लियर है? अब आते हैं यहां पे, यहां देखना, क्या ये भी ईथर है? मुझे बताओ ईथर है कि नहीं है? तो मुझे बताओ अगर रिएक्शन होता है तो क्या इसमें भी प्रोटोनेटेड ईथर बनेगा? हाँ बनेगा। अगर प्रोटोनेटेड ईथर बनेगा तो ऑक्सीजन पे कौन सा चार्ज आ गया? पॉजिटिव। लेकिन बेटा इसमें एक दिक्कत है, इसमें दिक्कत क्या है कि ये बॉन्ड नहीं टूट सकता। अगर ऐसा ईथर दिख जाए जिसमें ऑक्सीजन इस कार्बन से जुड़ा है, इस बेंजीन से जुड़ा है, तो यहां पर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होगा। और अगर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होगा, इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर, यहां पर देखो ध्यान से, ये O के साथ तो H रहेगा और ये एल्काइल हैलाइड होगा, मतलब इसमें एक्सेस में भी रहेगा तो एक एल्काइल हैलाइड और एक Phenol मिलेगा। कभी भी तुम इस ऑक्सीजन वाल ऑक्सीजन के और इस कार्बन के बॉन्ड को मत तोड़ देना, क्योंकि यहां पर पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर होता है। बहुत धांसू चीज बता रहा हूं, ये समझ में आई बात, ये क्लियर हो गया। अब क्वेश्चन ये आती है कि सर ईथर को तोड़ना तो समझ में आ गया कि एक अल्कोहल बनेगा, ठीक, एक अल्कोहल बनेगा और एक एल्काइल हैलाइड बनेगा, कोई दिक्कत नहीं, इतना तो समझ में आ गया। लेकिन ये नहीं समझ में आया एस एन वन होगा कि एस एन टू, ठीक। तो ये समझा रहा हूं, उसको देखिएगा। अगर मान लीजिए बेटा आपके पास इस तरीके से ईथर है और एच एक्स के साथ आप रिएक्शन कर रहे हैं, ठीक है, तो देखिएगा ध्यान से, ये एस एन वन में भी जा सकता था और एस एन टू में भी जा सकता था। क्या समझ में आई बात? एस एन वन में भी जा सकता था, एस एन टू में भी जा, जा सकता था। It depends, it depends and depends, it depends on R और आर डैश।
अगर स्टेबल कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता हुआ दिखे, अगर स्टेबल कार्बोकैटायन बनेगा तो ही रिएक्शन SN1 जाएगा। मतलब अगर SN1 की बात होगी तो SN1 के लिए कंडीशन है, और वो कंडीशन ये है कि सर R और R डैश जो है, जो R और R डैश जो है वो स्टेबल कार्बोकैटायन दे। मतलब ये हुआ कि थ्री डिग्री कार्बोकैटायन दे दे, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन दे दे किसी तरीके से, या तो या तो एलाइल कार्बोकैटायन दे दे और या तो सर बेंजाइल कार्बोकैटायन दे दे। अगर इन तीनों में से कोई कार्बोकैटायन बन रहा है या इससे स्टेबल कार्बोकैटायन बन रहा है तो सर रिएक्शन SN1 की तरफ मोड़ देना, अदरवाइज रिएक्शन SN2 की तरफ मोड़ देना। क्या ये बातें समझ में आई? SN1 में क्या होता था, लिविंग ग्रुप हटाते थे, कार्बोकैटायन बनाते थे या नहीं? इसका मतलब ये हुआ, ध्यान से सुनना, अगर मान लो मैंने इस तरीके से लिखा, इसको छोड़ो, यहां पर देखो, अगर मान लो मैंने इस तरीके से लिखा, ये ऑक्सीजन है, ये CH2 है, ये ऑक्सीजन है, ये CH2 है और ये CH3 है, और अगर इसने HX के साथ रिएक्शन किया तो सोचो ये SN1 मैकेनिज्म से बढ़ेगा या SN2 से? बताओ ये SN1 से बढ़ेगा या SN2 से? जल्दी से बताओ, क्या ये SN1 से बढ़ेगा कि SN2 से? तो मुझे क्या लगता है कि सर देखो, इस ऑक्सीजन के इधर या इधर थ्री डिग्री नहीं है, इस ऑक्सीजन के इधर और इधर एलाइल भी नहीं है, लेकिन इस ऑक्सीजन के इधर और इधर में बेंजाइल है, तो सर SN1 बनेगा। और SN1 का एक ही बात है कि सर कार्बोकैटायन बनेगा तो कार्बोकैटायन बना दे, और अगर कार्बोकैटायन बनेगा तो उधर ही हेलोजन चला जाएगा और दूसरी साइड क्या चला जाएगा, H। तो ये एल्काइल हैलाइड और ये अल्कोहल। क्या थोड़ी देर पहले जो बताया था वो समझ में आया क्या? तो एक दो क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी के उठा लेता हूं और ये सारे क्वेश्चन बता देता हूं, तो मुझे लगता है ईथर के रिएक्शन क्लियर हो जाएंगी। बताइए पहले वाले में SN1 या SN2? बताइए पहले वाले में SN1 या SN2? पहले वाले में SN1 या SN2, क्या लगता है आपको? पहले वाले में SN1 या SN2? चलिए देखिए, मैं मुझे क्या लगता है मैं देखता हूं, ये वाला वन डिग्री कार्बन, ये भी वन डिग्री कार्बन, तो अगर ये मान लो HI के साथ रिएक्शन करते हैं तो मुझे ये लगता है कि ना ही एलाइल कार्बोकैटायन बनेगा, ना ही बेंजाइल और ना ही थ्री डिग्री, स्टेबल तो बनेगा नहीं। इसका मतलब यहां पर SN2 फेवर करेगा। अब आप में से कुछ बच्चों को लग रहा होगा सर देखो ये रीअरेंजमेंट, नहीं, रीअरेंजमेंट पहले नहीं देखना, पहले ये देखना है कि वो है three degree one degree three degree allyl benzyl.
या नहीं है? नहीं दिखा, SN2 है। तो SN2 में सिंपल सी बात है, पहले तो प्रोटोनेटेड ईथर बना होगा। अब बताओ SN2 में क्या होता था, न्यूक्लियोफाइल इसका आई माइनस है, उधर ही अटैक करेगा जिधर स्टेरिक हिंड्रेंस कम है। आप मुझे बताइए आजू साइड अटैक करेगा या बाजू साइड अटैक करेगा? तो आपको दिख रहा होगा सर यहीं अटैक करेगा क्योंकि इधर स्टेरिक हिंड्रेंस कम है। तो अगर यहाँ अटैक करेगा तो ये यहाँ से टूट जाएगा। तो आपके सामने ये वाला पार्ट जो है, ये वाला जो पार्ट है वो यहाँ पे आई आ जाएगा, और इधर वाला जो पार्ट था बेटा C H three C H two C H यहाँ पे आ गया, सी एच थ्री यहाँ पे आ गया, सी एच टू, और यहाँ पे क्या आ जाएगा ओ एच। क्या अल्कोहल और अल्काइल हैलाइड का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ बेटा? बताओ क्या ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? ठीक, अब आइए दूसरे क्वेश्चन में, बताइए इसमें डायरेक्ट ये बताइए SN1 या SN2। ईथर की रिएक्शन देखे तो दिमाग में रख लेना, जीसल रिएक्शन कहते हैं इसे, या तो SN1 या तो SN2, डिपेंड्स कि अल्काइल पे ही SN1 होगा कि SN2। बता मेरे को, क्या कहीं भी इधर दिख रहा है क्या 3 डिग्री? अच्छा ये 3 डिग्री है, मतलब ये SN1 होगा, इसको क्रॉस कर। SN1 में क्या बनता है, कार्बोकेटायन बना दे कार्बोकेटायन, तो कार्बोकेटायन यही बनेगा ना, तोड़ दो, O के साथ क्या जा गया H, इधर चला गया हेलोजन। क्या समझ में आई बात? <coughs> चलो बताओ बताओ बताओ, सेकंड वाला कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? हाँ भाई सेकंड वाला क्लियर हुआ। चलिए अब आओ थर्ड का बताओ आंसर, थर्ड बताओ, थर्ड बताओ जल्दी से, थर्ड बताओ जल्दी से, SN1 या SN2? हाँ भाई मुझे क्या लगता है कि थर्ड वाले में बेंजाइल है, बेंजीन से CH2 ना बेंजाइल है, मतलब ये हम लोग लिखेंगे ये SN1 होगा और कार्बोटेन बनाएंगे, मतलब कार्बोटेन यहाँ बनेगा तो ऑक्सीजन से H और इससे हेलोजन, इधर हेलोजन इधर H। क्या क्लियर है बेटा ये? चलिए इसी पर बेस्ट कुछ और क्वेश्चन है, देखिए इस क्वेश्चन को देखिए कैसे जल्दी बनाना है ना। अब यहाँ पे ईथर है, देखो ये भी ईथर है, ये भी ईथर है, और ईथर की रिएक्शन दी गई है HI के साथ, तो इनमें से कौन सा आंसर होगा? देखो मेरा कॉन्सेप्ट क्या है कि ये ऑक्सीजन का जो लोन पेयर है ना बेटा, ये तो डीलोकलाइज्ड है, तो कार्बन ऑक्सीजन का ये बॉन्ड तो टूटना ही नहीं चाहिए था HI के साथ, और इसने तोड़ दिया है, तो ये गलत और ये भी गलत, तो मैं तो डायरेक्ट बना लेता हूं, है ना।
ठीक, अब बात करते हैं इधर, यहां पर अगर देखें तो यहां पर देखो OH, इधर वाला नीचे वाला तो सही है, लेकिन अगर HI एक्सेस में है तो एल्कोहल तो दिखना ही नहीं चाहिए, क्योंकि अगर एल्कोहल रहेगा तो HI दोबारा रिएक्शन कर लेगा, और अगर दोबारा रिएक्शन कर लेगा तो ये H2O जाके I लग जाना चाहिए, तो ये तो दिखना ही नहीं चाहिए था, गलत सही है ये। मतलब ऑक्सीजन जो बेंजीन से डायरेक्टली जुड़ा है उसको हटाओ मत और अल्कोहल दिखने मत दो, एक्सेस HI का यही कॉन्सेप्ट है। अब अगर इसको सॉल्व करने लगोगे तो कम से कम एक दो मिनट लगेगा, वैसे 10 से 15 सेकंड का ये क्वेश्चन था। क्या समझ में आई बात, ये पूरा क्लियर है ये? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हाँ भाई चलिए, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन वही बेटा ईथर का है, सारी रिएक्शन पहले पढ़ रखे हैं। हेलोजिनेशन है, हेलोजिनेशन में देखिए OCH3 का प्लस एम लगेगा, तो हेलोजिनेशन में देखिए इथेनोइक एसिड एज सॉल्वेंट लिया गया है, मेजर और माइनर बना है। यहाँ पे anhydrous AlCl3 Friedel Craft alkylation है, एल्काइलेशन में लुईस एसिड यहाँ से CH3Cl को बॉन्ड को तोड़ के ऑर्थो और पैरा पे जाके चिपकाएगा। यहाँ पर देखिए एसिटाइलेशन है, एसिड हैलाइड के साथ रिएक्शन करते हैं, तो सारी रिएक्शन पहले की है। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन जो है वो एल्काइलेशन एसाइलेशन होती है, तो ये एल्काइल हैलाइड के साथ लुईस एसिड लेंगे तो ये Cl इसके साथ जाएगा, CH3 पॉजिटिव आएगा, इसका प्लस एम है तो ऑर्थो पैरा पे चला जाएगा। अगेन ये Cl जो है इसके साथ जाएगा, यहाँ पर CH3CO मिलेगा, ये ऑर्थो और पैरा पे चला जाएगा। देखिए यहाँ पर बनाया गया है, आई बात समझ में बेटा। तो फिर एक लास्ट बचता है नाइट्रेशन, तो नाइट्रेशन में नाइट्रेटिंग मिक्सचर लिया गया है तो नाइट्रोनियम आयन मिलेगा। अब ये भी कहाँ चला जाएगा, ऑर्थो पे और पैरा पे, सिंपल सी बात है ये, ठीक। तो उसी पर बेस्ड यहाँ पे एक क्वेश्चन दे रहा हूं, जरा ध्यान से देखिए। देखो, which of the following is an appropriate set of reactant for the preparation of one methoxy four nitrobenzene. समझना बेटा, पहले तो मैं बना लेता हूं यहाँ पे वन मिथॉक्सी फोर नाइट्रोबेंजीन, तो ये रहा मिथॉक्सी और ये नाइट्रो। बताइए इन दोनों में से कौन है जो बनाएगा ये काम। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, बताइए बताइए बताइए। हाँ भाई चलिए देखिए, मुझे क्या लगता है, मुझे ये बनाना है, ये ब्रोमीन का जो लोन पेयर है ये डीलोकलाइज्ड है, तो अगर मुझे यहाँ रिएक्शन कराना है तो ये हो तो सकता है क्योंकि ये माइनस एम लगा रहा है, ठीक, ऐसा नहीं है कि नहीं बनेगा, बनेगा। और ये एराइल हैलाइड है तो ये S N A R mechanism से होगा, थोड़ा बहुत टेम्परेचर भी लगेगा। और फाइनली प्रोडक्ट में हम लिख सकते हैं O C S three, O C S three और यहाँ पर एन ओ टू, सही बात है, बन गया वो। फिर यहाँ पर देखूं तो मुझे क्या लगता है, दिस इज एल्काइल हैलाइड, यहाँ पर नेगेटिव है, ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है और ये इस कंडीशन में यहाँ अटैक करेगा और इस पे स्टेरिक हिंड्रेंस ना के बराबर है, ये तो बहुत आसानी से हो जाएगा, एस एन टू हो जाएगा। तो अब मुझे बताओ यहाँ पर एस एन टू से ये बन रहा है और वहां पे एस एन ए आर से बन रहा है, तो हम लोग किसको प्रीफर करेंगे, इसी को प्रीफर करेंगे ना, क्योंकि एस एन ए आर में पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर को तोड़ने के लिए, अपने को पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर को तोड़ने के लिए टेम्परेचर ज्यादा लगेगा, इसलिए ये मेथड बेस्ट है इसके लिए। आई बात समझ में? नेक्स्ट अगर देखें तो यहां पर आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन को, जल्दी से दिमाग लगाइए, इसको ट्राई करो, लास्ट क्वेश्चन ही है ये। हाँ भाई ट्राई कर लिया, जल्दी से दिमाग लगाओ इसमें। देखो इसमें क्या है कि ईथर की रिएक्शन एच बी आर के साथ है। डायरेक्ट मुझे बताओ ये एस एन वन होगी या एस एन टू, बस इतना बता दो, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। मुझे दिख रहा है कहीं भी स्टेबल कार्बोटाइन नहीं बनेगा तो मैं एस एन टू को प्रीफर करूंगा, और एस एन टू में न्यूक्लियोफाइल बी आर माइनस वहीं जाएगा जहां स्टेरिक हिंड्रेंस कम होगा, तो ये यहाँ वाला पे ये जाके अटैक कर देगा, तो मतलब बी आर इधर है तो इधर एच लगा देंगे, ठीक। अगेन वही है बेटा, ईथर है, ईथर को एच बी आर तोड़ रहा है ना, तो एच एक्स तोड़ेगा तो सिंपल सी बात है ये बॉन्ड तो टूटने वाला है नहीं, तो इसको एच दे दो, इसको बी आर दे दो, ये तो यहीं से बन जाएगा। अब आओ यहाँ पे, यहाँ पर देखो इलेक्ट्रोफाइल मिल रहा है, नाइट्रेशन, नाइट्रेशन हो रहा है, तो ये कहाँ चला जाएगा, एक बार ऑर्थो पे और एक बार पैरा पे, क्योंकि हमें पता है कि ये ई एस आर कर रहा है, बेंजीन और बेंजीन के डेरिवेटिव्स हैं। अब यहाँ देखो ये ईथर है, अब सोचो चौथा वाला क्वेश्चन सोच लो एक बार, चौथा क्वेश्चन देख लो एक बार फटाफट जल्दी से। फोर्थ क्वेश्चन देख के क्या लग रहा है, फोर्थ क्वेश्चन देखिए, क्या एस एन वन लग रहा है बेटा? हम्म ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये थ्री डिग्री है बेटा, थ्री डिग्री है तो रिएक्शन एस एन वन होगी, एस एन वन होगी तो कार्बोटाइन बनेगा, तो देखो ऑक्सीजन के साथ क्या चला जाएगा एच, और यहाँ पे चला जाएगा हेलोजन। क्या समझ में आई बात बेटा? तो यहाँ पर एक ये पार्ट कंप्लीट। देखिए the major product obtained interaction of phenol with sodium hydroxide and carbon dioxide, मैंने आज पढ़ा दिया है, इसमें से देख के आप खुद से टिक कर लेंगे। चलिए एक क्वेश्चन है रोड मैप वाला, थोड़ा इसको फट इसको हम लोग थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं फटाफट, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जब ऐसे क्वेश्चंस आए तो आपको क्या करना है, पीएच के साथ सी एच थ्री है ना, तो अपन क्या करेंगे, ये बनाए बेंजीन और ऊपर लगा दिए सी एच थ्री, ठीक। उसके बाद सी एल टू लिखा है, तो मैं कैसे सोच रहा हूं ध्यान से देखिए, ये एच न्यू है, एच न्यू का मतलब क्या हुआ, ये बता रहा है कि रिएक्शन फ्री रेडिकल की ओर जाएगा, है ना। और फ्री रेडिकल में अगर देखें तो दो टाइप की रिएक्शन होते हैं, addition reaction and substitution reaction. तो मुझे क्या लगता है कि भाई सब्सटीट्यूशन बेंजीन के हाइड्रोजन तो नहीं करते हैं, बट बेंजाइलिक हाइड्रोजन करता है, और एडिशन के लिए रिंग के पाई बॉन्ड तोड़ने पड़ेंगे। तो आप खुद से सोचो कि सब्सटीट्यूशन प्रीफर करेगा या एडिशन, तो सब्सटीट्यूशन, तो एक हाइड्रोजन हटाइए और क्लोरीन लगा दीजिए। तो हमने क्या किया, एक हाइड्रोजन हटाया और क्लोरीन लगा दिया, दिस इज बेंजाइल क्लोराइड. अब उसके बाद बोला है इसके रिएक्शन करा दो आप एक्वस के इससे। अब एक्वस के से कराओगे तो मैंने बता रखा है कि इसकी रिएक्शन क्या हो जाएगी, S N one, this is alkyl halide, alkyl halide के साथ एस एन वन, तो सी एल हटाओ और यहाँ पे OH लगाओ, एस एन टू भी करोगे तो सेम प्रोडक्ट मिलेगा। तो ये बन गया ये अल्कोहल। अब इस अल्कोहल की रिएक्शन बोल रहा गया है सोडियम के साथ कराने के लिए, तो करा दो सोडियम के साथ। याद करो अभी अल्कोहल की रिएक्शन पढ़ाई थी कि सोडियम मेटल है, एक्टिव हाइड्रोजन है, हटाइए हाइड्रोजन को। जैसे ही आपने हाइड्रोजन को हटाया तो यहाँ पे आपको दिखेगा कि O पर माइनस और Na पर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव, ठीक है, एल्कोक्साइड बन जाएगा। अब जो बना है C उसको A से रिएक्शन करो, और A हमारे पास ये था, तो देखो सोडियम एल्कोक्साइड की रिएक्शन एल्काइल हैलाइड से करानी है, याद आ रहा है क्या बेटा? तो ये S N two mechanism follow करेगा, नेगेटिव अटैक करेगा, Cl को बाहर कर देंगे अपन, तो यहाँ पर अपने पास क्या बन जाएगा, ये था सी एच टू, ये O, सी एच टू और यहाँ पे आ गया फिनाइल। क्या समझ में आई बात बेटा? तो एक एक स्टेप करके अपने को सोचना पड़ेगा कि ये रिएक्शन किस तरीके से आगे बढ़ रही है, ठीक। चलिए तो नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिए हमारे पास क्या है, कुछ पॉइंट्स हैं जो आपके Alcohol Phenol ईथर के चैप्टर में दिए गए हैं, देख लेना ध्यान से। जैसे इसमें यह बताया गया है मीथेनॉल और इथेनॉल की बातें, जैसा कि हमें पता है दोनों के दोनों हमारे बॉडी में जाके ऑक्सीडाइज कर सकती हैं। तो अगर कोई अल्कोहल ले रहा है उसके साथ अगर मीथेनॉल ले लिया तो मीथेनॉल जाके ऑक्सीडाइज करके मिथेनॉल बनाएगा, मिथेनॉल से मिथेनोइक एसिड बनाएगा, और वो काफ़ी खतरनाक है हमारे लिए। क्योंकि खतरनाक क्यों है? क्योंकि इसके कारण हमें क्या हो सकता है, देखो ब्लाइंडनेस हो सकता है, और अगर ज़्यादा टाइम तक ले लिया तो हो सकता है कि आपकी डेथ भी हो जाए। क्या समझ में आई बात? तो मीथेनॉल का आपको रोल यहाँ पे दिखाया गया, मीथेनॉल और इथेनॉल को थोड़ा डिफ्रेंशिएट किया है, इसमें क्या है और क्या नहीं है। और एक आपको ये वाला पेज पढ़ना है बेटा, जहां पर ये पॉइंट लिखा हुआ है सम कॉमर्शियल इंपॉर्टेंट अल्कोहल्स, इसके बारे में कुछ कुछ बातें लिखी गई हैं। अब इसमें बस यही बताया गया है कि एक तो ये कि ये रिएक्शन कार्बन मोनोऑक्साइड और इससे हम मीथेनॉल बनाते हैं, फिर वही बातें इथेनॉल की कैसे बनाते हैं कि सुक्रोज को ग्लूकोज बनाया, फिर जाइमेज के साथ रिएक्शन करके इथेनॉल बना दिया। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको खुद से अपने एनसीईआरटी से पढ़नी है। तो एनसीईआरटी में जो भी Alcohol Phenol ईथर का पार्ट था वो लगभग खत्म हो चुका है। अब आपको पीवाईक्यू बना लेनी चाहिए, एक बार ये सारे इसके पीडीएफ को देख लेना, Telegram Channel पे आपको भेज दिया जाता है Kota Pulse by Unacademy के। और उसके बाद अपन देखेंगे तो फ्राइडे को अमाइन का लेक्चर लेके आ रहा हूँ, अमाइन एनसीईआरटी के थ्रू, उसको अपन उस दिन कवर करेंगे। उसके बाद आपसे जैसा होगा आप बताओ कमेंट सेक्शन में कि कौन सा टॉपिक चाहिए कौन सा नहीं, जल्दी कवर करने के लिए। चलिए बेटा, ऑल द बेस्ट।